Hello everyone, welcome to my channel, strengths. आज हम लोग करने वाले one-shot video, class 11 के एक important topic, thermal properties of matter का, इस video को मैंने काफी detail बता है, इसके सारे topic, इसके एक-एक करके मैंने cover किये हैं, ताकि आपको detail में पढ़ सके, आप detail में पढ़ सके, और उसको आप अच्छे से समझ सके, जैसे कि मैंने आपको बता है कि इस video को देखने के बाद, आपको किसी दूसरे video को देखने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है strengths, तो चलिए बात कर रहेते हैं, notes की, तो वो मैंने आपको notes already provide करवा दिये, जिसकी link description में दी हुई है, जाके आप detail देख सकते हैं, और आप बैतरी के साथ इसे cover कर सकते हैं, सो हम समय क्यों बिगारना है, चलिए जल्दी से शुरू करते हैं, one shot में thermal properties of matter, सो बिना देरी की strengths शुरू करते है, modern dynamic theory of heat, देखिए strengths, heat और temperature जो है, वो हम से commonly related है, हम physics में कोई भी chapter दी पढ़ते हैं, लेकिन हम उसको detail में तब पढ़ पाते हैं, या word form में तब ला पाते हैं, जब हम physics को study करते हैं, तो physics कहीं न कहीं हमारे surrounding से related ही, एक subject है, तो देखिए ये भी एक topic जो आ रहा है, वो heat का आ रहा है, अब heat हम कहां, एक छोटी सी बात है, एक छोटा बच्चा जो होता है, infant baby होता है, उसको भी heat feel होती है, cold feel होता है, याने उसका relation इन चीजों से, उसी समय से है, जब वो जन्म ले चुका है, तो strengths, यहाँ पर हम लोग तो काफी उससे बड़े हैं, और हम इसको feel करते हैं, धूप में आप निकलते हैं, तो आपको गर्मी feel होती है, और यदि आप cold में या AC में होते हैं, तो आपको थोड़ा सा एक ठंड़क feel होता है, तो strengths, यह बात जो होती है, तो आप देख रहा है कि heat यसी से related है, heat is a form of energy, एक heat क्या है, वो एक form of energy जिस हम hot or cold को feel कर पाते हैं, so heat is a form of energy which makes us feel hot or cold, वो हमें hot या cold feel करवाएगा, कौन heat, heat जो होती है, यदि बढ़ जाएगी, तो हमें hot feel करवाएगी, यदि heat decrease हो जाती, कम हो जाती किसी object में से, तो हमें cold feel करवाती है, जैसे बर्फ को हमने हाथ में लिया, तो थोड़ी देर में हमें परिशादी सी होने लगती, क्योंकि वो उस जगे का temperature accept कर लेता है, और वहाँ पे हमें cold feel होता है, जो body उसको सहन नहीं कर पाती है, और हम उसे छोड़ देते हैं, इसी प्रकार कोई चीज़ गर में, तवे पर हमारा हाथ लग गया है, तो automatically हमें याद नहीं रखना परता है, अपने आप हट जाता है, वो एक body अपना खुदी manage करती है, तो वो हमें क्या feel करवा रहा है, तवा एक hotness feel करवा रहा है, इसकी modern dynamic theory जो है, वो हमें देखना है, कि actual में heat की जो theory है, वो किस प्रकार से है, तो हम यहाँ देखते हैं, मैं आपको simple सी एक बात बताओ, कि दुनिया भर के कोई भी object हो, जिसमें से heat transfer हो रही हो, जिसमें heat आती हो, जिसकी heat बढ़ती हो, जिसकी heat decrease होती हो, ऐसा object, जनरली हम देखते हैं, वो metal objects होते हैं, metal objects को हम देखें, तो metals are generally solid, except mercury, तो यहाँ हम देखें, कि सारे metals, जिसे हम तवे की बात कर रहे हैं, कढ़ाई की बात कर रहे हैं, pan की बात कर रहे हैं, तो सब metal है, इनके सब के molecules, एक दूसरे के साथ बंदे हुए हैं, चूकि solid ही नहीं, liquid भी गर्म होते हैं, gases भी गर्म होती हैं, लेकिन solid के सारे molecules, strongly bonded होते हैं, liquid के molecules, poorly bonded होते हैं, और gases के molecules के बीच में, तो जो attraction force होता है, लगभग-लग-बग, negligible होता है, तो strengths वो सारी बात हैं, इस थेorी में हम पढ़ने वाले हैं, तो देखें, strengths यहां modern dynamic theory क्या कहती है, according to this theory, all molecules of substance are in state of motion, कि किसी भी substance के सारे molecules, motion में होते हैं, अब भी motion की बात की जा रही है, brain में फिर बात आती हैं, solid में कैसे motion होगा, solid में नहीं हो पाएगा, लेकिन liquid में और गैसे state में तो motion होगा ही, solid में क्या होगा, वो bonded है, तो motion के place पर क्या होगा, vibration होगा, वहाँ पर हम motion, world को vibration के रूप में सोचेंगे, तो strengths यह जो होता है, अब world यहाँ पर हमने लिया है, कि molecules जो होते हैं, सब moving state में होते हैं, तो जो moving state में होता है, उसके अपनी velocity होती है, velocity होगी, तो उसके अंदर एक kinetic energy भी क्या होगी, develop होगी strengths, तो यहाँ पर, therefore, they possess kinetic energy, इसलिए वो possess करते हैं kinetic energy को, when substance is heated, then the kinetic energy of molecule is increased, जब हम किसी substance को hit करेंगे, तो वो ही kinetic energy और बढ़ जाएगी, क्योंकि hit करने से, वो molecule temperature गेंड करेंगे, और अपनी motion को बढ़ा देंगे, अपनी speed को बढ़ा देंगे, तो वो क्या होगा, उनकी kinetic energy और ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो in solid, अब देखी, यहाँ पर तीनों को अलगाल डिस्वेप किया हुआ है, कि in solid, in liquid, और in gases, तीनों में molecules का किस तरीके से, जो है hit का form, किस तरह से वो convert करते हैं, किस तरह से बनाते हैं, देखी, अब solid में क्या है, the molecules are solid or bonded with strong bonds, जैसे मैंने भी आपको बता है, कि वो सब strong bonds से bonded होते है, so they perform vibration, वो क्या करते हैं, they perform vibration, वो vibration perform करते हैं, अपनी जगे पर vibrate होते हैं, तो उसके अंदर जो kinetic energy होती है, वो किस form में होती है, vibrational kinetic energy के form में होती है, जो vibration करेगा, उसकी energy kinetic energy, वो होगे vibration kinetic energy, तो हमें जो theory है, उसको तीन पॉइंट में बताना है, एक solid में, एक liquid में, एक gas में, हम solid में क्या बता रहे हैं, solid में बता रहे हैं कि solid के molecules strongly bonded होते हैं, इसलिए जब हम उसको hit देंगे, तो वो molecules जो होगे अपनी place पर ही vibrate करेंगे, तो उसके अंदर जो kinetic energy होगी, वो होगी vibrational kinetic energy, ठीक है students, अब ब उसके सब दूर होते हैं, उनके बीच में poor bond होता है, जब हम उनको hit देते हैं, तो वो क्या करेंगे, वो easily motion करने लगेंगे, easily इधर से उधर जाने लगेंगे, वो जाएंगे, तो उनके अंदर तो kinetic energy आएगी, kinetic energy तो थी already, लेकिन वो बढ़ने लगेगी, उस बड़ी होगी kinetic energy को हम कहेंगे, translatory kinetic energy, so students, solid में होती ही, vibrational kinetic energy, liquid में होती है, translatory kinetic energy, अब हम बात करते हैं, in gases, the molecules of gases are bonded with negligible force, वो negligible force से bonded होते हैं, so they move in all direction and possess translatory kinetic energy, vibrational kinetic energy, यहने इसका मतलब यह होगा कि उनके बीच में, देखि, gaseous molecules को आपन imaging करें तो काफी दूर पर हैं, दूर होने करना उनके बीच में जो है, attraction force तो निकलीजिबल है, इसलिए वो freely move कर रहा है, उनके अंदर already kinetic energy है, लेकिन जब हम उनने heat provide करते हैं, तो उनके अंदर दो प्रकार के change होते हैं, एक तो vibrational kinetic energy भी बनती है, और एक translatory kinetic energy भी बनती है, तो gaseous molecules के पास दो kinetic energy होंगी, यही theory जो होती है, हमारी kinetic theory कहलाती है, या फिर हम इसे modern dynamic theory भी कहते है, किसकी heat की, तो इस परकार सम conclusion क्या निकलते हैं, so heat of the body, कि किसी body को दी हुई heat, उसके अदर अभी हमने देखा कि body को heat दी, solid हो चाहे, liquid हो चाहे, gases हो, तीनों body को heat दे रहे से, हमें किस परकार की kinetic energy मिली, हमने पर लिया, अब उसक कर कि जो kinetic energies होती है, उन सब का sum, वो ही body की heat होती है, तो strengths यह है, modern dynamic theory of heat, अब strengths, internal energy की बात करे हैं, किसी भी, जैसे internal energy की यहाँ पर बात कर रहा हूं, internal energy, internal energy molecule के अंदर होती है, देखे, कोई molecule अपनी place से कहां उचाई पर रखा है, तो उसमें आईए potential energy, किसी position के कारण उसमें जो energy आती है, वो potential energy होती है, फिर हम देखते हैं, कि चाहे solid और चाहे liquid चाहे gas, molecule vibrate तो ज़रूर कर रहा है, vibrate कर रहा है, मुह कर रहा है, तो उसके अदर kinetic energy भी आगी, अब उसके position के कारण जो potential energy है, और उसके vibration के कारण जो kinetic energy है, उनका दी sum कर दें, तो उस sum को हम internal energy कहेंगे, इंटर्नल एनरजी क्या है, इंटर्नल एनरजी जो है, sum है potential energy और kinetic energy का, so every substance has potential energy and kinetic energy, हर substance के पास potential energy और kinetic energy होती है, sum of the potential energy and kinetic energy is called internal energy, उस ही को हम क्या कहते हैं, internal energy, साथ में internal energy को हम थोड़ा detail पढ़े या दी, तो केवल यह दो नहीं, उसमें बहुत सारी energies होती है, जैसे, transportation energy होती ह है, intellectual energy होती है, nuclear energy होती है, potential energy होती है, kinetic energy होती है, बहुत सारी energies होती है, उनसका sum होने पर total internal energy बनती है, लेकिन हमें definition point अब इसे बताना है, तो manly दो ही है, यहां exist करती है, वो है potential energy और kinetic energy, इन दोनों का sum यदि हम लेते हैं, तो वो है हमारी internal energy, very simple definition, अब हम बात करने instance unit of heat की, heat क definition देख लिए हमने, heat वो factor है, जो हमें hot या cold फिल करवा रहा है, दूसरी बात हमने modern theory भी देख लिए उसकी, दूसरी बात internal energy को देख लिया, इसके बाद हमने देखा, कि unit of heat क्या है, अब हम उसको देखने जा ले, unit of heat क्या है, unit of heat में क्या है, दो प्रकार से हम CGS को भी देख क्या है, या कोई साभी चोकलेट्स हो गए, उसके पीछे जो calorie में, उसके energy क्या है, वो कोई सही CGS unit है, उससा unit में उसको mention ने किया जा रहा है, वहां CGS में क्या जा रहा है, तो calorie is a CGS unit of heat, और CGS की, मतलब, जो हमारी calorie है, उसको definition कैसे का रहे, तो calorie क्या है, हम एक ग्राम को water, एक ग्राम वाटर ले ले, एक ग्राम वाटर को 14.5 डिग्री सेंटिग्रेट पर रखें माल लो, उस temperature को, उस water को, उस temperature पर, जिस जगह पर 14.5 हो, उस जगह पर उस water के 1 ग्राम क्वांटिटी को रखते है, और फिर उसको energy दे, उसको energy देने से उसका temperature 14.5 से 15.5 हो जाए, तो 14.5 to 15.5 डिग्री is called calorie, इसे calorie कहते हैं, और calorie की दूसरी unit है, kilo calorie, 1000 calories के equal जो हता है, एक kilo calorie होता है, यदि हम calories की quantity ज्यादा देखते हैं, तो हम kilo calorie में उसको बताते है, kilo calorie में, one kilo calorie की value होती है, 1000 calories, अब strengths ऐसा unit की बात करें, तो joule is SI unit of heat, heat की energy, joule यह जो work की होती है strengths, so एक calorie में 4.8 4.18 joule होता है, 4.186 total value है, लेकिन हम उसको 4.18 भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और heat एक scalar quantity है, जिसका dimension formula work जैसा होता है, मतलब M1, L2, T-2 वो इसका dimension formula होता है, strengths इस प्रकार से हमने heat के सारे basic points हैं देख लिए, यह चोटा सा introductory part था, जिससे हम chapter की base को समझ भाएं, कि आगे हमें किस त temperature है, अब देखे है, heat और temperature है, कई बार हम इस बात को देखते है कि heat और temperature दोनों से में, लेकिन heat अलग है, heat एक state है, और temperature एक reading है, जिसको हम calculate करते हैं, देखते हैं, तो heat हमें, हिड़् है वह एक फिनोमेना है जिसमें हम हॉट और कोल्ट करते हैं लेकर टेमप्रेचर वह बताता है कि इतना हम हाट फील करते हैं कि इतना हम कोल्ट करते हैं। The temperature is a physical state of a body which determines the direction of flows of heat energy when the body is in contact with one another. तो देखिए, अब मैं आपसे यहाँ पर एक बार बता दूँ, मैं तोड़ा समझा देता हूँ आपको, कि temperature क्या है, temperature एक वो फिनोमेना है, जो हमें direction बता रहा है, किसकी heat की, कि heat flow किदर होती है, तो वो देख लें हम लोग, कि physical state of body which determines the direction, यह determine करता है कि direction heat का किदर होने वाला है, किस तरफ heat जाएगी, क्या higher level से lower level पर जाएगी, या lower level से higher level पर जाएगी, वो हम इसको देखते हैं, देखिए मैं आपको यहाँ समझाने कुश करता हूँ, यहाँ आप देखिए, कि मान लीजिए, यह मेरे पास एक object है, जिसका temperature, समझाने के लिए मैं आपको ले रहा हूँ, 100 degree centigrade है, और मेरे पास एक दूसरा object भी है, जिसका temperature सिर्ख 20 degree centigrade है, 20 degree centigrade इसका temperature है, अब students, यदि यह दोनों एक दूसरे से दूर है, तो इनका तो अपना individual temperature है, इसमें तो कोई change है लेकिन मैं इन दोनों को combine कर दूए दी, देखिए मैं आपके सामने combine कर रहा हूँ, यह इस तरीके से, now they are in contact, वो आप contact में है, तो heat हमेशा higher level से, यह higher level से lower level की और ही move करेगी, क्योंकि यह temperature की definition में पढ़ रहा है कि, the temperature is a physical state, temperature वो physical state है, of a body, किसकी, body की physical state, जिसमें वो determine करता है, कि direction of heat, where is the direction of heat, where is the flowing of direction of heat, कि flow किदर हो रहा है, so वो जो है, देखिए, one body to another body जा रही है, कहां से जा रही है, high heat level है, high energy level है, वहां से low heat पे, वो energy transfer हो रही है, तो यह degree यह physical state of body, जो determine कर रही है, कि high temperature से low temperature की और, या high heat से low heat की और, जो energy transfer हो रही है, उसी को हम temperature कहते हैं, तो यह बात simple सी बात है, इस जैसे, मैं example में आपके सामने लूँ, कि कोई बरतन हम gas पर burner पर रखकर गर्म कर रहा है, अब कढ़ाई को नहीं देगी, pan को नहीं देगी, वो pan से accept करेगी, मतलब यहां सीथ दोगा, कि अप्रूव हो गया, कि जो pan का temperature ज़्यादा था, और जो हमने object डाला, उसा कम था, तो flow सी direction जोना है, याने higher energy से lower energy की और, यह transfer होता है, तो यहां पर हम temperature को define कर चुके हैं, तो simple थी बात है, आप तो इतना जरूर जान ले, कि temperature is a degree of hotness or coldness, temperature जो होता है, डिगरी है, hotness or coldness का, hotness or coldness को हम जहां measure करते हैं, वो ही degree जो है, temperature कहलाती है, so thermometry को जानते हैं, बिना दिरी किये, thermometry क्या है, देखिए, भी मैंने आपको बता है कि the branch of physics, यह physics की एक branch है, जिसमें हम temperature को measure करना सीखते हैं, the branch of physics which deal with the measurement of temperature, वो physics की branch जो deal करती है measurement of temperature को, उसको हम thermometry कहते हैं, to construct the scale of temperature, तो उसके लिए हमको एक scale बनाना होगी, एक पैमाना बनाना होगा, एक measurement बनाना होगा, तो उसके लिए हमें दो points की जरूद होती है, दो points कोन से लिए जाना चाहिए, वो हम बता रहें आपके, एक होता है lower fixed point, जिसको हम freezing point of water कहते हैं, lower fixed, lower से लिखी रहा है, temperature को low किया जा रहा है, तो फिर फ्रीज होगा, तो उसको हम freezing point of water भी कहा सकते हैं, और short में LFP कहा जाएगा, और दूसरा होता है upper fixed point, उसको हम shortly UFP कहेंगे, और वो होता है boiling point of water, UFP is boiling point of water है, और lower fixed point, जो है freezing point of water है, जिसको हम LFP कहेंगे, तो यह thermometric अंतरगत हमें 2 points लेना पड़ेंगे, देखिए, जैसे मैं आपको बता दूँ कि एक scale हमने इस तरह से बनाया, तो नीचे की ओर होगा lower fixed point, और उपर की होगा upper fixed point, तो lower fixed point नीचे होगा, upper fixed point उपर होगा, तो scale बनाने में इस बात को ध्यान रखना होगा हमें strengths, अब हम बात करते हैं इन scales के बारे में, तो these are the commonly used thermometrical scales, यह जो है common, जो use की जाना लिए thermometrical scales है, वो यहाँ पर बताएगा, यह देखिए और एक आपका interest बनाया रखने के लिए, देखिए instance, हर teacher चाहता है, कि जो बच्चा पढ़े, उसके अंदर वो चीज पूरी तरह से बैठ जाए, और वो हमेशा के लिए उसको याद रख ले, भूले ना, उसके लिए थोड़ा interesting बनाने के लिए, word to word लिख देंगे, तो जैसे books guides में होता है, या question banks में होता है, बेसा लिए लिए थोड़ा सा little interesting बनाने के लिए देखिए, आप diagram अलग बना हुआ है, उसके जो है, सारी parameters साथ में लिखे हुए है, और किस ने किया, वो साथ में दीखी रहा है, तो ये जो विए जो scientist है, ये इसके जो है जनक है बनाने वाले हैं, और यहाँ पर वो scale कैसे बना है, इसको simple form में बनाए गया है, और सारे parameters के parallel लिख दिए गया है, तो इससे आप answer बनाएंगे, तो आप फुद एक answer बना लेंगे, लेकिन मैं आपसे कहूँगा, कि पहले आप copy में ये parameters और ये diagram बना ले, भई scientist की diagram को बना लेंगे, जो है जो है scale और parameters को लिख लें, और उसके, उसकी help से ही, नीचे आप अपना sentence बनाए, ताकि आपका answer बहुत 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 बनाना सिखाता हूँ, देखिए आप यहाँ पर, यहाँ पर पहले Celsius और Centigrade Scale, Celsius Scale, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं, कि इसका lower fix point 0 degree है, और अपर fix point 100 degree Centigrade है, और 0 से 100 है, तो टोटल उसमें 100 parts है, सिंपल सी बात है, हम definition, किसी बनाएंगे इसकी, सोचिए, imagine कीजिए थोड़ा, यदि imagine करते हैं, तो simple सा बोलेंगे, कि the scale of temperature, वो scale temperature की, whose lower fix point is 0 degree Centigrade, and upper fix point is 100 degree Centigrade, and which is divided in 100 equal parts, is known as Celsius or Centigrade Scale, देखिए, इस diagram से हमारा answer बन गया है, अब उसके parameters जो हमने बोला है, उससे parameters बन जाते हैं, देखिए, ध्यान से, design by, किसने बनाई, तो भही बनाई, एंड्रेस, Celsius ने, total parts कितने हैं, 100 है, each parts 1 degree Celsius, या 1 degree Centigrade बोल सकते हैं, क्योंकि 100 parts यह बने हुए हैं, total SF divide किया है, इसको 100 parts में, तो वो हर part 1 degree Centigrade, या 1 Celsius कहलाएगा, melting point आप आई से, यहाँ पर 0 degree क्योंकि, जो LFP है, वो melting point होगा, और जो boiling point होगा, वो upper point होगा, तो वो है 100 degree Centigrade, वो यहाँ पर पता दियागा है, यहाँ पर से बता जाता हूँ, यह तो लिखा हुआ रहने दीजेए अब, तो कहेंगे, the thermometrical scale, whose lower fix point is 0 degree Centigrade, and upper fix point is 100 degree Centigrade, and which is divided in 100 equal parts, and one part is known as 1 degree Centigrade, और 1 degree Celsius is known as Celsius or Centigrade scale, यह आपका definition होगे, बाकिया सब आप इसमें से निकाल के लिख सकते हैं, तो I think है समझ में आगया होगा, second one है Fahrenheit scale, अब Fahrenheit scale में भी देखिया, कि lower fix point 32 है, और upper fix point 212 है, measurement scale of temperature, whose lower fix point is 32, and upper fix point is 212 degree Fahrenheit, is known as Fahrenheit scale, and this scale is divided in equal 180 parts, equal 180 parts में divide हुई है, और हर part 1 Fahrenheit कहलागा, इसका एक एक पार्ट जो होगा, वो 1 Fahrenheit कहलाएगा, जिसे उपर वाले का, 1 degree centigrade कहलाथा था, इसका 1 Fahrenheit कहलागा, ध्यान दीजिए, degree centigrade Celsius, दोनों एक ही है, जिसको C से मेजर करते हैं, और Fahrenheit को EPS से मेजर करते हैं, तो इसके लिए हम देखे, कि this scale was designed by, Gabriel Fahrenheit, total parts आप यह हमने देखे, कि इसमें 180 है, वाराटी लिख दिया है, इच पार्ट 1 Fahrenheit जिसे में बताएं आपको, और इसका जो है, melting point of ice 32 है, और boiling point of water 212 है, जो यहाँ पर आपको दिख रहा है, 32 and 212, इस प्रकार से Fahrenheit scale भी clear हो जाता है, स्टेंट्स 3rd scale है, rumor scale, rumor scale जो होता है, वो बहुत कम use होता है, लेकिन फिर भी हमारे course में है, इसलिए हमें पढ़ लेना चाहिए उसे, उसे देख लेना चाहिए कि उसमें क्या बताएगा है, तो देखे, यह जो आप देख रहा हैं कि इसमें lower fixed point, zero rumor है, और अपर 80 rumor है, 80 degree rumor है, इसका melting point of price से zero degree, और boiling point of water है 80 degree, परलली उनका diagram बतलब जो है, और यह बाद students आपने feel कि होगी, शायद मैंने feel कि इसलिए आपको बता दूँ, कि देखी, इनके जो hair styles होता है, और जो diagram होता है, approximate, एक दूसरे similar होता है, तो confusion हो जाता है, लेकिन असल में यह सब अलग-अलग students, Kelvin scale is one of the important, क्योंकि SI system में use होता है, तो यहां students थोड़ा सा ध्यान देन के इंपो जरूत है, यह तो तीनों important, चारों important, लेकिन हम सभी को देख रहा है, लेकिन SI से हमारा पाला ज्यादा पड़ता है, इसलिए हम को Kelvin scale को देखना होगा, so the measurement scale, whose कौन सा, देखिये, lower fixed point क्या है, 273, और upper fixed point क्या है, 373, the measurement scale, whose lower fixed point is 273, and upper fixed point is 373, so total parts 100, it is also divided into 100 equal parts, and one is known as one Kelvin, सावधान यह रखिएगा, कि सब में degree word लग रहा है, उपर एक पावर जीरो लग रही है, डिगरी लग रही है, लेकिन इसमें degree नहीं लगती है, सीधे 1 Kelvin लिखा जाएगा, सावधान तो हर पाट एक 1 Kelvin होगा, so the measurement scale, whose lower fixed point is 273 Kelvin, and upper part is 373 Kelvin, is known as Kelvin scale, it is divided in equal 100 parts, and one part is known as 1 Kelvin, it is designed by lot Kelvin, total parts 100 है, each parts 1 Kelvin है, lower fixed, melting point of ice कहेंगे, 273, boiling point of water होगा 373, इसमें मैं आप एक बात बता दूँ, कि थोड़ सी याद रखने की बात नहीं है, कि हम 273 जो कहते हैं, वो approximate equal to 273.15 के, और 373 हम जो लिखते हैं हैं आपर, 373 जो है, this just approximate equal to 373.15, तो students, यह approximate value भी हमको थोड़ी देखनी होगी, यहाँ पर कि किस तरह की से हम लेने वाले हैं, तो हम 273 जो भी हमारा, जो एक question का answer सही बनेगा, थोड़ा सा minor change होता है, लेकिन exactly लिएती चाहिए, तो आप 273.15 के यहाँ यूज कर सकते हैं, so students, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, कि Celsius यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, कि Celsius यहाँ सेंटिक्रेट, Fahrenheit, रियूमर और कैल्विन, यह चार स्केल हमने पढ़ी है, तो इनका हापस में conversion की degree centigrade दिया है, तो इसको Fahrenheit में या Fahrenheit को दिया, तो Kelvin में Kelvin को दिया है, तो रियूमर में या रियूमर को centigrade में है, centigrade को Kelvin में, डारेक्टली हम एक दूसरे के संदर इसको convert कर सकते हैं, वो कैसे convert करते हैं, इसके लिए हमको देखना है, students में आपको पहले एक इसके बारे हम बता देता हूँ, कि यह इसके बीच में, जो चारो जो temperature scale के, जो scales है, उनके बीच में relation क्या है, इनके बीच में relation क्या होता है, तो इनके बीच जो relation होता है, student वो होता है, मैं आपको बता दूँ, वो होता है, C by 5 equal to F minus 32 upon 9 equal to R by 4 is equal to K minus 273 upon 5, so students यह जो relation है, इनके बीच में होता है, किसके बीच में, students यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, चारो scale के बीच में यह relation होता है, अब students यहाँ पर आप दूँ देख रहे हैं, कि सब की बीच में equal का sign लगा हुआ है, तो equal का sign लगा है, यहाँ पर देखिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, centigrade को Fahrenheit में convert कर सकता हूँ, Fahrenheit को Rumor में कर सकता हूँ, या Fahrenheit को direct Kelvin में भी convert कर सकता हूँ, Rumor को Fahrenheit में, Fahrenheit या Rumor को Kelvin में, या सीधे Kelvin को centigrade में, मैं आपस में कहीं भी किसी भी scale को दूसरे scale में convert कर सकता हूँ, तो यही बात है, कि relation is used from one scale to another scale is, यह सारी scale को, एक scale को दूसरे scale में change करने के लिए जो relation दिया जाता है, वो यह होता है, अब students यह बात आती, इस टर्स को, कई बार तो यह कहा जाता है, कि भाई इसको याद रख लो आप लोग, ठीके भाई याद रख लेंगे हम लोग, लेकिन यह बना कैसे, आखिर यह बात आती कि, कहां से, कहीं 5 दिखरा, कहीं 9 दिखरा, कहीं 4 दिखरा, यह 5 है, 9 है, करूंगा कि किस तरह से बना हुआ है, अभी से बना दिया गया है, आपको मैं पूरी तरह से एक्स्प्लें करके दिखा दूँगा, अब देखिए हम बात करते हैं इसकी, कि जो यह जो हमने फार्मूला है, आपर जो रिलेशन बना है, आपको मैं इस फार्मूले को मैं यूज करूंगा, और किसी भी टैंपरेशन को मैं निकाल सकता हूँ, तो इस तरह जो हमने अभी जो रिलेशन दिया है, इसको हम पूर्व करके देखते हैं, इस फार्मूले की हैल्प से कि कैसे निकालेंगे, इस फार्मूले को लिख लेता हूँ आपके लिए, तो आपको समझ में आएगा, इसके एक पूल में था हमारे पास, टैंपरेशर ओन अनदर स्केल, अनदर स्केल माइनस लोवर फिक्स पॉइंट, अपॉन अपर फिक्स पॉइंट माइनस लोवर फिक्स पॉइंट, यह फार्मूला जो प्रिवेस पेज पे था, एक बार फिर आपकी सहुलियत के लिए यहाँ पर लिख दिया है, आपको helpful रहेगा, अब मैं आपको सिखाता हूँ कि वो डिरिवेशन के इस तरह से निकला होगा, चलिए अपन देखते हैं, देखें, टेंपरेचर अनदर स्केल, ठीक है, जैसे मैं पहले डिग्री सेंटिग्रेट पे देखता हूँ, तो मुझे डिग्री सेंटिग्रेट को लेना है, तो मैंने पहले टेंपरेचर अनदर स्केल, सी ले लिए, माइनस एल एफप, उसका लोवर फिक्स पॉइंट कहा है, तो देखें, स्केल सेंटिग्रेट स्केल लिए दिख रही है, उसी का लोवर फिक्स पॉइंट देखना है, जब हम उससे डिग्रेट करते हैं, तो टेंपरेचर अनदर स्केल, तो वसी डिग्री सेंटिग्रेट में होगा, एलेपी क्या है इसका, यह देखें, जीरो है यहापे, तो यहापे मैं इसको 0 ले लेता हूँ, अपन यूएपी, उसका अपर फिक्स पॉइंट क्या है, देखें, यहाँ अपर फिक्स पॉइंट आपको दिख रहा होगा, 100 कहाँ पर, यह देखीं, 100 दिख रहा है, यह लोवर फिक्स पॉइंट 0, अपर 100, क्योंकि आप जेल्जिस की बात करना है, तो यहाँ पर हम 100 माइनस 0, क्योंकि आपर फिक्स पॉइंट हमारा 100 है, लोवर 0 है, अब हम सेकंड स्केल की बात करते हैं, सेकंड स्केल में हमारा देखिए, लोवर फिक्स पॉइंट 32 है, और अपर 212 है, तो उसमें स्केल क्या है, फेरनाइट है, तो मुझे हमारा क्या लेना पड़ेगा, फेरनाइट लेना पड़ेगा, फेरनाइट माइनस 32, क्योंकि उसका लोवर फिक्स पॉइंट कितना है, 32 है, upon में upper fix point minus lower fix point upper fix point जो है 212 है minus 32 क्योंकि lower fix point को minus करना है देखिए ये formula जो मैंने centigrade scale के लिए लगा था वो पडुस में Fahrenheit के लिए लगा दिया आपको समझ में आ रहा होगा अब हम third पर आते हैं rumor के लिए तो rumor में temperature हम R से measure करते हैं उसका lower fix point देखिए कहाँ पर है आपस खुद देख पा रहा है उसका lower fix point यहाँ पर जीरो पर है और upper fix point 80 पर है तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं 0 और upon में 80 minus 0 सामने temperature जो है Kelvin की है तो अब Kelvin की बात करें तो Kelvin पर lower fix point 273 और upper fix point 373 है तो यहाँ पर मुझे Kelvin लिखना होगा मैं Kelvin लिखता हूँ minus lower fix point 273 upon में 373 minus 273 अब strengths यहाँ देखिए जो calculation से है उससे हम देख रहा है कि यहाँ C बच रहा है 100 minus तो यह 100 ही हुआ is equal F minus 32 as it is लिख दिया हमने 212 में से 32 minus करेंगे तो वो हो जाएंगे 180 सामने k minus 273 है upon में हम 373 में से 273 को minus कर रहा है तो वो 100 है अब strengths आप देख रहा है 0 is the common in all four terms तो चारो terms में 0 common है तो हम 0 तो पहले cancel कर ही देते हैं इसमें से तो देखिए strengths मैं यह 0 कैंसल करता हूँ तो देखिए यह 0 यह 0 और यहाँ 0 अब हम remaining scale को जो remaining part है इसको लिख के फिर cancel कर लेंगे तो ज़्यादे easier हो जाएगा हमर ली तो देखिए c by 10 equal to f minus 32 upon 18 is equal to r by 8 is equal to k minus 273 upon 10 अब strengths यहाँ पे देखिए 10, 18, 8 और 10 यह सब even numbers जो 2 से divide हो रहा है तो हम 2 से cancel कर देते हैं सभी को तो देखिए 2 5s are 10, 2 9s are 18, 2 4s are 8 and 2 5s are 10 तो simple सी बात है हमें जो parts बजगा है वो क्या मिला देखिए c by 5 f minus 32 upon 9 is equal to r by 4 is equal to k minus 273 upon 5 और strengths आपने देखा इस बात को कि यह वही part है जो हमने relation के रूप में बताया था यह हमने prove कर दिया और देखिए true करने की method भी मैंने आपको यहाँ बता दिये अब strengths बात यह कि यह हम एक यह दो बार बना ले लेकिन मैं फिर आपको इसमें आपको वो numericals भी बता दूँगा जिसके अंतरगाथ हम एक दूसरे चेंज करेंगे और convert करना Kelvin में उसको Kelvin में find करना है ठीक है तो Kelvin में हमने find कर लेते हैं यह हमारे पास Kelvin के लिए तो C और K अब देखो relation relation क्या कहता है उनको scale relation क्या कहता है C by 5 equal to F minus 32 upon 9 is equal to R by 4 is equal to K minus 273 upon 5 अब आप भी सोच रहे होंगे कि सर यहाँ आपने question में मुझे बात कही कि convert 100 degree centigrade into Kelvin degree centigrade को Kelvin में change करना है और आपने तो पूरी scale लिख दिये तो मैं यहाँ से आपको सिखा रहा हूँ कि Kelvin या किसी में convert करना है तो कौन सा पार्ट में लेना है अब देखे degree centigrade पार्ट यह रहा हमारा और Kelvin पार्ट सब से पीछे है तो यह दोनों पार्ट से हम ले लेंगे now अब देखे यहाँ पर now c by 5 k minus 273 upon 5 जो required है वो ले लिया हमने यहाँ पर c की value कितनी है? 100 है मैं वहाँ put कर देता हूँ 100 upon 5 equal to k minus 273 upon 5 देखें strengths यहाँ पर यह 5 से 5 cancel हो रहा है equal में यहाँ बसता है मेरे पास 100 is equal to k minus 273 minus का 273 इस ओर आएगा तो वो हो जाएगा plus का 273 तो k equal to k की value हमारे पास आजाती है 373 Kelvin यहने हमारे पास answer आ गया है strengths तो यहाँ हमने क्या देखा कि 100 degree centigrade की value कितनी आ रही 373 Kelvin आ रही इसी परकार Kelvin की value देता है तो इसको degree centigrade में भी run work कर सकते है तो यह numerical हमारी help कर देता है strengths एक और numerical हमारे पास चोटा सा example है वो समझ लेया कि at which temperature किस temperature पे at which temperature Celsius and Fahrenheit scales has same value ऐसी कौन सी देखे अभी हमने देखा कि centigrade scale के parallel Fahrenheit बनाई थी इसका lower point 0 था और उसका 32 था इसका upper point degree centigrade का 100 था उसका 200 and 12 था दोनों different है लेकिन यह पूच कहा रहा है कि कौन साइसा temperature है कि जिस पर दोनों की value सेम होती है तो हम उसको scale पर ढून पाएंगे सुस्टेंट उसके लिए हमारे पास relation है हम उस relation के help से इसको निकाल लेंगे तो relation फिर देख लेते हैं एक बार किसके लिए वो relation हमको Celsius और Fahrenheit में लेना है अब मैंने आपको बता दिया कि relation में से Celsius और Fahrenheit को कैसा select करते है तो Celsius और Fahrenheit के लेने के लिए हम क्या करेंगे C by 5 F minus 32 upon 9 और बात कह रहा है कि कौन सा temperature है अभी temperature पता नहीं हमको तो हम ऐसा कर लेते हैं कि let that temperature be x उस temperature की value x है माल लेते हैं तो x degree ले ले तो x degree है तो हम दोनों temperature मतलब वहाँ पे Celsius और Fahrenheit दोनों equal है याने यहाँ पर वो temperature x degree है तो वो Celsius की भी value बन जाएगा और Fahrenheit की value बन जाएगा तभी तो दोनों पर equal है उसने क्या कहाँ दोनों पर equal है तो यह देखिए दोनों पर equal दिखता रहा है x और x याने यह x की value मिल जाएगी तो वो ही temperature होगा जो Celsius पर भी और Fahrenheit पर equal होगा तो हम देखते हैं उसकी value put करके देखिए अब मैं value put करूँँगा c की plus में रख दिया x x upon 5 f की plus में रख दिया x minus 32 upon 9 simple algebra है cross multiply करेंगे 9 का x में multiply करूँगा तो 9x 5 का x में multiply करूँगा तो 5x minus 5 का 32 में करेंगे 5 to the 10 5 to the 15 and 160 अब students minus का 160 को अब side की इस ओर ले आएं left hand में ले आएं तो वो plus हो जाएगा 5x और plus का 9x उदर ले जाए तो वो हो जाएगा minus का 9x तो 160 equal to minus का 4x so x की value निकालते हैं तो 160 upon minus 4 4, 4 is a 16 that's the temperature is minus 40 degree वो जो है 40 value है जो Fahrenheit और Celsius दोनों पर common होगी तो यह जो है यह दोनों की common value है तो students I think यह दोनों example आपको समझ में आगा होगा है scale का conversion उसका relation कैसे निकालना समझ में आगा होगा so students वो जो बात आती है graph की तो graph मैंने जो पहले page पर बताया था आपको उसको मैं explain कर दूँ कि वो किस तरीके से बनाया होगा है यहां पर ग्राप में कैसे बनाया गाया है वह मैं आप यहां देख लीजिए कि जैसे मान लीजिए एक थी degree centigrade और एक Fahrenheit तो देखते हैं डिगरी सेंटीगरेट चयो था डिगरी सेंटीगरेट के अंदर जिरो डिगरी और टॉप पॉइंट था 100 इसके अंदर जो लोगर सिक्स पॉइंट था 3 2 फैरेनईट और टॉप पॉइंट था 212 फैरेनईट इसमें डिगरी याद होंगे यह से यह जो पहली scale है यह centigrade scale है और second one जो है Fahrenheit scale strength अब यहां आप देखिए कि यहां मैंने x-axis पे कहां इस जगे x-axis पे degree centigrade को लिया है और y-axis पे Fahrenheit scale को लिया है तो यहां पर starting zero हो रहा है तो that is the point here लेकिन इसका 32 पे अगर आए तो कहीं थोड़ा सा उपर होगा तो हम इसा ले लेते हैं कि इसका point के थोड़ा सा उपर होगा 32 ठीक है 32 लेकिन strength आप यहां देख रहे हैं कि 100 degree centigrade और 212 देखिए 100 और 212 यह दोनों same point पर जा रहा है अब हमको एक particular value देखिए देखिए कि zero degree से में कहीं आ गया 10 डिगरी 15 डिगरी 20 डिगरी 25 डिगरी 25 डिगरी तो 25 डिगरी सेंटिकरेट तो 25 डिगरी सेंटिकरेट मेरे को Fahrenheit की value ज्यादा मिलेगी क्योंकि इसकी starting zero से उसकी तो 32 से starting है तो 32 से उपर ही मिलेगी तो उसकी value कहीं उपर मिलेगी मेरे को यहां मिली तो मैं यह दिन दोनों combine करता हूं तो इस जगे पर आके मेरे intersecting point मिलता है मुझे तो मुझे इस तरह से कर्व मिलता है यही मैंने graphing में आपको explain किया था तो आपको I think strength समझ में आगा आगा कि मैंने कैसे किया एक बार फिर मैं आपको समझा दिगरी है और अपर fix point 100 दिगरी है तो दिखी रहा है आपको लेकिन यहां lower fix point 32 है तो कहीं 0 से उपर की ओर है और उसका top point 212 है अब यहां 0 degree centigrade है तो यह 32 पर है तो देखिए 0 से हम combine करेंगे तो 32 पर आ रहा है और यहां पर इसका 100 है तो वो किस पर combine हो रहा है तो 100 और 212 combine हो है एक यह point मिलता है एक यह point मिल जाता है हमको दोनों तो दोनों को मिला है ते कर वो जैसा मिलता है लेकिन बीच वाले point को determine करें तो वो हमें calculation के थूप करना पड़ेगा जैसे मान लिजे मैं आपको करके बतायता हूं कि जैसे आप देखें यहां पे c by 5 equal to f minus 32 upon 9 यदि मैंने c की value देखे centigrade पर मैंने आपके सामने एक कोई सी value है सकते हैं आप 10 degree, 20 degree, 30 degree, 35 degree तो मैंने 25 ले लिए तो मैंने if c equal to 25 यहां पर आपने c equal to 25 ले लिए strengths तो c की value 25 ले लिए तो 25 upon 5 is equal to f minus 32 upon 9 तो यहां पर 5 5s 25 इसको cross multiply करें 5 9s of 45 is equal to f minus 32 32 को minus का इधर ले आएंगे तो plus हो जाएगा तो यह होगी value हमारे पास f rocks f की value कितनी हो जाएगी strengths यह हो जाएगी 77 यह जो point मैंने लिया था देखी यहां 25 degree पे लिया था तो उस पर Fahrenheit scale की value क्या आ रही है 77 आ रही है तो यह 32 के उपर ही होगी कि नहीं 77 तो 32 के उपर 77 point कहीं आ है यहां पर अब इसको हम जोनों combine करेंगे तो हमें intersecting point मिल जाएगा इन तीनों point को हम जाएं करते हैं तो हमें एक करोसा मिलता है यह graph हमें excellent कर देता है कि हम centigrade की और बढ़ते है तो Fahrenheit value हमें बढ़ती हुई मिलती है strengths I think यह पूरी तरीके से आपको बहतर समझ में आ गया होगा सो strengths बीना देरी के शुरू करते है constant volume gas thermometer या ideal gas thermometer अब strengths यहां पर मैं आपको बतायता हूँ कि इसके पीछे principle या theory क्या है देखिए this thermometer is based on the fact यह thermometer based एक fact पर जिसमें constant volume को constant रखके उसके pressure को increase किया जाता है temperature के साथ साथ देखिए container में हम किसी gas को रख दें उसका volume fix रखें अब उस temperature है तो हम pressure को increase करेंगे with increasing temperature यहन्य प्रेशर और temperature दोनों increase होने वाले हैं लेकिन volume क्या होगा constant रहेगा उसके यह depend करेगा उसमें क्या होगा let the pressure at 0 degree centigrade P0 कि हम सबसे पहले 0 degree centigrade पर pressure को देखेंगे उसको हमने मान लिया P0 और हमने एक term ले लिए 100 degree centigrade उस पर वो होगा P100 SMT degree centigrade पर लेंगे तो वो हो जाएगा Pt तो यदी मैं क्या करूं देखिए स्टेंट से यहां पर मैं थोड़ा सा आपको बता आता हूं कि मैं एक container में देखिए यहां मैं container बना रहा हूं और उस container में स्टेंट्स देखिए मैंने आपके लिए container यहां बनाया और उसमें मैंने gas को रख दिया है तो gas रख दी मैंने इस container में यहां gas है मान लिजिए और उस container के अंदर जो है temperature यहां है 0 degree centigrade तो 0 degree centigrade है तो यहां पर जो भी pressure होगा वो मैं P मान लेता हूं अब यदी मैं इस container को energy देता है और energy कितनी दे रहा है कि सिर्फ 1 degree centigrade इसका temperature बढ़ जाए जो temperature हो इसका जो भी मान लिजी इसका temperature 0 degree centigrade था तो वो एक डिगरी कर दिया है मैंने है आप देख रहे हैं तो एक डिगरी से हो जाएगा तो इस condition में क्या होना strengths इसमें क्या होगा यह देखें आप तो इसका जो volume हो इसका जो pressure होगा जो नया pressure बनेगा हमारा वो pressure 1 upon 273 times होगा जो 0 degree वाले pressure से यहने क्या मतलब निकला कि मैंने pressure 0 degree centigrade पर जो gaze का container रखा है उसका temperature में 1 degree centigrade बढ़ा जेता हूँ increase करता हूँ तो 0 degree centigrade पर जो pressure था वो 1 upon 273 times increase कर जाता है किस से 0 degree वाले pressure से तो instance यह बात हमें यहाँ पर बताई गई है यहां mention की हुई है देखी यहाँ पर और मैंने आपको यहाँ पता समझा भी दिया इसको कि temperature on certain mass of gas is increased by 1 degree centigrade then its pressure becomes 1 upon 273 times then the pressure of 0 degree centigrade अब strengths यहाँ आपने देख लिया अब मैं यहाँ पर pressure की बात कर रहा है तो चार्सला जो pressure law है हमारा हम उसको समझ ले कि यहाँ पर pressure law को लगाते हैं देखिए according to pressure law pressure law हम लगाएं तो वो होगा देखिए pt equal to p0 1 plus t upon 273 यह हमारा pressure law है अब ध्यान दें आप कि यहाँ पर p0 bracket क्या उठ है मैं इसको अंदर into करता हूँ तो मुझे step मिलती है pt equal to p0 plus p0 into t upon 273 तो very simple steps है अंदर p0 को मैंने लिया और p0 से मैंने 1 को भी into किया और p0 से t को भी into किया यह step आ जाती है मेरे पास यहाँ पर अब strength p0 को मैं left hand side में लेनू तो यह मुझे मिल जागा pt minus p0 equal to p0 into t upon 273 अब यह हमारा बन गया equation first यह हमार equation first बन जाती है अब मैं आप फिर बता तो instance कि यहाँ पर pt minus p0 लिया मैंने आप से कहा था कि मैंने दो term लिया भी previous page पर कि पहला temperature zero degree और दूसरा हम मान लेते हैं hundred degree centigrade तो t की value मुझे कितनी रखने चाहिए hundred degree centigrade if t equal to hundred degree centigrade तो मुझे क्या formula मिलेगा यहाँ आप देखें हैं उस चीज़ को तो p मैं सी formula को लेता हूँ फिर से pt equal to p0 1 plus t upon 273 अब मैं t के place पे hundred degree रख दूँगा है यहाँ तो p100 equal to p0 यहाँ से हम ले रहे हैं from इस से ले रहे हैं तो p100 equal to p0 1 plus अब देखें मैंने यहाँ पर t की place पर यह देखें यहाँ t की place पर मैंने 100 रख दिया है तो obviously इस t की place पर मैं क्या रखूंगा 100 रखूंगा है यहाँ पर तो 100 upon 273 यह मैंने value पूट कर दी इसमें तो यह दोनों value होगे अब मैं फिर p0 से अंदा bracket में इंटू करूंगा strength मेरे पास अब मैं p0 को side change करके इस ओर ले आओ तो p100 minus p0 is equal to p0 into 100 upon 273 यह हमारा जो होगा यह हमारा equation second होगा सो strength यह हमारा equation second बन गई देखिए अब हमारा पास first equation जो थी वो pt की time मैं pt minus p0 p0 into t और जो है second जो equation है वो p100 की है अब मैं दोन equation को लेकर equation 1 divided by equation 2 मैं दोनों को divide कर देता हूं students यहाँ पर देखिए तो equation 1 थी मेरी pt minus p0 pt minus p0 equal to देखिए left hand side से left hand side divide करेंगे हम लोग right hand side से right hand side तो p100 minus p0 दोन equation की अब दोनों की right hand side इसकी right hand side है p0 into t इसकी right hand side है p0 into t upon 273 और upon मैं p0 into 100 upon 273 अब students यह term तो जो left hand side के term तो हम azts रख देते हैं देखिए मैं azts रख देता हूं इसमें तो pt minus p0 upon p100 minus p0 is equal to p0 into t upon 273 और यह जो fraction है यह change होकर उपर 273 upon मैं p0 into 100 अब students आप देख पा रहा है यह step बहुत easy थी अब हम देखते हैं कि यहाँ पर p0 जो है वो p0 से cancel हो रहा है 273 273 से cancel हो रहा है अब remaining step में आप देख लें कि मुझे t की value निकालना है तो upon 100 दिख रहा है आपको वो उधर चला जाएगा तो मैं t की value बना देता हूं stress तो यहां मुझे t की value मिले जाएगी t equal to देखिए t कौन सा ये और upon 100 को cross multiply कर देंगे हम इस term के साथ totally तो यहां हमारे पास आजाएका t equal to pt minus p0 upon p100 minus p0 into bracket क्योंगे हम term into 100 से उसको multiply करेंगे यह जो हमारा formula आगाया है इसके यह हमारा ideal gas thermometer का formula है जिसमें t की value find कर सकते हैं तो stress यह आपको derivation समझ में आगाया होगा इसका principle समझ में आगाया होगा stress so बिना देरी के शुरू करते है thermal expansion thermal expansion क्या है stress सीधी सीधी बात है expansion word है हमसे touch में expansion ने बढ़ना increase करना और through thermal याने heat के दवारा जिसको हम thermal expansion बोलने वाले हैं तो thermal expansion क्या है देखी whenever any solid liquid और gas जब भी कोई solid liquid या gas को hit किया जाता है तो वो अपनी कुछ limit के अंतरगत expand करते हैं इसी का नाम है thermal expansion किसी भी solid liquid और gas को जब hit दी जाती है तो वो एक certain limit के अंदर अपना expansion करते हैं इसी का नाम thermal expansion होता है thermal expansion जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, solid में भी होता है, और solid में, liquid में होता है, gas में भी होता है, तो still से हम यहाँ बात यह कर रहा है, कि there are three types of expansion in solids, हम solid के अंदर हम इसके expansion की बात कर रहा है, तो solid में जो तीन expansions होते हैं, वो linear expansion, वो superficial expansion, और volume expansion होता है, अब dear, मैं आपसे बात करूँ कि linear, linear यहने line wise जो हो रहा है, यदि मैं इस metal के piece को लेता हूँ, और इसे hit provide करता हूँ, तो इसकी length में जो expansion होगा, उसे हम linear expansion बोलेंगे, superficial expansion जो होता है, superficial expansion क्या है strength, कि यदि मैं कोई object लूँ, और उसे hit provide करूँ, Lebanese x II dimension में expansion होता है, और उसका area में expansion होता है, तो उसका नाम होता है superficial expansion, volume expansion, और strength, यदि हम किESI solid को hit करते हैं, उसको गर्म करते हैं, और यदि उसके volume expansion होता है, तो असके three dimensional parameters में expansion होता है, तो वो होता है volume expansion, तो strength, इसके definition बहुत है, on heating of the substance, if the length increase, लेंग निय вещ से ब्लिम डूम डिंड हिय थे इंड ग्रीजु के फूर सही बोल जिय चोटासर श्र मिल मोग इनी रहनाय होगी है। तो चलिए बिना देरी शुरू करते हैं, Coefficient of Linear Expansion, अब Strengths, यहाँ आप देखें, यहाँ मैंने एक Rod बिलिया है, Metal का Rod दिख रहा होगा आपको Strengths, उसकी Length, Initial Length मैंने L बताई, यहाँ मैं उसको कोई Temperature Provide नहीं कर रहा हूँ, Strengths, जैसे ही मैं इसको Temperature Provide करता हूँ, मतलब मैं उसको Heat Provide कर रहा हूँ, तो मैं उसको Heat Provide करता हूँ, तो उसका Temperature Increase होगा Strengths, देखें, यहाँ पर Heat Provide की जा रही है, तो Obviously, उसमें मैंने आपको बताया है, कि उसके Area की कोई बात नहीं की, उसकी Value की बात नहीं की, यहाँ हम बात करनें सिर्फ Length की, तो उसकी जो Initial Length L थी, वो उस Temperature के कारण, Temperature बढ़ने कारण, जो मैंने Heat Provide की ते, उसका Temperature बढ़ा है, उससे उसकी Length में, Del L चेंज हुआ, वो Del L बढ़ गई, तो स्टेट्स यहाँ पर यह सारी बात है, मैंने यहाँ लिख रखी है, जिसको आप पढ़ सकते हैं, जो मैंने बताई, कि मैंने L Length का एक Rod ली है, उसका Temperature नॉर्मल है, फिर मैं उसको Heat Provide करा रहा हूँ, तो Heat Provide करने से, उसके Length में Increase हो रहा है Del L, वो ही आपका Expansion है, उसे ही हम Linear Expansion कहते हैं, और यह जो Linear Expansion Stent वो क्या है, देखें आप, इस Rod का जो Length Increase हो आ है, वो Del L है, वो Del L की इस बात पर डिबेंट कर रहा है, इस तो Del L जो होता है, वो Del L directly proportional होता है, उसकी Initial Length के, यहना उसकी Length के Proportionate होता है, और साथ में यह भी देखागा है, कि जो Length में Change होता है, वो directly proportional to its Increase in the Temperature, जो उसके Temperature में हम Increase करते हैं, जो Normal Temperature से हमने जो उसको Increase किया है, उसके भी Proportionate होता है, तो Strength हम उसको भी देख लेते हैं, कि Del L जो होता है, Proportional to Del T होता है Strength, तो यह दो चीज़े हमको मिलती है, यह हमारी Equation First होती है, यह हमारी Equation Second होती है, अब इन दोनों को यह दि हम Combine कर दें Strength, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए वो आप, Del L is Proportional to L Del T, यह हम देख लेते हैं, इन दोनों क्मबाइन करेंगे, तो Del L is Proportional to L Del T, यह आता है, अब हम जानते हैं, इस्टेट्स की Proportional का Sign हटा के हमको एक Constant लगा रहा होता है, वो Constant लगा है, तो Proportional का Sign हट जाएगा, और Equal का Sign आ जाएगा, तो हम यह देखते हैं, कि Del L Equal to, हम Proportional Sign लगाने के लिए एक Constant ले रहा हैं, वो Constant मैं Alpha बता रहा हूँ, और Alpha के बाद, हम L Del T को As It Is रख देते हैं, So, Alpha is a Constant, Alpha is a Constant, and known as, it is known as, इसको ही हम कहेंगे, Coefficient of Linear Expansion, क्योंकि यह किसके दोरान हुआ है, Linear Expansion के दोरान हुआ है, तो इसको हम कहें, Coefficient of Linear Expansion, हम यह ज़िए इसकी Value निकालें, तो Alpha equal to Del L upon L Del T, यह Strength इसकी Value हो जाती है, तो यह हमारा जो है, हमने जो भी Find किया, यह हमारा Alpha, जो Coefficient of Linear Expansion है, उसकी Value हमने Find कर लिए, Strengths, यह हमारा जो Linear Expansion, अब इस पे हम इसकी Unit को देख लेते हैं, इसकी Reformation को बना लेते हैं, तो यदि मैं यहाँ पे आपको बताऊं, देखिए, यहाँ पे इस चीज़ को हम लेते हैं, कि if L is Unit, यदि हम L को Unit कर दें, और ΔT को 1 Degree Centigrade कर दे, या 1 Kelvin ले ले जो भी है, उसके 1 Degree Centigrade लेते हैं, तो हम Value क्या देखेंगे यहाँ पे, अल्फा इक्वल टू डेल L अपान 1 इंटू 1 Degree Centigrade, तो 1 इंटू 1 Degree Centigrade हो रहा है, तो अल्फा इक्वल टू डेल L, मतलब यह हुआ, कि अल्फा इक्वल टू डेल L, तो यहाँ हमको क्या मिल रहा है, अल्फा के वैल्फा डेल L के इक्वल है, कब जब हम रॉड को unit length का ले रहा है, और उसका temperature unit increase कर रहा है, तो unit rod लेंगे, unit length का rod लेंगे, और unit temperature increase करेंगे, तो जो linear expansion होगा, जो उसकी length में increase होगा, वो ही उसके coefficient of linear expansion के equal होगा, तो यहाँ पे वो ही mention किया हुआ, इस्टेंट्स देखिए आप, the coefficient of linear expansion of a substance is just equal to the change of the length, देखिए, coefficient of linear expansion is just equal to change of length, per unit length and per degree rise of temperature, उसको per unit length पे जब हम लेंगे, और per unit temperature उसका increase करेंगे, तो वो इसके equal होगा, तो इसके एकवल होगा, यह जो है हमने direction भी इसकी definition निकाल ली, अब हम इसकी बात करते हैं unit की, तो इसका unit जो है वो निकालते हैं, तो L हम उसके लिए M लेना पड़ेगा, L वो भी M है, और delta T हम degree centigrade ले रहा है, तो पर degree centigrade वो इसकी unit बन जाती है, तो very simple thing है, dimensional formula of M, यह तो आप जानते हैं कि del L, इसके लिए L लिया हमने, L के लिए हमें L लेना पड़ेगा, और delta T के लिए हम Kelvin ले रहा है, L से L cancel होता है, Kelvin उपर जा रहा है power बे, तो minus 1 हो जाती है, इस प्रकार से इसका dimensional formula के inverse होता है, अब बात यह कुछ हमारे, कुछ facts हमें memory में भी रखना पड़ते हैं, जैसी यह derivation है, यह तो सारे student करी लेंगे, लेकिन आप क्या different बताएंगे teachers को, आप अपनी copy में क्या अलग से लिखेंगे, जो coefficient है हमारा linear expansion, वो किस बात पर depend नहीं कर रहा है, वो shape पर depend नहीं कर रहा है, और area of cross section पर depend नहीं कर रहा है, और सबसे बड़ी बात है, वो किस बात पर depend कर रहा है, तो alpha depends upon the nature of metal, वो metal पर depend कर रहा है, यानि हम iron को लेंगे तो alpha के value अलगाईगी, अब हम इसको और अच्छा प्रिसाइज करने के लिए, इसको इसकी धार और अच्छी बनाने के लिए, इस पर numerical भी करते हैं students, तो आपको एक support भी मिल जाएगा उसमें numerical का, और साथ में आपको सीखने को मिलेगा, कि इसके parallel numerical केसे आएंगे, हमको solve करेंगे, किसी वायर को, जो मेटल का वायर है, उसका temperature जो 400 डिए सेंटिए बढ़ा है जा रहा है, तब उसकी लेंथ वायर इंक्रीज अप टू 1.2% बढ़ती है, पर सेंटिमीटर पर 1.2 सेंटिमीटर या पर मीटर पर 1.2 सेंटिमीटर बढ़ती है, so calculate the value of alpha, यह नहीं हमें alpha की value calculate करना है, strength हम देखते हैं यहाँ पर क्या क्या हमें given है, देखें strengths, हम यदि देखें कि alpha क्या क्या दिया हुआ है हमें, तो देखें temperature हमें 400 डिग्री सेंटिग्रेट, ठीक है, so delta T equal to 400 डिग्री सेंटिग्रेट है मारे पास, length of wire increased by 1.2%, मतलब del L की value मुझे 1.2 दी है, तो मुझे L की value strengths कितनी मिलना चाहिए, L की value मिलना चाहिए मुझे 100 cm, यह 100 unit मान लेता हूँ मैं, यदि मैं इसको cm मिल लेता हूँ, तो यह भी 100 cm होगा, तो मुझे एक प्रकार से देखा जाए कि दोनों value यहीं मिल रही, आप कोई confusing factor क्या है, कि यहाँ पर L की value question में hidden है, क्योंकि percent पर कहा है, तो percent यह पर 100 पर इसलिए L की value 100 ले रहा होगी यहाँ पर, और मुझे find करना है alpha, so students, alpha का formula हम देखते हैं, यहाँ पर, alpha का formula होता है, del L upon L del T, यह हमारा alpha का formula है, अब इसमें हम value यहाँ पूट करते हैं, तो देखिए alpha हमें find करना है, del L upon L, तो देखिए del L तो हमें 1.2 दिया हुआ है, upon L की value है 100, और del T है 400, strength simple calculation है, यहाँ यहाँ मैं decimal हटाता हूँ, तो उपर होता है 12, और नीचे हो जाता है dear, decimal हटा है तो एक नीचे 0 बढ़ जाएगा, that is 1000 into 400, अब strength से लिए मैं इसकी 0 को power में convert कर रहा हूँ, तो आप देख रहे हैं कि मेरे पास बसता है 4 into 10 is to power 5, समझ में आ रहा है ने कैसे, 10 is to power 5 कैसे हैं यहाँ calculation को देखेंगे, तो यहाँ पर आपको 5, 0 दिख रहा है, 5, 0 यहाँ ने 10 to the power 5, मैंने उसको standard form में लिख दिया, और 4 मैंने as it is लिख दिया, strength, तो देखेंगे यहाँ पर 4, 3, 2, 12, so alpha की value मेरे पास आ रही है, 3 into 10 is to power minus 5, per degree centigrade या per kelvin भी आप ले सकते हैं, तो इस फेकार से मुझे alpha की value मिल जाती, strength, बहुत ही simple निम्री कले, आपको I think 7 में आ गया होगा, बहुत simple सी बात थी, साथ में आपको पूरा वीडियो भी clear हो गया होगा की, so strength, बिना देरी के शुरू करते हैं, coefficient of superficial expansion, तो strength हम कई बार देखते हैं, कि किसी भी चीज़ को हम गर्म करें, तो उसका area बढ़ता है, practically थो हम शायद देखने ही पाएं इस चीज़ को, क्योंकि आप cross question भी कर सकते हैं, कि sir, कई metal के बरतन होते हैं, या घर में जो pants होते हैं, तवा होता है, कड़ा ही होती है, उन सब को gas burner प्रकते हैं, उने भी heat दी जाती है, लेकिन उनका area तो बढ़तावाद दिखता नहीं, obviously क्योंकि यह जो expansion है, वो बहुत ही छोटा होता है, जो हम उस तरह से देखने ही पाते हैं, समझने ही पाते हैं, लेकिन यहां हम उसको derivation के थुरू देख पाएंगे, किस तरीके से उसके अंदर change होता है, strength देखी coefficient of superficial expansion के अंतरगत क्या है, आप यहां पर एक blue color में एक diagram देख रहा है, वो एक sheet लीव हुई है मैंने, जिसका area A है, और उसकी length जो है L है, उसकी length width L है, लेकिन जैसे मैं इसको hit देता हूँ, तो उसका area बढ़ रहा है, देखिए आप उसका area बढ़कर A plus del A हो जाता है, यहने area में change del A हो रहा है, तो देखो, यहां पर हम इसको पढ़ते हैं, let initial area of the metal sheet is A, देखिए A है, on rising its temperature through del T, इसका temperature del T बढ़ाने से, the area increase up to del A, जो area है, वो del A बढ़ जाता है, तो देखिए हमको temperature T था, लेकिन हमने उसका temperature बढ़ा है, तो उसका area A था, वो बढ़कर A plus del A हो गया, so this increased area is directly proportional to increase up to temperature, यह जो area में change हुआ है, वो उसके temperature के change के proportionate होता है, तो देखिए, यहाँ हम उसको देखते हैं, कि वो किस तरीके से, तो यह area में जो change है, del A is directly proportional to del T, जो temperature हमने change किया है, उसके वो proportionate होता है, same, इसके area में जो change हुआ है, is directly proportional to initial area, वो initial area के भी proportionate होता है, मतलब del A की value जो होती है, proportionate होती है area के भी, यह दो equation हमें मिल जाती है strengths, मैं फिर आपको याद दिला दूँ, कि पहला वाला इसके ठीक पहला वाला lecture, आप लियाद से देख लेते हैं, तो आपको उसका एक fundamental part समझ जा जाएगा, कि किस तरीके से दो equation बन रही है, देखिए, सेम pattern पर दो equation बन रही है, वहाँ del L था, यहाँ del A है, left hand side में, वहाँ right hand side में del T common था, और यहाँ पर A है, वहाँ पर L था, so strengths, देखिए, आप एक, जो term समझ लेते हैं हम, तो उसके बागी parameters हमको अपने आपी समझ में आने लगते हैं, तो देखिए, दोन equation है, अब इन दोन equations को मैं combine करूँ, तो आप देख पाएंगे, from equation first and to, देखिए, from equation first and second, तो देखिए, del A is proportional to del T into A, अब states फिर वही बात कि, मुझे जो proportional का साहिन हटाना है, तो मुझे constant तो लगाना पड़ेगा, तो मैं उस constant को ले रहा हूँ, देखिए, del A equal, अब मैं उसके place पे एक constant लगा रहा हूँ, that is beta, वो beta लगा दिया है मैंने यहाँ पर, और बाकिट आप मैं वैसी लिख देता हूँ, मैं A को पहले लिख रहा हूँ, del T को पीछे लिख रहा हूँ, यह जो beta है, this beta is known as, यह जो beta हमें मिला है constant, इस beta को हम कहते हैं, coefficient of superficial expansion, तो हम इसकी value decide करें, तो देखिए, इसकी value क्या बनती है, beta equal to del A upon A del T, यह हमारा, इसका formula हो जाएगा, strength किसका beta का, तो यह beta की हमें मिल जाती है, इस प्रकार से एक छोट असे derivation, देखिए आप पूरी तरह से बहुत simple था, क्या था, एक plate थी, एक sheet थी, area था उसका A, फिर उसको हमने temperature दिया, तो उसका area बढ़ गाया, वो बढ़ गाया del A, तो total area हो गया A plus del A, और उससे हमने देखा, कि वो del A, जो है temperature में change के proportionate होता है, और initial area के proportionate होता है, उससे हमें दो equation मिल गए, यह equation उनको combine कर दी, combine करने के बाद, हमें उसके लिए क्या करना था, constant लगा रहा था, constant हमें बिटा मिला, बिटा को हम क्या कहते हैं, coefficient of superficial expansion, बिटा is a constant known as, coefficient of superficial expansion, यह strength यहाँ पर हो गया, अब हम इस formula को फिर से लेके, इसकी units वगरे decide करते हैं, देखिए strength यहाँ पे, मुझे मिला था, बिटा इक्वल टू, del A upon A del T, अब strength से दी मैं आपको यह कहूँ, कि A की value unit square area हो, unit square area, और del T, वो one degree centigrade हो, तो obviously आप देखेंगे, कि बीटा equal to क्या मिल रहा है आपको, del A upon, इसकी place पर मैंने unit square area लिख दिया, और यहाँ पर one degree centigrade, तो बीटा equal to कितना हो जाता है, del A, यह हमारा derivational part हो जाता है, जिससे हम definition बना पाएंगे, तो definition क्या बनेगे students यहाँ से, देखें, definition लीचे दिख रही है आपको, increased of the per unit area, per degree centigrade rise of temperature, so the change in area is known as, coefficient of superficial expansion, उस जो area में जो change हुआ है, वो सही हम कहते है, superficial expansion, simple सी बात है, अब इसकी unit पर बात करें, तो देखें, यहाँ पर, meter का square है, area पर meter का square ले रहा है, नीचे area फिर है, meter का square upon Kelvin, तो meter square, meter square से cancel होता है, Kelvin inverse, जो है, इसको याप per Kelvin, और per degree centigrade, इसकी unit को हम दे सकते हैं, फिर वही बात दिये, जो याद करने के points है, जो अलग से लिखने के, किसी student से अपने answer को differ करना है, तो यह दो point आप जरूर यार रखें, ताकि आपका answer किसी दूसरे से, sequence में तो सेम रहा है, या किसी meter से अलग नाट है, लेकिन कुछ अलग से आप उसको provide करने, उसकी garnishing करने, जैसे किसी dish की garnishing की जाती है, उसकी garnishing के लिए यह point हम याद रखें, देखिए वो क्या है, beta does not depend upon size, length and volume, बिटा जो है size, length and volume पर depend नहीं करता है, और यह फिर जैसे alpha depend करता था, विसी प्रका है, यह nature of metal पर depend करता है, सो strengths बिना देरी के शुरू करता है, coefficient of volume expansion, strengths देख रहा है, एक diagram आप यहाँ पर, एक मेरे cube लिया है, एसा मान लिजिए, एक metal structure है, जो cube form में है, और उसकी 3 dimension length, width and height है, अब यदि मैं इसको heat provide करवाता हूँ, तो ऐसा तो है नहीं, कि particular length में होगा, ऐसा भी नहीं कि area में होगा, किसी एक phase का area बढ़ गा है, तीनो direction बढ़ेगी, तीनो dimension में change होगा, तो वो जो expansion हमें मिलेगा, वो है volume expansion, मैं आपको बता दूँ, कि मैंने जो cube लिया है, मान लिजे इसका volume V है, let the volume of this cube is V, as we provide heat to it, इसको हम heat provide करते हैं, so its volume increases up to del V, and new volume goes to V plus del V, इसका नया volume V plus del V हो जाता है, यही मैंने यहाँ पर लिखा है, इस्टेंस आप पढ़ सकने हैं, और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, कि यह जो बात हमने पड़ी है, कि जो नया volume, जो change हुआ है, जो volume में change हुआ है, increase हुआ है, तो वो volume change up increase हो क्या है, this increased volume is directly proportional to increased temperature, यह जो है volume में जो increase हुआ है, वो volume में increase, जो होता है, temperature में change के proportionate होता है, तो यह हमको पहली equation मिल जाती है, अब यह आपने देखा pattern तीनों जो है videos में, तीनों expansion, coefficient expansion में, तीनों में बिल्कुल same था, तो देखें पहली equation हमको मिल कई, del V is proportional to del T, फिर दूसरी बात, this increased volume, देखें यहाँ पर this increased volume is directly proportional to initial volume, यह जो volume में increase हुआ है, यह volume में increase जो है, वो उसके initial volume के भी proportionate होता है, तो यहाँ पहले equation 2 मिल जाती है, फिर दोने equation हमें मिल जाती है, इन दोनों को हम combine करेंगे, तो देखें स्टेंट सेदी में इन दोनों को combine करता हूँ, from equation 1 and 2, तो मुझे मिलता है, del V is proportional to del T into V, abstance, यहाँ पर आप देख रहें कि del T into V मिल गया है, proportionate का sign हटाना है, proportionate sign हटाने के लिए हमें constant लगाना पड़ता है, तो हम इसके लिए constant लगाएंगे, del V is equal to, अब constant general term होती है, alpha, beta, gamma, delta इस पर कार सा, यह gamma ही हमारा constant है, और वो ही है हमारा volume expansion, coefficient of volume expansion, so gamma is a constant of the proportionality, coefficient of volume expansion, और coefficient of cubical expansion, इसी का नाम है, cubical expansion, coefficient of cubical expansion, या coefficient of volume expansion, तो strength से दि हम इसकी value निकालना चाहें, तो gamma की value हमें क्या मिलने वाली strength, देखिए आप जरा, gamma की value मिलने वाली हमें, del V upon V del T, यह strengths हमारा meant coefficient की value है, जो हम इसको यहाँ पर determine कर रहे हैं, तो gamma की value हमें मिल चुकिए strengths यहाँ पर, अब आप एक बात ध्यान दें, कि gamma की value मिल गई है, यदि मैं आपको यह बता दूँ, कि आप देख रहे हैं, side में if V equal to 1, यानिए volume में change जो हो, वो हमारा volume जो initial हो, वो 1, यानि उसका volume भी unit हो, और उसका temperature rise up कर रहे हैं, वो भी unit हो, तो क्या होने वाला है, तो वो हमें मिलेगा, देखी, यहाँ पर करके अलग से बता जाता हूं आपको, गामा equal to del V upon volume में change unit है, और temperature rise भी unit degree centigrade है, तो यहाँ देख रहे हैं कि गामा की value क्या मिल रही है हमें, गामा की value मिल रही है, del V के equal, अब वो del V के equal मिल रही है, तो आप हम देख रहे हैं कि इसमें del V के equal है, तो यह हम definition में देदेंगे हैं पर, कि the coefficient, यह देखी है, यहाँ पर definition आपको मिल जाएगी, कि the coefficient of the volume expansion of substance, the coefficient of volume expansion यहने gamma of substance is equal to increase of volume, यह increase of volume के equal है with per degree rise of temperature and per unit volume, per unit volume और per degree rise of temperature के हो, तो उस समय जो volume में change होता है, increase होता है, वो ही हमारा coefficient of volume expansion होता है, यह strength इस प्रकार से हमारा यह derivation यहाँ पर, छोटा सा derivation definition के form है, वो हम पूरा कंपर करते हैं, यूनिट की बात करें, तो फिर जैसे हम पहले भी निकालते हैं, डेल भी volume की उनिट, length into width into height, तो उसके लिए हमको meter cube लेना पड़ेगा, upon meter cube है, दोनों cancel हो रहा है, देखिए यहाँ पर meter cube से meter cube, Kelvin inverse और degree centigrade, यह हमारा जो है, पूरी तरीके से आपको expansion जो थे, coefficient of expansion पूरे clear हो गए, strength से लिए आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो इसे जो लाइक कीजिएगा, तो बिना देरी के शुरू करते हैं इस derivation को, strength देखिए, relation between coefficient of linear expansion, coefficient of superficial expansion, दोनों के बीच में, देखिए हमने इस बात को पढ़ लिया था कि, जब हम किसी metal sheet को लेते हैं, या metal की rod को लेते हैं, और उसे hit provide करते हैं, उसका temperature बढ़ाते हैं, तो उसमें linear expansion भी होता है, साथ में हमने देखा कि कोई sheet ली, तो उसके area में भी expansion हो हो इसकी value हमें, बिटा के form में में बिली ती strength, तो आज हम उसके related उनका दोनों का derivation निकालने वाले हैं, दोनों का relation निकालने वाले हैं, तो हम शुरू करते हैं, देखिए, एक diagram आपको दिखाए, देरा strength आपको, एक sheet नीचे आपको दिखरी blue color की, जो अंदर मैंने बनाई ह यह देखिए, जिसको मैं लाल, मतलब इससे highlighter सा highlight करके आपको show कर रहा हूँ, यह देखिए, यह एक sheet है, जिसकी length L है, width भी L है, और उसका area हमने एक consider किया है, जब हम उसको hit provide करेंगे, तो hit provide करने पे, उसकी length और उसकी सारे dimensions बढ़ने लगेंगे, तो length बढ़कर L plus DLL हो जा metallic sheet, यह देखिए, पी के वारे से metallic sheet है, length of side of this square be L, इसके सारी sides उसकी length है, सबकी L है, and rising on its temperature through DLT, इसके temperature को DLT हम बढ़ा है, so length of side becomes L plus DLL, तो इसकी side जो होती L plus DLL हो जाती है, तो यह हमको समय में आ गया, तो हमने देखा कि इसको करने के बाद, अब हम derivation स्टेप्स के हम लोग के हम derivation पे कौन से point लेंगे, तो derivation हमारा आगे बढ़ जाए, तो strategy का पहला point होगा, जो अंदर sheet दिख रहे ही PQRS, हम पहले उसका area निकाल लेंगे, उसका area निकालने के बाद, जब हम hit देने के बाद, उस बड़े area को ले रहा है, जिसमें length L plus DLL हो रही है, और area A plus DLL हो रहा है, उस area को भी निकाल लेंगे, इस बड़े होए area में से, छोटा area minus करके हम area का change निकाल लेंगे, और फिर beta की value रखकर हम direction को निकाल सकते हैं, तो हमारी strategy होगी इस प्रकार से, so student चली शुरू करते हैं, देखे student सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मैं area of PQRS पह तो आप देखाना कि length हमारे पास L है और width भी L है, कहां strength देखे ये length और ये width, ये दोनो L है, इन्हें हम क्या value ले पार हैं उसमें, हमारे पास जो value आ रही है वो L square आ रही है, किसका sheet का initial area, तो sheet का initial area जो है PQRS का वो हुआ, अब हमने इसे heat provide की, after providing heat उसका temperature delta बढ़ेगा, तो यहां पर हम लिख ले, कि when temperature delta T increases, जब delta T temperature increase हुआ, यह रहे हमने पहले heat provide की होगी उसे, हमने heat दी होगी, तब तो delta T temperature बढ़ने से क्या हुआ, उसकी जो length ही L plus del L होगी, so, it's new length of sides, वो कितनी होगी होगी, L plus del L होगी होगी इसे, and new area, अब वो बड़ी होई sheet का जो area हो गया, वो हो गया होगा, A तो था ही पेले initial, उसमें छोटा area और 8 हो गया होगा, तो A plus del A हो गया होगा, तो हमारे पास एक नया area और आ गया है, A plus del A, अब हम उसकी value find कर लेते है strengths, so, देखें यहाँ पर, A plus del A, A plus del A, वो भी length into width होगा, लेकिन इस बार हमारे पास length और width क्या है, strengths, हमारे पास length और width की value जो है, वो है, L plus del L, और L plus del L, दोनों सेम है, क्योंकि दोनों में है, वो square form में लिया था, हमने तो दोनों side में same expansion हम मान के चलेंगे, और इस तरह से उसकी value होगी L plus del L, तो strengths, यहाँ पर हम दोनों value put कर देते हैं, तो आप देखना है कि A plus del A is equal L plus L, length की place पे L plus del L, into L plus del L, देखें, दोनों same bracket से उनका हम solve करेंगे, तो वो हो जाएगा, L plus del L का whole square, और एक simple formula जो आपको मैं बता हूँ, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ लगाएंगे हम लोग, A plus B का whole square is equal to A square plus B square plus 2AB, या A square plus 2AB plus B square के form में आप इसको लिख सकते हैं, strengths, तो यह जो formula हमारा होगा, यह हम यहाँ use करने वाले हैं, यह formula में step पे use कर रहा हूं, strengths, तो देखें, मै यहाँ formula use करूँगा, अब आप देखिए इसको, A plus del A as it is रखेंगे हम, देखिए, A plus del A, यह as it is रखा हमने, और यहाँ formula में, जो मैं साइड में लिखके दिया है, जिसको black shaded zone में मैं रखा है, वो formula है लगाँगा, A की place पे आप देख रहा है कि L है, देखिए A की place पे L है, और B की place पे del L है, और उपर whole square है, इस formula को हम apply करते हैं, जो हमने छोटी classes में सीखा है, तो वो होगा L square, plus del L square, plus 2L del L, देखिए स्टिंट्स में यहाँ पर एक बात और की है, कि मैंने जो square लगा है, उसमें del L जो है, उसको मैंने bracket के साथ लिया है, आपके brand में question उता कि सर, जो countable है, लेकिन del L बहुत ही minor length है, जो बहुत ही छोटी है, बहुत ही छोटी है, बहुत ही छोटी है, कि मैं bracket में bracket ना लगा हूँ, तो delta square के बाहर दिखता है, और सिर्प L पर square दिखता है, वो हमारे लिए आगे जाके step wrong कर सकता है, इसलिए हमने delta L को यहाँ लिग दिया, अ substance आप देखें हैं यहाँ पर, कि मैं एक बात लिखूँगा, since delta L is very small, delta L की value बहुत small है, length में जो increase हो रहा है, वो बहुत ही छोटा है, जब हम छोटी quantity का square करते हैं, तो और भी छोटा हो जाता है, so definitely हम del L square को क्या लिख सकते हैं, negligible लिख सकते हैं, उसको neglect कर सकते हैं, निगलेक कर दिया हमने, so neglected, यहाँ पर हम इसको neglect कर रहे हैं, तो neglect कर देंगे तो हमारे पास जो area बचेगा, A plus del A is equal to L square plus 2L del L, यह strengths हमारे पास equation 2 हो जाती है, आपको clear होगा है strengths, मैंने क्या बता है, यह वाली जो term थी, यह हमने neglect कर दी, क्योंगी small term है, इसको square करने पर और small quantity मिलती है हमको, इसलिए हम उसको neglect कर रहे हैं, तो हमारे पास जो final term आती है, A plus del A की, L square plus 2L del L, अब हम यह देख लें कि कितना area increase हुआ, तो देखिए उस चीज़ को हम देखते है, increased area, increased area निकालना है हमें, तो increased area क्या होगा, यदि में जो बढ़ा हुआ area है, temperature, T del T बढ़ाने temperature का बढ़ा, जब हमने hit provide के तो वो area यह है, उसमें से हम initial area को minus करते हैं, तो यह value हमें मिल सकती है, तो A plus del A, मैं से A minus करा, अब A plus del है, तो equation 2 दिखरी है, इस ट्रेंट से यहाप है, आपको देखो, यह equation 2 दिखरी, A plus del A की value, और A की value हमें कहां से मिलेगी, A की value हमें मिलेगी, यहाँ से जो area हमने consider किया, देखे, मैं यहाँ लिख देता हूँ आपको, ताकि आपको समझ में भी आ जाए, कि यह area A है, तो यह A की value हमें equation first से मिलेगी, तो equation first से हम यह value ले लेंगे, A की L square, और equation 2 से A plus del A की value रखके, इस equation में रख देते हैं, हम यहाँ पे देख लेते हैं, कि किस तरह से हम equation में इस value को put कर रहा हैं, तो कि A plus del A की place पे, देखे, इस जगे पर मैं रखूँगा, L square plus 2L del L minus A की place पे, देखे, स्ट्रेंट्स, यहाँ पे A की place पे मैं रख रहा हूँ, L square, क्योंकि equation first से, इस की value जो देखी, इस A की value equation first से रखी, और इस A plus del A की value equation 2 से रख कर दिए, अब आप देख सकते हैं, कि मैं इस bracket को open करूंगा, तो A plus del A minus A is equal to L square से L square cancel होते हो दिख रहा है, स्ट्रेंट्स, तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे, 2L del L, और देखे, स्ट्रेंट्स, यहाँ भी आप देख रहा है, कि A से cancel हो रहा है, del A equal to क्या मिल रहा है value 2L del L, यह value को थोड़ा ध्यान दीजेगा, यह हमारे लिए एक important term है, strength सी value मिले ही हमे, del A की, अब हम देखते हैं, कि हमारे, एक brain में हमारे बात को यह भी याद रखना चाहिए, strengths नहीं हमेंशा अपने साथ में, कि हम जो कर रहा है, उसका sequence हो प्रापर होना चाहिए, brain में इस यहाँ मैं आगे page में आपको इस बात को बता रहा हूँ, कि we know, देखिए हम इसको जानते हैं, कि beta is equal to del A upon A del T, यह beta की value है हमारे पास, हम यहाँ पे del A की value और A की value, देखिए, यहाँ पे मैं आपको पहले mention कर देता हूँ, यह del A numerator में है, और del A denominator में है, तो del A की value जो है, यह म value मेरे पास equation first में है, तो दोनों value में इस beta वाले equation में put कर दूँगा, so यहाँ मैं mention भी कर देता हूँ उस बात को, ताकि आपको hard न लगे, देखिए, मैं यहाँ पे बता देता हूँ इस बात को, put value of delta A and A, कहां से, from equation 2 and 1, equation 2 और 1 से value लेके मैं इसमें रख देता हूँ, अब देखिए, मैं strength यहाँ value रखूँगा, तो आप देख पा रहा है कि beta तो जो है as it is, del A की value, देखिए, del A की value, 2L, del L कहां है, यह भी हमने जो निकाल के लिए, 2L, del L रख देते हैं यहाँ पे, तो यह हमारे पास value आ रही है, 2L, del L, A की value, already मैरे पास L स्कूर है, और del T अपनी place पर ही रहेगा strength, तो देखिए, यहाँ L, L को आप देख रहा है, कि L जो है numerator में है, और नीचे L स्कूर है, तो two times है, तो उसको हमने एक बार cancel कर दिया, अब हमारे पास क्या है, देखिए, beta equal to 2 into delta L upon L delta T, strengths फिर से हम एक बात को फिर remind कर लें, कि जो value थी हमारे पास alpha की, हमने जो पहले सीखिए, वो क्या थी, alpha equal to del L upon L delta T, यह value थी, अब आप देख रहे हैं, कि इस जगे पर, वह value मुझे दिख रही है, यहाँ पर, तो मैं इसकी place पर क्या लिख सकता हूँ, alpha ले सकता हूँ, तो मैं उसकी place पर क्या ले लूँगा, alpha ले लूँगा, तो beta equal to 2 into alpha, strengths यही हमारा वो derivation है, जो हमने इसके relation के लिए find out किया है, तो strengths I think आपके बात समझ में आगए होगी, कि जो beta equal to 2 alpha है, यही हमारा main derivation है, जो हमने इस derivation से find किया है, और बहुत ही simple steps से मैंने one by one with formula आपको बताया है, strengths, देख लिजी एक बार, इसको देख कर एक बार revise कर ले, within 5 to 7 minutes you can score it, आप आसानी से कर सकते हैं, practice करके तो आपके mask perform हो जाएंगे strengths, so बिना दिरी के शुरू करते हैं, अब strengths बात आ रही कि volume expansion और linear expansion की, volume expansion के बात कर रहा है, volume expansion के लिए आपको एक 3 dimensional figure लेना होगा, यहां देख रहा है आप, एक मैंने black lines में, एक 3 dimensional cube लिया हुआ है, जिसकी हर side जो है L मान लेते हैं, यहां पर mention नहीं कियों, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इसकी हर side, length, width और height तीनो L है, और इसका initial volume V है, जब हम इसको heat provide करेंगे, तो heat provide करना से इसका volume V से बढ़ कर क्या हो जाएगा, del V, V plus del V हो जाएगा, यही बात यहां पर mention की हुई है, let L be the side of cube of metal, इस cube की जो हर side L है, and on rising its temperature through del T, इसके temperature को del T बढ़ाने के लिए हम hit देंगे इस पे, तो देने से उसकी हर side की जो length है, its sides becomes L plus del L, और नया volume कितना आ जाएगा, V plus del V, अब हमारे पास फिर strategy की, मैंने previous lecture में आपको बता देंस, कि इसमें strategy के से रखना चाहिए, derivation का एक most important part होत बना है, यदि हम strategy को बना लें, तो step by step without tension हम आगे बढ़ सकते हैं, अब देखिए मैं पहले आपको बताता हूँ, कि सबसे पहले हम क्या करने वाले है, volume expansion की बात की जा रही है, तो मैं volume निकालूँगा, पहले कौन से, cube का, जिसकी side L है, फिर मैं volume निकालूँगा, extended volume, जो ब मिल जाएगा, अब जब वो मिल जाता है, तो मैं gamma का formula को use करूँगा, gamma का formula को use करके value put कर दूगा, तो मेरा derivation आजाएगा, ये तीन steps हमें याद रखना है, क्या क्या याद रखेंगे, सबसे पहले आप क्या करेंगे, मैं थोड़ा साब को यह बता रहता हूँ, सबसे पहले volume V निकालेंगे, जो आपको कहां से मिल रहा है, जो आपको मिल रहा है, अंदर के cube से, फिर आप निकालेंगे, V plus del V की value, ये second step होगे आपकी, जब ये दोनों value आप निकाल चुके होगे, तो फिर आप क्या करेंगे, बढ़ी हुई value में से छोटी value को minus कर देंगे, जिससे इस deviation को निकाल लेंगे, तो strategy आपको समझ में आगए, पहले हमें V निकालना है, फिर V plus del V निकालना है, फिर V plus del V में से V को minus करना है, फिर del V की value मिल जाएगी हमें, फिर हमें gamma के formula में से put कर देना है, तो strengths I think ये आपको सब समझ में आगए होगा, बहतर तरीके से, तो मैं इस provide नहीं कीती है, उस नॉर्मल temperature पर था, तो volume क्या होता है, L into B into H, अब strengths, तीनों की value, L की, B की और H की, तीनों की value हमें कितनी मिली है, L ही मिली है, तो ये put कर देता हूं में value, volume हमारा V है, value, L की value L है, B की value भी L है, और H की value भी L है, तो मुझे V की value बिल जाती है, L cube में से equation first ये मेरे पास first equation आ गई, strategic according बढ़ रहा है हम लोग, अब हम बढ़े वे volume की बात करते हैं, तो यहां मैं बता दोता हूं कि कब volume बढ़ा था, देखिए, when temperature increased, हमने temperature को increase किया था, कितना किया था, through delta T, जब मैंने temperature delta T को increase किया था, तो delta T जब मैं increase कर रहा हूं, तो no doubt उसकी length L से यहां पर मुझे नई length मिलेगी, so length L plus del L हो जाएगी, तो length हो जाएगी L plus del L, अब हम नए volume की बात पर हैं, and volume, और जो volume होगा, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा V plus del V, मैंने आप से कहा था कि strategy के according हम V plus del V की value निकालेंगे, तो देखिए V plus del V निकालते हैं, so new volume V plus del V, उसके लिए भी length into width into height as it is लेना पड़ेगा हमें, लेकिन मैं आपको बता चुका हूँ कि length, width और height आप बढ़कर कितनी हो गई है, L plus del L हो गई है, तो यह हम तीनों की जगे पर क्या रख देंगे, L plus del L रख देंगे, L plus del L, देखिए मैं तीनों सेम value पूट कर दी, क्योंकि तीनों में dimension में same change हुआ है, यहां दिख रहा है कि एक ही bracket, 3 times into हो रहा है, मतलब यहां पर 3 times है, तो उसकी power कितनी हो जाएगे, 3 हो जाएगे strengths, तो देखिए, V plus del V is equal to L plus del L whole cube, यहां पर वो step है, जहां है कि strengths कहीं न कहीं थोड़ा सा confused हो सकता है, परेशान हो सकता है, या फिर कहीं न कहीं पिछली जो formulas है, identities है वो ने देखी नहीं है, तो उसमें उसको परेशान है सकती है, तो मैं आपको help कर देता हूँ, exam में भी यही आप terminology रखी है, कि जो आप step ले आप देख रहे हैं, कि यहां A plus B का whole cube लगने वाला है, देखिए, A है, B है बीच में plus है, और whole cube पावर लगे ही, तो A plus B के whole cube का formula हमें उसके parallel right hand side में लिख देना चाहिए, उससे एक अच्छा influence, अच्छा impact हमारे examiner पे, या teacher पे, या हमारे जो भी हमारे teacher है, उनके उपर यह अच्छा impact पड़ता है, तो हम यहाँ formula को मैंशन कर देते हैं, फार्मूला क्या है, मैं आप मता दूँ, A plus B का whole cube, देखिए, मैं लिख देता हूँ, A plus B whole cube is equal A cube plus B cube plus 3AB into A plus B, यह formula है, यह formula हमें इस step में apply करना है, इसलिए आप इसको इस तरह से अलग से highlight कर दीजएगा, अब यह formula में apply कर रहा हूँ, आप देखें, यहाँ पे मैं formula apply करूँगा, तो V plus del V as it is रखूँगा, यह देखिए, यहाँ A की place पर क्या दिख रहा है, L, देखिए, यहाँ A की place पर L है और B की place पर del L है, तो यहाँ formula में मैं इस सब value को रख दूँगा, देखिए, A cube मतलब L का cube, B cube, del L का cube, यह बात में clear कर चुका हूँ कि मैंने del L को term को bracket में क्यों लिया है, वह आपको पता ही है, 3AB, 3L, del L, into A plus B, L plus del L, strengths, यहाँ पे हम अभी algebra की step solve कर लेते हैं, del V as it is है, L cube तो वैसे लिखना होगा, del L भी same है, यहाँ पे 3L, del L का अंदर into होगा, bracket में distributive lock recording, तो यहाँ होता है, 3L और L term हो जाएगी, L square, del L as it is, plus 3L, अब की बार, del L से del L into हो रहा है, तो मैं उसको लिख दूँगा, del L का whole square, अब stress, यहाँ आपने बात देखी, जो बात मैंने आपसे कहा था, कि del L तो बहुत ही छोटा था, previous derivation में मैं आपसे कही थी, कि del L जो होता है, heat provide करने से जो temperature del T बढ़ता है, उससे del L change होता है, L बढ़कर del L, उसमें change होता है, तो del L की value बहुत ही छोटी होती है, तो यहाँ हम उस बात को लिख देते हैं, since del L is very small, बहुत ही छोटी quantity है, therefore, हम कह सकते हैं, कि del L का square हो, या फिर del L का cube हो, उसको हम neglect कर सकते हैं, उन दोनों को negligible मान सकते हैं, उन दोनों को neglect कर सकते हैं, तो इस time मैं से मैं उनकी value को neglect कर देता हूं, तो देखिए, आप क्या बचला है मेरे पास, V plus del V equal to L cube, ध्यान यह रहे, del L को neglect किया है, हमने del L के whole square whole cube को, V L को नहीं, तो देखिए, L तो मैंने as it is लिख दिया, यह हो गई term neglect, कौन सी, एक तो यह term neglect हो जाएगी, और एक यह term neglect हो जाएगी, अच्छा, इसके साथ में neglect होने current, इसका coefficient भी क्या हो जाएगा, neglect हो जाएगा, तो यह दो टर्म neglect हो जाती है, strengths, तो मेरे पास बसता क्या है है, यहाँ पर, 3 L square del L, मैं इसको equation number second देदा हूँ, so strengths आपको इस step समय में आई गई होगी, मैंने volume में change निकाल लिया है, initial volume दोनों निकाल लिया, अब मैंने आपको बता है था, कि हम इसमें से वो second equation में first को minus करेंगे, तो volume increased कितना हुआ है, वो पता लग जाएगा, तो हम यहाँ देख लेते हैं, कि increased volume क्या है, increased volume देखना है, increased volume देखेंगे, तो V plus del V, जो हमारा volume है, जो अभी उपर मिला equation 2 में, उसमें से initial volume को minus करेंगे, तो increased volume मिल जाएगा हम इसकी value put करें, तो देखें, यहाँ पर आप V plus del V की value यहाँ देख रहा है, और V की value, यह equation first में हमें देख रही है, यह L cube, यह दोनो value में इसमें put कर दूँगा, तो देखेंगे, आपको put करने के बाद क्या मिलता है, strength, यह देखें आप, यहाँ मिलेगा आपको L cube plus 3L square del L minus as it is, और V की value के रख दी, मैंने L cube from equation first, अब देखें आप कि यहाँ से कौन को जिटा, L cube से L cube, cancel हो रहा है, strength, और इधर हम बचा हुआ देख लेते हैं, तो बचे में से भी कुछ cancel होगा, V plus del V, bracket open किया, minus V is equal to 3L square del L, यहाँ फिर आप देख रहा है, strength, कि V से V cancel हो रहा है, मतल del V, तो del V की value यहाँ step में बच जाती है, तो वो हो जाती है, 3L square del L, यह एक standard value del V की मुझे मिल रही है, देखें आप यहाँ पे, तो मैं इसको अंटरलाइन करके रख देता हूँ, क्योंकि मैं कहीं नहीं कहीं, इसका use अभी करने वाला हूँ, तो instance, यहाँ तक आपको sound में आ रखना है, उस फार्मूले की, जो हमने यहाँ पर use किया है, A plus B whole cube की, वो identity हमको apply करना है, अगली step में साउधानी रखना है, कि del L का whole cube निगलेक करना है, क्योंकि small quantity, एक बात जरूर इस बात में ध्यान रहना है, कि del L का square, del L का cube, यहाँ बड़ी power ही आपको निगलेक करना है यदि simple, अकिला del L होता है, तो उसको आप निगलेक नहीं कर सकते हैं, तो यह मैंने निगलेक करते हुए equation बनाई, फिर मैंने increase volume के लिए, जो है, बड़े वे volume में से, छोटे वे, यहने, जो final volume था, उसमें से initial volume को minus कर दे, तो यह मैं को term मिल गई, instance, यहाँ पर आप देख र अब volume expansion, coefficient of volume expansion होगा strength, गामा equal to del V upon V del T, अब यहाँ फिर से थोड़ा सोचने की बात आती है, यह सोचने की बात हैं, हमारे brand में रहना चाहिए, हम करते रहते हैं, तो कहीं न कहीं हमारे brand से slack होती जाती है, फिर आपको रिमाइंड करा दूं कि del V की value अभी हमने निकाली है, equation first है, जो हमारा initial value में, दोनों value में इसमें put कर देते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे put value of del V and V, दोनों की value put कर दे, तो देखें मैं value put करूँगा, तो आप देखेंगे gamma equal to del V की value मेरे पास जो है पीछे दिख रहे हैं, 3L square del L, देखें यहाँ पर यह value, 3L square del L, तो वो value put कर देते हैं, यहाँ पर 3L square del L, V की value LQ में, जो equation first है, वो आपको पता है, del T मैंने यहाँ as it is रख दिया, देखें यहाँ L की term 2 है, 2L है और नीचे 3 है, तो 2 term हमारी cancel हो जाएंगी, तो मेरे पास बसता है, 3 into delta L upon L delta T, अब स्टेंट्स यह तो बात आपको पता ही है, कि यह मैंन L upon L delta T, अब तक तो आपके brand में यह बात बैठ चुके होगी, क्योंकि हम इसको कई बार बोल चुके, कई बार कर चुके, इस value को मैं आप पूट कर दूँगा, तो मेरे पास क्या जाएगा, gamma equal to 3 alpha, इससे हमें यह बात समझ जायाती है, कि जो coefficient of volume expansion होता है, वो 3 times होता है, coefficient of linear expansion So strengths, I think, सारी step by step derivation को कर दिया गया है, आपको समझ में आई गया होगा, एक दो बार, जितनी बार में जब तक आपको ऐसा confidence फिल नहीं होता, कि आप इसको भी ना देखे कर सकता हूँ, तब तक इसको repeat किजी, इसका phenomenon, देखी हम भी हमने यह स्टेंड लाइब में जब थे, त लगेगा कि में आपको derivation करने हम काफी time लग रहा है, लेकिन जैसे से आपकी practice बढ़ती जाएगी, और आप बहुत बहुत बहुता परिके से करेंगे, तो इसके साथ भी होई कीजीगा, दो बार, तीन बार, चार बार, जब तक satisfy नहीं होते हैं, तब तक उसके revise कीजीगा, जो है, alpha और beta में relation, वो था हमारा beta equal to 2 alpha, यह relation था, relation between coefficient of linear expansion और coefficient of superficial expansion, इन दोने को बीच में यह derivation हमने निकाला था instance, और इस से हम देखते हैं, कि alpha का coefficient 2 है, मैं alpha की individual independent value निकालना चाहता हूं, तो मुझे mathematical algebra को use करना पड़ेगा, यहाँ पर तो आप देख रहे हैं, कि मुझे इ एले को 2 से divide नहीं कर सकता, दोनों sets को मुझे 2 से divide करना होगा, तो मुझे यहाँ पर यह जब मैं 2 से divide करूँगा, तो beta upon 2 equal to 2 alpha upon 2, यहाँ 2 से 2 cancel हो जाएगा, तो मुझे alpha की value मिल रहे है, strengths, beta upon 2, मैं इसको equation first दे रहा हूं, अब strengths अगली बात हम करते हैं, कि relation between coefficient of linear expansion and coefficient of volume expansion, इन दोनों के बीच में भी हमने direction निकाला था, मैं इसको दूसरी और निकाला हूं, strengths, वो देखिया, वो हमने निकाला था, gamma equal to 3 alpha, अब देखिया, alpha के मुझे independent value चाहिए, तो जैसे मैंने 2 की, 2 से divide कर था, यहाँ मुझे 3 से divide करना होगा, तो मैं gamma को भी 3 से divide करता हूं, और 3 alpha upon 3, इसको divide करता हूं, 3 से 3, cancel होगा, strengths, मुझे gamma की value मिल जाएगी, alpha की value gamma upon 3 मिल जाती है, यह equation 2 होती है, अब मैं equation 1 और 2 को compare करूं, तो मेरे पास alpha की 2-2 value है, तो मैं यहाँ लिख दूँगा, compare equation 1 and 2, इसको 2 करता हूं, तो alpha की value मुझे पहले मिली थी, beta upon 2, और बात में मिली, alpha की value gamma upon 3, numerator में आप जानते हैं, alpha की पहले में कुछ नहीं, तो मैं क्या ले सकता हूं, 1 ले सकता हूं, आप मुझे ratio दिखने लगा, strengths, तो alpha ratio beta ratio gamma equal to 1 is to 2 is to 3, तो alpha is to beta is to gamma equal to 1 is to 2 is to 3, strengths, यही हमारा वो derivation है, इन तीनों के बीच में जो होता है, तो यह strengths आपका समय में आ गया, alpha, beta, gamma का जो ratio होता है, 1 is to 2 is to 3 के equal होता है, बहुत ही simple step, यह 1 mark में पूछा है सकता है, यदि इसको जाता हमारा समय में पूछा, फिर याद दिला जूँ, तो पिशे प्रिविएस दोनों direction, इसमें combine कीजिएगा, तब यह answer final हो जागा, यदि आपको अच्छा लगा है, तो इसमें ही होता है, लेकिन हम लोग फिर भी देखते हैं, कि एक sound सा बनता है train में चलता है, जो train चलती है, तो ठक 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 ठक, ऐसा sound बनता है, वो ठक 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 क्या है, एक्चली railway का track होता है, जो rails होती है, उनके बीच में एक छोटा सा gap होता है, जिनको fish plate से combine किया जाता है, जब उस wheel उस gap पर आता है, तो ठक ठक sound बनता है, वो gap क्यों छोड़ी, हमारे मन में क्वेशन आता है कि ठक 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 आ रहा है, क्यों हो रहा है, पूस्ते हैं तो कोई बता था है, लेकिन छोड़ी क्यों gap, वो आज हम समझने वाले हैं, देखें स्ट्रेंट्स, यहाँ रेलवे ट्रेक होता है, तो रेलवे ट्रेक के अंदर थोड़ी सी gap को छोड़ना ज़रूरी होता है, इसको fish plate से combine करते हैं, क्योंकि summer days में क्या होता है, ऐसे countries जहाँ पर temperature ज्यादा होता है, वहाँ पर इसमें temperature बढ़ेगा, हीटी से मिलेगी, तो इसमें क्या होगा, linear expansion होगा से ये ट्रेक जो होगे, जितना भी linear expansion होगा, उसके कारण क्या होगा, ये थोड़े से अपने length को बढ़ा कर एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, और कोई accident की possibility नहीं होगी, track as it is होगा, लेकिन यदि हम शुरू से track को जोड़ देते strengths और linear expansion होता है, यहाँ पर hit बढ़ती, य इसलिए इसके बीच में gap छोड़ दिया जाता है, यह बात यहाँ सब मैंने पूरी आपके लिए लिख दिये, आपको समझ में आ जाएगा, वो बाकी मैंने आपको explain कर ही दिया, स्ट्रिंट्स हम दूसरा application कर देखते हैं, वो आपने देखा होगा कि अब जब रास्ते से गुजरते हैं, तो telephone के wires जो होते थे, आजकल तो क्या है, cell phone का age है, लेकिन telephone के wires जो लगे होते हैं, तो उसके poles पे थोड़से hang करते में लगाया जाते हैं, वो सीधे straight कस के ने लगा जाते हैं, उनको थोड़ा सा hanging way में लगाया जाता है, तो question यह आता है, कि हम सोचते हैं, इसको एसा क्यों कर दिया, यह तो और तूट जाएगा, या कुछ और accident हो सकता है, लेकिन असल में क्या होता है, मैं आपको बता दूँ कि summer days की बात को छोड़के, हम winter days में आ जाते है, तो उस करण क्या होता है, कि temperature जो होता है, metal का वो गिरने लगता है, क्योंकि heat उससे absorb कर ली जाती है, जब उसका temperature गिरेगा, तो उसमें stress आएगा, तो stressed होने लगेगी, stressed होगी, तो metal जो hanging लगाई है, वो stressed होगी, तो खिच जाएगी, तो क्या होगा, वो wire stretch होकर stretch parallel हो जाएग होता है, उसको बचाने के लिए ही, उसको थोड़ा hanging लगा जाता है, यह हमारा दूसरा है, देखी, मैंने diagram में भी आपको बना के बता है, और जब वो क्या होता है, जब ठंड पड़ती है, यह snowfall होता है, temperature decrease होता है, तो वो ऐसे straight हो जाते है, hanging से क्या होते है, straight हो जाते है, तो कम से कम प्रोटेक्टिव रहेगा, और जो है, communication properly, regular होता रहेगा, तो स्टेंट सी बात मैंने यहां लिख के बता दिये आपको, आप पढ़के उसको देख सकते हैं, इसली, third important है, जो mostly बहुत से स्टेंट नहीं जानते है, हमारे rural स्टेंट से, या rural zone से जो स्टेंट से हम स्टेंट क्या किया जाता है, दिखे पहले लकडी का एक धांचा बनाया जाता है, जो वील होता है, फिर उसी की equal diameter का और उसी की equal circum का एक iron ring बनाया जाता है, जैसे मैं नहीं बता है, आप देखें, स्टेंट से यहां पर iron ring बना हुआ है, यह iron ring, अब इसको मैं इस पर चढ़ देते हैं, जला देते हैं, जलाने से उसका temperature बढ़ने लगता है, बढ़ने से उसमें linear expansion होता है, उसका जो है, थोड़ा सा length बढ़ने लगता है, जब बढ़ने लगता है, ति इस वील पर रखकर से ठोक दे जाता है, और फिर उसे ठंडा कर दे जाता है, तो फिर से उसमें क् को पकड़ लेती है, यही बात मैं ने हैं आपको लिख के बता ही है, लेकिन समझाई में यह देटेल में I think यह तीनों आपको एप्लिकेशन अच्छे से समझ में आगा होगा है So बिना देरी के शुरू करते हैं अब देखें स्ट्रेंट में आपको इसके बारे बता दूं किछ जो है वाहर हर जो होता है हम देखते हैं कि water के अंतर करते हैं पानी बूरतन में लेकिन वेपर वूपर फृए हो यहनिन इसका मतलब यह होता है कि जब हम वाथर को गर्म करते है अधन्र उसको temperature बढ़ाते हैं तो उसकी जो है फ्रेस्ट चेजर वेपर स्टेट में आ रहा है तो वहां पर क्या हो रहा है वाल्यूम बढ़ रहा है और जैसे से वाल्यूम बढ़ रहा है according to theory उसकी density क्या होगी decrease होगी देखे इस यहां पर यह बात लिखी हुई है कि when water is सब्सक्राइब करें तो हम जैसे सब्सक्राइब करते हैं तो क्या होता है क्योंकि आई सब्सक्राइब तो वहां पर देंसिटी इंक्रीज तो फोड़ा सा यहां पर ध्यान देना थोड़ा सा कॉंसेंटर कीजिए अपने आपको देखिए यहां मैं एक ग्राप बनाया है इस ग्राप में एक सक्षाम टेंपरेचर लिया डिग्री सेंटिग्रेट में और य एक्सिस पर मेरे यहां लिए आप देख रहा है इसके अंदर ने वन टू थ्री फॉर से लेके प्रेंट 37 ने रूम टेंपरेचर की बात की हुई है फॉर को मैंने थोड़ा सा रेट हाइलाइट किया हुआ है स्ट्रेंग्स क्योंकि यहीं पर कहीं न कहीं वो कंडिशन हमें समझाना है जो उस से मिनिमाइज हो जाता है इसका मतलब डिक्री understand तो यहां पर volume decrease हो रहा है, तो density फिर क्या होगी, increase होगी strength, तो when water is heated up to 0 to 4 degree, देखिए हीट कर रहा है, 0 to 4 degree centigrade, so volume decreases and density increases, obviously सही है, लेकिन when water is cooled at the room temperature, देखिए उसको करते हैं, when water is cooled at room temperature, then up to 4 degree centigrade, तो decreases, उसका volume degrees होगा, कैसे, देखिए, ग्राफ में देखिया, अब यहां भी मैं 37 degree पर हूँ, महां से हम इसको cool करते हुए, नीचे लाओंगा कहां तक 4 degree तक, तो मुझे कर वो इस direction में मिल रहा है, वो भी downward हो रहा है, तो जब हम देख रहा है, कि room temperature से cool कर रहा है, तो volume decrease हो रहा है, और इतार, हम उसको क्या कर रहा है, तो इसको heat provided कर रहा है, उसे heat कर रहा है, तो भी volume decrease हो रहा है, तो बहून तर schooling में भी और heating में भी, दोन तर वो volume को decrease कर रहा है, तो यहां पर यह चीज अपने को देखने को मिल रही है, कि इसका Landesregierung behavior है, EC को anomalous expansion of water कहा जाता है अब स्टेंच इसमें application भी है कि हम इसको कहां देखते हैं इस चीज को कहां हमने देखा कि इस भी anomalous behavior करता है तो हम देखते हैं डियर कि जो हमारे country के या फिर दूसरे countries के जो एसे इलाके हैं जहां पे continuous snowfall होता रहता है snowfall के दोरान के आता है temperature गिर जाता है temperature गिरने कारण के आता है जो ponds होते हैं लेक्स होते हैं उनकी surface जो होती है water से convert हो जाती है ice में जम जाती है तो एक brain में सहाज बात आती है कि अंदर जो मेरे क्रियेचर थे जैसा fishes हैं, crabs हैं दूसरी चीज हैं तो मैं आपको बता दू कि वह जब जीरो डिग्री सेंटिया तो क्या condition होती है उसी को आप यहां पर समझने वाले हैं देखिए यहां पर question वही form में दिया हुआ है आप पढ़ सकते हैं अब मैं आपको इसके answer के और ले चलता है when temperature of water increases up 0 to 4 degree centigrade it contracts अभी हमने पढ़ा कि volume उसका decrease होता है और density increase होती ही 0-4 तक जब हम उसको गर्म करते हैं तो तो यहां पर वह क्या हो रहा है water contract हो रहा है contract हो रहा है तो density बन रही है the temperature goes to more to fall वह expands यहां चार डिग्री से आगे का temperature बलाते है चार तक तो वह क्या हो रहा है contract हो रहा है 4 degrees से आगे जाड़ा तो वह फिर क्या होता है वह contract नहीं होता उसमें expansion होता है वह expand होता है बिल्कुल such fact है so at 4 degree centigrade the water जो उसका 4 degree centigrade पर जो होता है जिसे graph में आपने देखा देखिए प्रीवेस में यह आपर graph पर तो 4 degree centigrade पर उसकी जो density होती वह क्या होती है maximum होती उसमेंज की density सबसे ज़्यादा होती इस तो density ज़्यादा होती दस ज्यू टू लेस्ट अब 0 degree centigrade अपर सर्केस आप फ्रीज पॉइंट सिस आइस इस फॉर्म आंदेयर देखिए जब 0 degree centigrade पर क्या होता है उस pond या leg के ओपर ice formation हो जाता है क्योंकि freezing point उसे मिल गया है मौह ice formation मिल जाता है अब आप जानता है ice is a bed conductor of that hit जो बाहर से hit ले रही है water से उसके लिए bed conductor का surface बन जाता है तो यह अंदर के water की hit है वो atmosphere तक नहीं पहुँच पाती तो अंदर जो है water अपने temperature को freezing point तक नहीं लापाता और नीचे पानी बना रहता है जबकि अपर surface जो है ice में convert हो चुकी है तो नीचे जो पानी बना हुआ है वही marine creature जैसे या fish वगरे बताई गई है वो वहाँ अंदर safe रहती है और अपने आपको survive कर लेती है तो strengths इस परकार से aquatic creatures जो हते हैं अपने आपको वह अंदर safe रख लेते हैं इसके अलवाब यह strengths हम यहाँ देख सकते हैं कि cold countries में क्या होता है water pipelines फट जाते हैं simple सी बात है आप समझ पाएंगे कि जब temperature normal था उसमें से पानी supply हो रहा था जैसे temperature गिरा तो density बढ़ी क्या है ठीक इसी प्रकार से एक और चीज़ देखते हैं कि बहुत ज़्यादा जब ठेंड पड़ती है कि इस बहुत ज़्यादा जब ठेंड पड़ती तो crops जो होती है crops destroy हो जाती है destroy कैसे होती है इसको हमारी language में generally कहा जाता है फसल का जल जाना ब्रेंड में पुश्चन आता है फसल जल गई है जलना एक बात है कि आग लगना वगरे जलना वरे जलने का मतलग है destroy से है तो destroy कैसे हो रही है क्योंकि crop के अंदर क्या होता है जिसे crop का करूट हो जागा और आइस का वाल्यूम जो होता है ज्यादा होता है क्योंकि इसकी देंसिटी ज्यादा यहां पर जो है देंसिटी बढ़ने कारण So since this topic के अदर हम सबसे पहले देखेंगे कि liquid को हम 0 degree centigrade पर study करेंगे, फिसका temperature बढ़ा कि उसके volume में क्या change होता, उसके density में क्या change होता, इससे देखेंगे. सबसे पहले आप diagram में देख पा रहे हैं कि 0 degree centigrade पर उसका volume में V लिया हुआ है, यहाँ पर हम पूरी रिदी language को देखें, let at 0 degree centigrade volume of liquid is V and density is D and gamma is a coefficient of volume expansion of substance, gamma एक हमारे पास coefficient है, हम यदि इस पर density के formula को apply करें, तो density के formula को हम देखते हैं कि density equal to mass upon volume, यह हमें मालू है, अब यहाँ पर तो हमने देखा है कि इसका mass तो M है और volume V है, तो as it is यह formula रहने वाला है, इसको equation first दे देते हैं, अब यदि हम इसी water के लिए, T degree centigrade temperature कर देते हैं, अभी 0 था, अब उसे हम T degree कर रहे हैं, T degree centigrade पर उसका mass तो M सेम रहने वाला है, लेकिन उसका volume है, वो बढ़ जाएगा क्योंकि हम उसका temperature थोड़ा सा change कर रहा है, volume बढ़कर V plus delta V हो जाएगा, और सेम density भी change होकर D dash हो जाएगी, तो यहाँ density हम देख रहा है, कि density क्या है, D dash हो रही है, तो फिर density का formula लगा है, density equal to mass upon volume, तो density को हम यहाँ D dash लिख देते हैं, mass को हम M लिख देते हैं, लेकिन हमने जैसे कहा है कि volume बढ़कर V plus delta V हो गया है, तो यह हमारा equation second आजाता है, दो equation हमें मिल जाती, students आई थी आपको बात clear होगी, पहले 0 degree centigrade पर हमने सबसे पहले equation को निकाला है, फिर हमने 2 degree centigrade पर निकाला है, दो equation मिल गई, अब हम equation 2 को equation 1 से divide कर देंगे, देखें, यह equation 2 ले रहा हो में, और उसक is equal M plus M upon V plus delta V, सब के पहुन में M upon V, अब students, यहां हम देखेंगे, कि D dash upon D हमने जैसा लिया है, ऊपर वाला हमारा fraction वैसे ही रहने वाला है, निच वाला, cross हो जाएगा, तो D dash upon D को लेंगे हम यह, तो D dash upon D equal to M upon V plus delta V वैसी ही रहने वाला है, और जो V उपर होकर M नीचे है जगा, यहां पर हम देखते हैं M से M हमारा cancel हो रहा है, हम D dash upon D को उसी प्रकार से लिखते हैं, और V upon V plus delta V, यह step हमने same वैसे लिखी जो बच गई है हमारे पास, जो उपर से M को cancel करने के बाद, अब यहां देखें, कि हम D dash की value निकालना चाहेंगे, तो D dash की value हो रहे हैं, हमारे पास D को हम उदर ले जाते हैं, तो VD upon V plus delta V, यह हमने यहां पर D dash की value निकाल ली, अब strengths हम सभी लोग जानते हैं, कि gamma की value जो होती है, gamma की value क्या होती है, gamma की value होती है, delta V upon V delta, यह अपर ने previous chapter से किया हुआ है, यह आप इसको कर नहीं पा रहे हैं, तो तो del V equal to gamma del T into V, यह हमने cross multiply कर दे, हमें del V की value मिल गई है, अब हम इस value को इसमें put कर देंगे, तो D dash is equal to VD upon V plus, del V की plus पर हम रख देंगे, gamma del T into V, अब strengths बहुत ही clear steps है हैं, कि D dash equal to VD तो वैसे ही रहा है, नीचे वाले है, जो denominator है, उसमें से V common आ रहा है, V common ले लेंगे आप, V common लेने के बाद आपके पास बचेगा, 1 plus gamma del T, यहां V से V को हम cancel कर देंगे, यह V से V cancel हो रहा है, so D dash is equal to D upon 1 plus gamma del T, यह हमारा step बचा है, अब इस bracket पर power हम देखते हैं 1 है, यदि मैं इसको denominator से numerator पर ship करता हूँ, तो यह power minus में convert हो जाएगी, so D dash equal to D into 1 plus gamma del T की power minus 1, अब यहां पर आप देख रहा हैं कि जो powers होती है, वो एदि implicit होती है, negative होती है, यह friction में होती है, तो वहां हम binomial को use करते हैं, तो binomial theorem को मैं apply करेंगे, तो binomial theorem की steps आप जानते हैं, कि 1 plus x to the power n equal to 1 plus nx plus n into n minus 1 upon factorial 2 and so on, इस तरह से आगे-आगे बढ़ता चला जाता, तो यह step जिदे हम apply करते हैं आपर, तो आप देखेंगे कि D dash is equal to D, bracket पे लें, और 1 plus nx, power n की place पे मारे पास minus 1 है, तो n की place पे हम minus 1 को use करेंगे, और उसको हम अंदर ले लेंगे 1 plus nx की वाल, दो time ही लेंगे, जिसमें जाए time लेने की कोई ज़रूत नहीं, तो 1 अपनी place पे az t's रहेगा, और n की place पे value minus 1 ले रहे हैं, और साथ में x, x हमारा को ने, gamma del t, तो उसको हम az t's लिख देंगे, next step में हम देखेंगे कि d' equal to d, और यह minus, जो है, plus n2 करके minus हो जाएगा, gamma del t, so strengths ही हमारा main derivation हो जाएगा, इसको हम पूरी तरीके से, यहाँ पर हम देख रहा हैं कि पूरा हमारा derivation इसको हम block में show कर देंगे, और यह पूरा हमारा exact derivation हो जाएगा, यह हमारा chapter का, यह इस point का derivation था dear, thermal stress, अब strengths मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे पास एक plate है, अब उस plate को हमने लिया है, उसकी length हमें capital L लिये हुए, मान लीजी capital L है, जैसे यहाँ पर mention किया हुआ है सारब, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि उस plate की capital L length है, area of class section A है, उसे हमने clamp पर कस दिया है, strengths clamp पर देखी, यहाँ पर कसी हुई है, clamp पर ऐसे कसा हुआ है कि वो बिल्कुल भी अपनी जगे से displaced ना हो, हटे नहीं, फिर हम इसको इसको इदे temperature दे रहा है, देखी, यहाँ पर मैं temperature दे रहा हूँ इसको, तो temperature देने से उस पर force apply होगा, क्योंकि उसके अंदर linear expansion होगा, linear expansion होगा, लेकिन clamp जो है, उसे हटने नहीं दे रहा है, इसलिए वो देखो, bend हो जाएगी, आप देख रहे हैं, आप बेंड हो रही है वो, क्योंकि वो bend इसलिए होई है, क्योंकि उसको आसपास हटने के लिए को space नहीं मिल रहा है, so strengths यहाँ हम देख रहा है, कि यहीं पर जब हमने heat दी है, तो उसमें stress भी produce हुआ है, उसमें strength भी produce हुआ है, उसे ही हम thermal stress और thermal strength कहेंगे, stress वो सारी बात हैं यहाँ पर mention कि हुए है, when a metal plate clamped at a both ends, देखी दोनों ends दिसको हमने clamp किया हुआ है, and heated it, और उसे हमने गर्म किया है, then the expansion produce in it, इसमें expansion produce होता है, it exerts some forces on the clamps, the stress and strength produce in it, जैसे वो force apply होता है, वो stress को और strength को produce कर देता है, लेकिन, सिंस यह जो हमारी stress और strength produce हुई है, वो temperature करण हुई है, इसलिए हम उसे हो कहने, it is known as thermal stress and thermal strength, so strength, अब यहाँ देखते हैं इसके description के बारे में, कि इस जो plate को मैंने जैसे आपको बाता है था, कि इसका initial length कितना L है, और इसका area cross section A है, area cross section का हम यह यह यूज नहीं करेंगे, लेकि एक general part है इसलिए हमने लिखा ऐसे, it clamped at both ends, इसे दोनों ends हमने clamp किया हुआ है, and hitting on the plate, the temperature of plate, increase temperature delta T, अब हम इसको heat कर रहे हैं, उसका temperature delta T हम increase कर रहे हैं, so इसकी length, इसकी length में increase होगी, और length increase होके small L increase हो जाएगी, तो capital L initial थी, अब उसमें small L और थोड़ा increase हो गया है, due to force F acts on the clamp, और इस पर force Q, जो क्यों होई है, क्योंकि इस पर force F जो है active कर रहा है, किस कारण, heat के कारण, so coefficient of linear expansion of wire strength, यहाँ पर जो coefficient of linear expansion जो wire का है, वो क्या होता है, आप जानते हैं, वो होता है alpha, और alpha की जो value होती है, L upon L del T, यह हमारे alpha की value strength, decade strength, यहाँ हम इस factor को यह जो मैंने formula लिया है, यह हमारे previous chapter का है, अब मैं इसको अपने हिसाब से इसको थोड़ा separate करूँगा, जैसे alpha equal to L upon L मैंने separate कर लिया, obviously 1 upon del T बच जाएगा, अब आप देख पा रहे हैं कि change in length क्या है, small L है, और initial length क्या है, capital L है, यह हमारा बन गया है strength, अब यह strength की value होगी, यहाँ आप देख रहे हैं कि मैंने इसको यहाँ लिया हुआ है, small L upon L, तो उसकी place मैं गया लिख सकता हूँ, उसको strength लिख सकता हूँ, so मैं यहाँ पर alpha equal to strength, strength into 1 upon del T, cross multiply करेंगे, तो alpha में strength is equal alpha into del T, so strength is strength का formula हमारे पास आया था, और यह strength कोन सी है, due to thermal हुआ है, क्योंकि हाँ पर हम temperature बढ़ाया था, तो इसको हम mention कर सकते हैं कि यह thermal है, thermal strength, जो strength थी वो thermal करण है, temperature करण है, इसलिए इसकी value आगई, alpha into delta T, अब strength यह जो है हमारा, यह हमारा जो निकाला हमने, यह हमारा strength निकला है, हमारा main question है, thermal stress का, तो thermal stress strain के बाद ही हम उसको निकाल पाएंगे, उसमें हमें इस thermal strain की जरुरत लगेगी, इसलिए हमने पहले thermal strain को निकाल लिया है, अब हम देखते है thermal stress को, अब आप जिससे strengths सभी जानते हैं, कि young's modulus of elasticity, जो होता है, वो material of the plate, y equal to stress upon strain, bracket में मैंने thermal लिख दिया है, आप देख रहे हैं, कि thermal मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि मैं बार बार आपसे एक बात कह रहा हूँ, कि हम लोग इसको गर्म कर रहे हैं, हम इसको hit कर रहे हैं, hit कर रहे हैं, तो thermal condition बनती है, इसलिए यह what thermal use हो रहा है, thermal stress upon thermal strain, अब y equal to, अब यहां मैं इसको thermal stress को लेता हूँ, देखिए आप ध्यान से, मैं इसको y को ले रहा हूँ, y equal to stress, मैं वेसे लिखता हूँ, और strain की value मैंने अभी आपके सामने निकाली है, तो वो strain क्या आई है हमारी, देखिए, जिससे strain की हमारी value है, alpha into delta, so alpha into delta, यदि हम y के upon 1 लेकर cross multiply करेंगे, तो हमें thermal stress, देखिए, cross multiply कर रहे हैं, y का cross multiplication होगा, y का alpha into delta t, thermal stress की value आगई, students हमको thermal stress ही चाहिए था, आपने देखा कि thermal stress की value चाहिए थी, और thermal strain की help से ही आई है, तो हम इसको formula के रूप में इस तरह से mention कर देंगे, यह हमारा thermal stress का formula हुआ, लेकिन strain हमने एक बात यहां भी की थी, कि जैसे हम उसको plate को hit कर रहे हैं, तो वो hit करने से उसकी length बढ़ रहे हैं, यह कुछ clamp पर कसा हुआ है, तो force act कर रहा है, force act के करने कारणी strain और stress दोनों produce हो रहे हैं, तो हम इस force की value भी निकाल लेते हैं, अब हम सब जानते हैं, कि यहां पर stress है, stress का formula आप सभी को पता है, कि thermal stress का formula जो होता है, वो होता है, force upon area, y alpha delta azts रख दिया, मैंने f upon, अब यह दिया हम इसके upon में 1 लेते हैं, और cross multiply करते हैं, तो f की 1 में cross multiply होती, f और a का into हो जाता है, y alpha delta में, जैसे हम लग इसको cross multiply करते हैं, f का 1 में cross multiplication f हो और a का हमारा सीधा multiplication हो जाएगा, y into alpha delta के साथ, so strengths हमने इस प्रकार से force की value भी determine कर ली, हमने stress भी देख लिया, strain भी देख लिया, और at last हमने force देख लिया, इस force की value हमको जो मिली, यह देखी, यहाँ पर आप सब देख पा रहा है, f equal to ay alpha delta, इस प्रकार से thermal stress, thermal strain, और force तीनों value हमने find कर लिया, अब कहीं इस से related numerical हम लोग आगे करेंगे, so guys हम लोग इसका पहला numerical यहाँ पर ले रहा है, पहला numerical देखें आप इस सब देख पा रहे है, on rising the temperature of glycerin through 30 degree centigrade, then what is the fractional changes will be observed in its density, when given its coefficient of the volume expansion of glycerin is 4.9 into 10 is to power minus 4, per degree centigrade distance, वो हमें value जो दी हुई हो, क्योंकि volume expansion को हम represent करते हैं gamma से, तो students, यहाँ हमें जो value दी हुई है, वो gamma की value दी हुई है, तो मैं यहाँ gamma की value पूट कर देता हूँ, gamma equal to 4.9 into 10 is to power minus 4 per degree centigrade, यह value हमें दी हुई, साथ में आप देख रहे हैं, कि इसमें हमको temperature की value भी दी, glycer through 30 degree centigrade, सो delta की value भी हमें दी हुई है, it is 30 degree centigrade, सो students, जो factors हमें दी हुए थे, यहाँ पर हमने gamma की value और delta की value को ले लिया है, अब हम formula की बढ़ेंगे, जो formula इसमें हमको utilize करना है, क्योंकि हमको यहाँ पर देखना है, कि density में हम change कितना देख पा रहे हैं, तो density के लिए हम देखेंगे, formula हमारा, d dash equal to d, 1 minus gamma delta, अब strengths यहाँ से मैंने formula लिया है, अब इसमें density में हमको, density के लिए हमको इसको use करना है, तो मैं यहाँ पर d को अंदर into करूँगा strengths, so d dash equal to d का मैंने into किया, तो d का 1 में किया, d minus d gamma delta, strength, इस factor को जो negative factor हैं, आपको दिख रहा है, यह वाला negative factor, मैं इसकी side को change करता हूँ, इसको right hand से left side में ले आता हूँ, तो left hand side में आते से, d gamma delta, जो minus में तो plus हो गया, is equal d, और d dash को हम उस तरफ ले जा रहा है, तो वो हो जाएगा minus में, तो d minus d dash, सिंस हमको क्या करना है, observe करना है density में change का, तो हम यहाँ से gamma delta को वे से रखेंगे, और जो d है, इसको सामने denominator में ले जाएंगे, यह जो factor आपको मैं दिखा रहा हूँ, यही हमारा density में observation है, density के change का observation है, कि इतना density change हुआ, वो हम इसको देख पाएंगे, हुआ है, तो delta की value में आप उट कर दूँगा, गामा के साथ, 4.9 into 10 is to power minus 4 into 30, यह d minus d dash upon d value है, अब यदि हम real numbers को साथ में ले लें, 4.9 into 30 into 10 is to power minus 4 is equal to d minus d dash upon d, अब यहाँ 4.9 को हम 30 से multiply करेंगे, simply, तो हम 4.9 को हम यहाँ 30 से multiply करते हैं, obviously, यह आप सब जानते हैं, 9, 3 is to 27, 2, 3, 4 is to 12 and 2, 14, that's 1741 after 1, 147 इसका multiplication आ रहा है, तो 147 into 10 is to power minus 4, per degree centigrade पे हमको यह density का हमारा answer मिल जाता है, स्टेंट्स, तो यहाँ पे इस प्रकार से हम लोग देख पाते हैं, कि यह हमारा answer factor है, जो density में चेंज हुआ, उसने हम से पूचा था कि फ्रेक्शनल चेंज कितना हुआ है, इसमें density में, तो यह हमारे पास density में चेंज हुआ, स्टेंट्स आई थिंग यह numerical आपको clear हो गया होगा, स्टेंट्स, अब हम लोग दूसरे numerical पे आ रहे हैं, यह दूसरा numerical वो thermal stress और thermal stress related strengths, तो देखें, यहाँ पर कहा गया है, आप wire of cross-sectional area, 2 mm square is heated up to temperature, 50 degree centigrade पे, 50 degree centigrade पर wire को मतलब, जो है, हिट किया गया है, find the change the tension of the wire, तो इसमें कितना change हुआ tension of the wire, मतलब हमें force calculate करना strengths, और यहाँ पर हमें दो value दी हुई है, यहाँ पर alpha की value भी दी हुई है, y की value भी alpha, आप जानते हैं, y आप जानते हैं, यह given values हम लिख लेते हैं, लेकिन आप temperature में देखें, temperature में variation आ रहे, 50 तक गर्म किया हुआ है, और फिर उसको 20 तक क्या है, ठंडा किया गया है, तो है temperature difference आ रहा है, delta T की value हम पहले देख लेंगे, तो मैं आप को बताता हूँ, कि यहाँ delta T की value हमें सीधी मिल जाएगी, क्योंकि हम 50 को पहले गर्म कर रहे हैं 50 तक, centigrade और young's modulus की value हमें दी हुई है, 2 into 10 is to power 11 newton per meter square, यह values हमें दी हुई हैं यहाँ पर, अब हमें force calculate करना, strengths हम सब जानतें कि force की value हमारी जो अभी आई थी, y a alpha delta T, हमने previous जो है अभी question किया है, उस ही में हमको force की value मिली, यदि हम sports की value में सारे जो values हैं आप उट करते हैं, तो देखिए आप strengths, y की value हमारे पास है 2 into 10 is to power 11, a की value हमें निकालना है, तो strengths यहाँ में आपको a के बारे में बताता हूँ, कि यहाँ हमें a जो दिया हुआ है, वो 2 mm square दिया है, लेकिन SI system में हमें इसको convert करना पड़ेगा meter में, तो 2 into 10 is to power minus 6 meter square में यह convert हो जाता है, यह value हमें और add हुई इसमें, तो यहाँ पे हम a की place में strengths रखते हैं, 2 into 10 is to power minus 6 into alpha, alpha हमारे पास है 1.1 into 10 is to power minus 5, और delta की value में आपको बताए है 30 degree centigrade है, strengths अब यहाँ पे हमने सारे values को put कर दिया, फार्मूले में, आपने देखा कि सारी values हमें put किये, अब strengths हम लोग क्या करने वाले हैं, real numbers को एक साथ ले लेंगे ताकि उसकी calculations easy हो जाएंगे, तो 2, 2, 1.1 and 30, यह strengths मैंने सब को साथ में ले लिए, और power terms को मैंने एक साथ ले ले लिए, 10 to the power minus 6 into 10 to the power minus 5, और 10 to the power 11 को मैंने पीछे लिख दिया हैंबे, strengths minus वाली power पहले mention कर दी, बाद में plus वाली mention कर दी, अब देखिए आप यहाँ पे, हम यदि multiply करते हैं, तो 2 to the 4, और 4 का 30 में करते हैं, तो 120 हो जाता है strengths, और उसको हम 1.1 से multiply कर लेंगे, यहाँ आप देख रहे हैं, कि माइनस वाली power add होती है, तो माइनस 11 हो रही है, और 10 to the power 11 हो है, अब यहाँ आप देख रहे हैं, कि वो 11 है, अब यहाँ power हम solve करते हैं, तो 120 को 1.1 से अपन multiply करेंगे, तो देखें strengths, 1.1 को हम 120 से multiply करते हैं यहाँ यहाँ पर, 00, 2102, 2102, and strengths 11, यहाँ आप देखें, 0, 2, 3, 1, decimal 1 के बाद है, 132, इस calculation की value आ रहे हैं, 132 into, और यहाँ पर 10 की power minus है, और उन दोनों में, लाज आप indices से दोनों power क्या होगी, प्लस होगी क्योंकि इनके basis सेम हैं और वो इंटू में दिये हों हैं strengths, तो यहाँ पर हमारे पास आ रहा है, F equal to 132 into 10 is to power 0, strengths आप जानते हैं, 10 is to power 0 की value 1 होती है, तो यहाँ पर F equal to 132 into 1, that's it, F equal to 132 newton, मतलब यहाँ पर जो इसने हमसे कहा था, कि इसमें find the change of tension of wire, तो tension of wire जो tension ने apply हुआ force के form में, वो 132 newton है, इस परकार से numerical यहाँ पर complete होता है, so start करते हैं बिना देरी के हमारा नया topic, thermal expansion of gases, strengths, जैसे मैं आपको बता दूँ, कि हमने metal के उपर भी देखा कि linear expansion वगरे होता है, superficial expansion होता है, volume expansion होता है, लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं gases की, तो gases में जो होता है, linear expansion बिल्कुल नहीं होता है, इसमें सिर्फ volume expansion और pressure expansion ही होता है, तो हम उन दो condition को देखने वाले हैं, जीने मैंने यहाँ पर mention किया हुआ है, कि when pressure is constant, कि हम जब pressure को constant रखेंगे, तो फिर हम volume को change करेंगे, temperature को change करने के साथ-साथ, मतलब एक factor में हम लोग क्या करने वाले हैं, pressure को constant रखने वाले हैं, और फिर temperature को change करके, volume change को study करने वाले हैं, और दूसरे point में हम लोग क्या करेंगे, volume को रखेंगे constant, और फिर temperature को change करके, उसके pressure को constant, pressure के अंदर study करेंगे कि pressure में क्या क्या change हुए इस परकार से हम देखते हैं gas में दो परकार के expansion होते हैं जो मैंने आपको बता है जिनको आज हमें study करना है वो हता है coefficient of volume expansion और coefficient of pressure expansion और students एक बात और खास में बता दूँ कि gases में जो expansions होते हैं जोनों जो expansion में बता है वो किसी metal या liquid की टूलना जो किसी solid या liquid की comparison में कहीं बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि इनके molecule एक दूसरे से काफी काफी distance पर होते हैं हम देखते हैं इसके definition सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह definition में यहाँ पर दी हुई है कि at constant pressure तो change in unit volume हम unit volume को ले लेते हैं देखिए जैसे मैं आपको बताता हूँ कि मैंने unit volume ले लिया है हांसे unit volume ले है जिसमें मैंने pressure को constant रखा है अब pressure constant है अब मैं इसके temperature को बढ़ाऊँगा तो temperature को मैं ज़िए बढ़ाता हूँ एक degree centigrade एक degree centigrade पढ़ाने से इस volume में जो change आएगा वो ही हमारा जो होगा coefficient of volume expansion होगा तो यह ध्यान देना है कि volume जो volume expansion है वो किस तरीके से बना तो वो तब बना जब हमने pressure वो constant लिया और temperature एक degree बढ़ा है वो ही definition यहाँ पर लिखिए हुई है वो देखें आप यहाँ पर at constant pressure the change in unit volume unit volume में change constant pressure पर in any case if temperature is increased by 1 degree centigrade यदि हम एक टेंपरेचर को एक degree centigrade बढ़ा रहा है तो उसके volume में जो change हो रहा है उसी को हम coefficient of volume expansion बोलते हैं और हम इसको एक constant alpha से रिप्रेजेंट करते हैं तो यहाँ हम देख रहा है कि ideal gas equation से हम इसको study करते हैं तो देखें यहाँ आपने देखा कि मेरा ideal gas equation लिखा हुआ है और आप सभी जानते है ideal gas equation जो होता है वो होता है PV equal to nRT मैं इसको equation first देता हूँ अब students बात फिर हम इस definition को concentrate करें कि हमें यहाँ पर pressure को constant रखना है और constant रखकर temperature को एक डिगरी बढ़ाना है तो at constant pressure देखें यहाँ पर मैंने कहा है कि at constant pressure when temperature is change del T हमने temperature को change करके del T किया है so volume change कितना हो जाएगा del V हो जाएगा obviously तो यहाँ पर एदि हम gas equation को लगाते हैं तो P तो वैसे ही क्योंकि वो constant है V में change हुआ है del V तो case equation में del V हो जाएगा N अपने place पे है R gas constant है लेकिन temperature में हमने change किया del T यह हमारा होगा equation 2 अब यहाँ equation 2 को equation 1 से divide कर देदे देखें मैं यहाँ mention कर रहा हूँ equation 2 is divided by equation 1 गलती से हम इदी 1 को भी divide कर देते हैं 2 से तो भी हमारे answer फर्क नी पड़ेगा हमें एक सिब gamma की और alpha की जो definitions और beta की definitions मालू होगी तो हम उसको easily कर लेंगे तो strength से हमें divide करता हूँ P del V upon PV left hand से left hand divide हो रही है और right hand से right hand N R del T upon N R T strengths आप यहां देख रहे हैं कि यहां हम cancel कर पा रहे हैं P से P को N से N को R को R से तो यहां हमने जब cancel किया तो हमारे पास बच रहा है del V upon V is equal to del T upon T so strengths यहां हमने यह step ले ली यदि मैं इस del T को यह जो del T है इसकी place change करके सामने वाले के denominator में ले आता हूँ तो देखिए क्या condition बनती है वो देखें आप del V upon V del T नीचे आगा है सामने होगा है 1 upon T अब strengths हम सभी लोग जानते हैं कि del V upon V del T की value जो होती है वो गामा होती है लेकिन हम यह alpha कह रहा है हम इसको alpha लिख देंगे strengths so alpha equal to 1 upon T यहां हमको एक condition मिल गई strengths और वो condition यह मिली strengths कि यह जो alpha है वो depend कर रहा है temperature पे और उसके inversely proportionate है तो आप यहां देख रहा है 1 upon T so यहां मैंने language में detail में दिया हुआ है strengths वो देखें आप कि coefficient of volume expansion of an ideal gas depends on its temperature यह देखें यहां temperature पर depend कर रहा है क्योंकि हमारे question में यहां पर हमारा जो derivation इसमें temperature इसके inversely proportionate हो रहा है तो हम 8 to 73 या 0 degree centigrade temperature पर इसकी value देखें तो 1 upon 273 होगी यहां पर हम देखें यहां मैं आपको बता जिता हूँ और clear करके कि यह जो value होगी यह alpha equal to 1 upon 273 पर kelvin होगी लेकिन इसको हम calculation value में ले ले तो alpha की value हमें मिलेगी 3.7 into 10 rest to power minus 3 पर kelvin so strengths यह हमने निकाल लिया हमारे उस coefficient of volume expansion को जो gases में होता है इसी प्रकार strengths हम देखते है कि coefficient of pressure expansion अब coefficient of pressure expansion में conditions वही same रहने वाली है लेकिन यहां हमें देखना है कि हम लोग इस बार जो unit volume लेंगे unit volume की बात नहीं होगी यहां पर हम unit pressure लेंगे और volume को रख देंगे constant तो यहां मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए मैंने यह जैसे box बनाया और यहां पर हमने pressure को unit रखा है unit pressure और मैं change कर रहा हूँ temperature को एक degree centigrade पर तो definitely इसमें हम volume को constant रखें तो volume को constant रखने वाले हैं तो volume constant है तो volume तो change होने से रहा लेकिन one degree temperature हम बढ़ा देते हैं तो pressure जो हो जाएगा वो expand होगा pressure बढ़ेगा तो उसके अंदर change होगा फिर हम यहाँ पर देखते हैं उस definition को जो हमें बताई गई है तो definition में हम देखें at constant volume देखिए यहाँ लिखा है मैंने constant volume यहाँ पर at constant volume the change in unit pressure यह unit pressure of any case when its temperature is changed one degree centigrade temperature को हम change करेंगे one degree centigrade तो उस समय जो coefficient of pressure है coefficient of pressure expansion हमें मिलेगा किसका pressure में change का जितना change होगा pressure में हम volume को constant रख रहा है और temperature बढ़ा रहा है तो pressure में तो change obviously होना है तो वो जो change हो रहा है वो ही हमारा coefficient of pressure expansion होगा उसको भी हम ideal gas equation से निकाल देते हैं strength देखिए यहाँ पर लिखा है we know ideal gas equation देखिए यहाँ पर मैंने sentence डाल दिया है उसमें ideal gas equation की value लिखें तो PV equal to nRT जैसे मैंने previous volume में लिखा है यह हमारा equation first हो जाएगा अब strength जो यह second sentence इसको थोड़ा सद्यान से concentrate कर ले वो यह है कि at constant volume temperature of any gas change by delta at constant volume हम volume को constant रखके उसके temperature में delta change करेंगे तो pressure में ही change होना है तो pressure में change कितना होगा del P होगा तो हम यह दिया gas equation पे इसको apply करें तो आप देख रहे हैं कि pressure में change हुआ del P V अपनी जगे पे है nR अपना constant यह दोनों लेकिन temperature हमने change किया था 1 degree तो हम यहाँ delta T से इसको mention कर देंगे यह हमारा equation हो गया 2 अब हम equation 2 को divide कर देंगे equation 1 से तो यहाँ divide करेंगे तो del P V upon P V left hand side को left hand side से divide करना है strength और nR del T upon nR T I think यह step तो आपको clear होई गई होगी कि यहाँ क्या किया गए अब strength है आप देख रहा है आपकी इस बार जहाँ cancel होने की बार ही हा रही वो volume cancel हो रहा है nR तो constant है obviously cancel हो जाएंगे हमारे पास अब जो बच रहा है वो क्या बच रहा है वो देखेंगे आप वो बच रहा है del P upon P is equal to del T upon T strengths अब इस जो del T की value है यह del T की value मैं यह डिनोमेंटर में ले आता हूँ side change करके तो मेरे पास क्या बचेगा वो आप देखें del P upon P del T is equal to 1 upon T same way factor बचा जो मैंने पिछली बार आपको बताया था अब यहाँ देखें हम सब जानते हैं कि del P upon P del T यह beta है इसको हम constant beta से represent कर रहा है तो यहाँ हम value को रख देते हैं दी तो यहाँ हम value रख देंगे और यह 1 upon T हो रहा है तो हमको यह बात clear होई गई है कि 1 upon T हो रहा है याने ठीक यह वैसा भीयो कर रहा है जैसे alpha भीयो कर रहा था तो alpha और beta same भीयो करते हैं और यह भी जो होता है यह temperature के inversely proportionate होता है और सी चीज़ को हम mention कर रहे है कि coefficient of pressure expansion of an ideal gas also depend on its temperature भी आपको clear हो गया हो गया सो strength बिना देरी के चलूक चालूक करते है specific heat strength हम लोग देखते हैं कि कई बार heat heat तो एसा है कि मतलब कोई object किसी दूसरे object को delay कर रहा है या दूसरे से वो gain कर रहा है तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ हमेशा high temperature से low temperature की और transfer होती है क्योंकि हम देखते हैं तवे पर जब रोटी से की जाती है तो तवे के ऊपर temperature ज़्यादा होता है और रोटी पर नहीं होता है तो तवे से रोटी पर transfer होता है जिससे रोटी पकती है ठीक वोई condition यहाँ हो रही है कि rate से यह कहां जा रहा है दूसरे वाले पर transfer हो रहा है So when two bodies are different temperature जब two bodies different temperature की हो are combined with each other are placed in contact दो bodies जिनके temperature different हो या तो एक दूसरे contact में हो या एक दूसरे के साथ रखी गई हो then heat lost of the body at higher temperature and heat is gained by body of the lower temperature तो lost कहां से होगा जहां से higher temperature है वहां से heat lost होगा और जाएगा किस पर जिस पर low temperature है और यह तब तक होगा जब तक का दोनों का temperature approximate equal नहीं हो जाता है So it was found यह देखा गया है कि यह जो heat transfer हो रही है एक body transfer कर रही है और एक उसे gain कर रही है तो heat lost or gain by body is directly proportional to mass of object यदि mass बड़ा है तो ज़्यादा heat की जरूत होगी यह भी बात सही है और mass छोटा है छोटा object है तो heat की बहुत कम जरूत होगी तो यह हम देख रहे है कि यह जो heat यहां लिखा है कि directly proportional to mass of the body तो हम इसको del q is directly proportional to mass mass हम embrace represent करते हैं यह हमारी equation first हो जाएगी अब दूसरी बात जो होती कि किस बात पर depend कर रहा है तो heat lost or gain by body is directly proportional to change देखिए यहां पर उसने clear कहा heat lost or gain by the body is directly proportional to change of the temperature temperature change के proportionate होती उस पर depend करती है तो हम यहां देख लेते हैं कि del q is directly proportional to delta t temperature change के ओपर depend करती है यह हमारा equation 2 हो गया अब strengths यह दो factors पर depend करता है एक तो होगा है mass जैसे मैंने आपको बता है कि जो heat transfer हो रही है एक दे रहा है दूसरा ले रहा है दोनों body के temperature में difference है और वो depend करती है mass पर mass के proportionate होती है और temperature के proportionate होती है तो temperature change जो हो रहा है उसके proportionate है यह दो equation हमें मिल जाती है अब हम इनको एक और दो को combine करेंगे अब इन दो और एक हम इस equation को मिलाएंगे एक और दो को तो आप देख रहा है कि मैं equation को मिलाता हूँ so del q is proportional to m del t अब हम लोगों नहीं सब पढ़ा हुआ है कि जब भी proportional का sign हम लोग अटाते है सहुलियत के लिए s ले रहा हूँ क्योंकि s is specific spelling के starting से पता लगता है इसलिए हम यहाँ ले रहा है del q equal to s m del t so यह s जो है यहाँ पर यह specific hit है देखें यहाँ पर mention भी क्या हो है कि s is a constant of proportionate and it is called specific hit of a body उसे हम specific hit कहते हैं हम इसकी value निकालना चाहेंगे obviously s की value निकालेंगे तो del q upon m del t यह हमारे पास इसका numeric value आगा है जो इसका derivation point है अब यहाँ एदि हम इसको थोड़ा study करें और हम यह देखें कि m हम unit mass ले ले लेते हैं unit mass से कोई और del t 1 degree centigrade ले ले लेते है तो आप देखें यह दोनो value यह दो इस formula में पूट करता हूँ तो s equal to del q m के place में ने 1 रखा del t के भी 1 रखा तो s equal to del q यह हमारे पास एक point आगे s equal to del q s equal to del q मतलब del q क्या है वो energy जो transfer हुई है एक ने दी है एक ने ली है तो transfer hit की value specific hit के बराबर तब होगी जब unit mass के किसी object का temperature एक degree centigrade बढ़ाने पर वो हमें del q की value किस के बराबर कर देगा s के बराबर कर देगा यहाँ पर उसको words में language में specific hit के बारे हम दिया है कि specific hit of a body is a amount of hit वो specific hit जो होती हूँ amount of hit के बराबर होती है required to raise the temperature of unit mass 1 degree centigrade 1 degree centigrade करने के लिए जितनी हम required energy होती है वो ही उसकी specific hit होती है और इसकी unit को हम देखे तो देखिए उसके formula के according उपर del q है तो del q की value से हम लोग क्या निकाल लेते हैं देखिए यहाँ पर del q है तो del q का जो unit है वो j joule से लिया गया mass के लिए kg लिया गया और temperature के लिए Kelvin लिया गया तो यह इसका unit हो जाएगा अब इदे हम इसके dimension formula की बात करें तो देखिए s equal to del q upon m del t q इसके लिए हमको dimension formula देखना होगा q एक hit है hit का dimension formula हमें पता है m l1 l2 t-2 जबकि mass का kg तो वो kg भी कितना होगा kg किसमे measure होगा वो हमको पता है तो kg के लिए हम क्या लेंगे mass है m लेंगे और del t वो Kelvin है तो हम k लेंगे इसमें है अब इसको separately हमें solve करते हैं तो m upon m l की power 2 t की power minus 2 और k नीचे से हम उपर ले जाएगे तो वो inverse हो जाएगे की power minus 1 हो जाएगा यहां हम देख रहे हैं इसकी power 1 है यहां भी 1 है तो power 1 minus 1 हो जाएगे that is 0 m 0 l 2 t minus 2 k minus 1 यह इसका dimension formula होगा है इस परकार से इसको एक definition point है लेकिन हमने definition के साथ साथ उसकी सब conditions उसका mathematical formula उसका SI unit और dimension formula पूरी तरह से यहां पर explain कर दिया है इस परकार यह अच्छा point समारा complete होता है so instance अब इसके लिए हमें एक numerical करना है तो देखिए यहां आप देख रहे हैं कि what amount of heat is required कितनी heat required होगी to hit the temperature of 500 gram water हमें 500 gram water दिया है उसकी heat को raise करने के लिए हमें कितनी heat के जरूत होगी जिसका temperature हमें 10 degrees से 60 degrees तक increase करना है तो हमें 2 temperature दिये हैं यहां पर तो हम given point को लेते हैं और given point पेले देख लेते हैं कि हमें given में क्या दिया है देखिए strengths यहां पर given में 500 gram water mass दिया हुआ है so यहां M equal to 500 gram ले लेते हैं उसके बाद first temperature दिया है 10 degree centigrade T1 equal to 10 degree centigrade है दूसरा temperature 60 degree centigrade है तो इस प्रकार से हमको temperature difference मिल जाएगा T2 minus T1 60 minus 10 that is delta T तो दोनों temperature का difference हम बात कर रहे हैं वो delta T हो जाएगा delta T की value हो जाएगी 50 degree तो इस प्रकार से हमें यह temperature मिल गया अब हमें यहां देखना है कि इसमें specific rate की बात कर रहे है तो water के लिए specific rate की value होती है 1 calorie per gram degree centigrade यह हम इसको standard रूप में ले लेंगे यह आपको factor याद रखना है इसका factor बागे सब question में हमको given है तो student subscribe बात है कि हमको सब given जो दिया है अब इसके बाद हम लोग इसको solve करेंगे तो formula हम देखते है कि del q equal to m s del t यह हमारा formula है हमें निकालना है इसमें से कितना temperature raise हुआ temperature भी value दिये m b d दिया है s d दिया है del q की value हमें find करना है तो del q is equal m की value हम रख देते हैं 500 s की value जैसे मैंने आपको बताई 1 calorie और del t की value हमारे पास 50 इदे हम इसको into करते है so del q equal to 55025 1000 calories यह हमारा answer होगा strength तो यहां आपने देखा कि कितना simple एक बहुत ही simple calculation था जिससे हम हमारा answer निकाल पाए और देखें आपको समझ में आगा होगा कि इस तरीके से हमको given जो है left hand side में देना है और बाखी फर्मूले को यूज करके हमने simple cycle numerical कर लिया है अब strength subs पे देखते हैं कि जो बाते और इस तक है relate करती है वो एक important बात यहां पर मैंने word language में लिखी हुई है मतलब देखें it takes longer time for hitting and cooling इसलिए पानी गर्म होने में भी ज़्यादा समय लेता है और ठंडा होने में भी ज़्यादा समय लेता है अब वो क्या होता है कि जो पानी होता है उसको हिट करना है तो वो हमसे ज़्यादा हिट लेगा ज़्यादा हिट लेके absorb करके उसे अपने आपको गर्म करेगा और जब वो ठंडा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा energy को evolve भी करेगा तो जब गर्म करेगा तो ज़्यादा हिट हमसे absorb करेगा और जब हम उसे ठंडा करेगा तो ज़्यादा हिट को evolve करेगा सो इस पे से कुछ questions बन जाते हैं जो हमें छोटे-छोटे points के रूप में हमें मिलते हैं देखिए इस पे question दिया हुआ है hot water bottle are used for fermentation purposes कि आपने देखागा कि किसी वेक्ति को एदी खेल sports के दोरान या किसी और activities के दोरान चोट लगती है जो एक sore form में नहीं होती है owing its high specific capacity water can store in it large amount of heat energy water की capacity जो specific heat capacity वो बहुत जादा होती है इसलिए वो क्या करता है अपने अंदर बहुत सारी energy को store कर लेता है और फिर क्या होता है this energy is transferred to the body of person to heal the injury उसमें फिर क्या होता है कि वो क्या करता है वो उस person की body पो वो transfer करता है धिरे धिरे जिससे injury को थोड़ी से recover करने में help हो जाती है तो इस प्रकार से पानी का use कर सकते है और इसको उस water bottle से patient तक transfer किया जा सकता है second question इसी प्रकार का काफी important है कई बार इसको पूछ लिया वे जाता है वो question देखिया आप क्या है कि farmers waters the field किसान खेत में पानी क्यों भर देते है at night रातरी में to protect from frost जो पाला पढ़ना कहते हैं जिसको पाला पढ़ना उस समय क्या होता बहुत ठंड पढ़ती है तो कुछ फसल उस समय चैना आदी होती है उसके पत्या काली पढ़ने लगती है तो इन काले पन से वो क्या होती जो हमारा crop है पूरी तरह दिस्ट्राइ हो जाता है तो उसे बचाने के लिए किसान क्या करते है खेत में पानी भर देते है अब उसके लिए देखिए उस questions को किस तरह से हमारे questions रिलेट किया गया है Since water has highest specific heat हमारे water में हम जो जानते हैं कि water की specific heat सबसे ज़्यादा होती है It does not cool quickly and liberate more energy इसलिए वो जल्दी ठंडा नहीं होता और लगातार energy को release करता रहता है due to cooling होते समय So temperature of surrounding cannot be fall below zero degree centigrade अब वो लगातार energy को evolve करता रहता है तो क्या होता है आसपा surrounding में ऐसा एक atmosphere बन जाता है कि उसका temperature zero से below नहीं होता और zero से नीचे नहीं जाएगा तो वो जो पाला पढ़ना या frost है वाली happening नहीं होती है Thus हम कह सकते है specific heat वाली property frost से crop को बचा लेती है So strengths यह छोटे question थे जो से relate कर रहा थे I think आपको यह समझ में आगा होगा So strengths बिना देरी किया शुरू करते है Heat capacity Strength से देखी मैंने आप से कहा Heat capacity Heat यहने क्या है एक प्रकार की energy है जो कोई object gain करता है और एक कोई deliver करता है दो चीज़े इसमें होती है उसको हम thermal भी क्योंकि Thermal relation जो है Thermal यह word है कहीं कहीं relate करता है Heat से So strengths मैं आदियाप से कहूं कि हमारे पास एक छोटा सा object है और एक छोटे object का हम temperature देख रहा है उसका जो भी general temperature है उसका temperature हमें सिर्फ उसके original temperature से एक degree बढ़ाना है तो एक degree बढ़ाना है automatically तो बढ़ेगा नहीं उससे हमें heat provide करना पड़ेगी तो हम वो heat provide करेंगे और उतनी heat provide करेंगे जिससे केवल एक degree centigrade बढ़ जाए तो देखे यही बात यहां लिखे हुई The amount of heat required to raise the temperature of a body amount of heat वो amount जो उसके temperature को एक degree बढ़ाने के लिए परयाब थो इस काल thermal capacity उसे हम thermal capacity कहते है So जैसे हम लोग जानते है strength की thermal capacity में del q equal to ms del t So strength हभी हमने बात की कि हमें temperature सिर्फ उसके original temperature से एक degree बढ़ाना है तो del t की value हमें एक degree centigrade चाहिए या एक Kelvin ले सकते हम लोग तो del q equal to ms into 1 तो definitely ms into 1 होगा तो वो ms हो जाएगा अब ms q को q से represent नहीं कर सकते है क्यों q तो ms t है हम t को हटा चुके है t की value 1 ले चुके है तो हम यहाँ del q की value जो है एक अलग से word के रूप में represent करते है हम उसको capital s बढ़ा बना देते है और उसको लिख देते है ms देखिए जैसे यहाँ पर मैंने आपको यहाँ clear कर दिया है कि heat capacity s equal to ms मैंने s रिप्रेजेंट किया इसलिए s equal to ms अब strengths फिर से हम अपने formula पर आते हैं और मैं first formula को ऐसा लिखता हूँ कि del q equal to ms del t obviously मैंने ms की value यहाँ निकाल लिए ms की value मुझे मिली capital s वो capital s की value में यहाँ ms की place पर put कर दूँगा तो strengths del q equal to ms की place पर हमने s put करा del t अब यदि हमें s की value यहाँ निकालना चाहा है strengths देखिए यहाँ से इस जगे से s की value में निकालूँगा obviously del q के upon में del t आ जाएगा तो s equal to del q upon del t अब आप यहाँ देख रहे हैं कि यह जो value है यह हमारा s है और यह हमारा man जो है इसका definition point है तो देखिए मैं आप को यहाँ बता दूँ कि हमने इस तरह से जिसे s को ले आती हमारा s की value मिल जाती है लेकिन हम इसको आगे बढ़ाएंगे अभी देखिए मैं del t की value को यदि 1 degree centigrade या 1 Kelvin ले लूँ तो मुझे s की value क्या मिलेगी s की value del q मिलेगी क्योंकि del t में 1 ले चुका हो तो denominator में 1 आया तो 1 से divide करने के बाद same s equal to del q बचेगा अब यदि हम इसकी SI unit देखते हैं तो देखिए इस formula से हम SI unit निकालें इसकी तो del q का joule और del t के लिए k joule पर Kelvin इसकी SI unit होगी यहाँ बात हम करते है dimension formula की जो बहुत ज़रूरी होता है तो dimension formula हम यहाँ बनाएंगे तो dimension formula के लिए फिर हमें वह देखना है कि del q, del q एक energy energy के हमें dimension formula मालूम है m1 l2 t minus 2 और del t के लिए हमने Kelvin k ले लिया k की power 1 है इसको हम उपर ले जाएंगे तो k inverse होजागा इस प्रकार से इसका जो dimension formula होगा m1 l2 t minus 2 k minus 1 होगा so इस प्रकार से यह छोटा सा definition point क्लियर होता है students numerical में कहीं है काम में आ जाता है और चूंकि हमारा knowledge बढ़ना चाहिए हमें academic तरीके से perfect होने के लिए यह चीज़े बहुत जुरूरी इसलिए मैंने छोटे point को cover किया है hope करता हूँ कि आप को एक clear होगा students तो बिना दिरी किये इसे हम शुरू करते है molar specific heat specific heat से कुछ थोड़ा सालग होता है यहाँ पर word एक use हो रहा है molar students हमने बहुत पहले पढ़ रखा है जो कि mole concept क्या होती है तो mole एक quantity है उस पे हमें specific heat को determine करना है तो यहाँ देखिए let molecular mass of body is m and mass of body is small m देखिए molecular mass और mass दो नम डिपरेंट है यहाँ पर mass जो है वेटेज मास पर है यह चोटा mass और यह जो है molecular mass है then number of molecules present in in इसमें हम mole को हम क्या consider कर रहे हैं जैसे आप जानतें कि mole को हम n से represent करते हैं और यहाँ एक formula लिखा हुए numbers of moles equal to mass of body upon molecular mass अब strength से दिए हम यहाँ देखें numbers of moles तो वो that is N और mass of body small M और molecular mass capital M यह strengths मैंने formula में जो उपर हमने detail पढ़े हैं उनको मैंने इस formulation में डाल दिया है अब strengths आप यहाँ देखें कि मैं अदि N के पॉन में 1 लेता हूँ यहाँ पे और cross multiply करता हूँ तो obviously मुझे M equal to N into capital M मिल जाएगा अब strengths यह तो मैंने M की value निकाल ली मॉल के respect में यह अब हम सब जानते हैं कि del Q equal to M S del T यह हमने देखा है अब यदि मैं इस से S की value निकालता हूँ तो S equal to del Q upon M del T देखें आप यहाँ पे मैंने small M यहाँ पे जिसे आप देख रहे हैं कि मैंने यह S की value निकाली तो small M और del T upon में आ गया अब मेरे पास M की value है strengths यहाँ पे यह M की value मैं उठा के यहाँ M की place पे रख दूँगा तो अब यहाँ देखें आप कि S equal to del Q और M की value मैंने रखी N into capital M del T यहाँ से मैं M को हटा के S पे cross multiply करता हूँ यह देखिए यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि M जो है मुझे S के साथ लाना है ताकि मैं वो नया factor जिसको molar specificator कहते हैं उसे मैं define कर सकूँ तो मैं M को यहाँ लाके S के साथ cross multiply करूँगा तो बाकी factors तो as it is नीचे रहेंगे देखिए मैं S के पास इस M को ले आता हूँ cross multiply किया तो सामने बसता है del Q upon n del T अब strengths यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह जो मैंने S into M लिया है इसको हम S into M को एक नए word से represent करते हैं C और यह C ही strengths हमारा जो है molar specific hit है यही वो factor है जबकि मैं आपको फिर याद दिला दूँ कि specific hit S होती है और यहाँ एक word जुड़ा है molar उसके लिए हम representation क्या देना है C देना है So strengths यहाँ पे हम C लिख देंगे तो C equal to del Q upon n del T अब यह strengths हमारे definition हमारी तायार हो गई है और इसको हम देखें तो यह हमारा man formula बन चुका है del Q upon n del T अब strengths यहाँ पे बात आईगी कि हम इसको और आगे define करें इसकी units वगरे देख लें तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ कि मैं यहाँ पर n बराबर 1 mol लेता हूँ यहाँ strengths में n equal to 1 mol लूँगा n equal to 1 mol और del T की value 1 degree centigrade ले हैं 1 Kelvin ले ले हैं यहाँ पर obviously तो आप देखें कि दोनों value में put कर दूँगा तो सामने मेरे पास आएगा देखें सामने क्या आएगा C equal to del Q C equal to del Q 1 into 1 that is C equal to del Q यह हमारे पास definition की एक और value आजाती है जिसको हम define कर सकते हैं स्टेंट्स इसमें हम क्या देख रहा हैं हमने कौन-कौन सी value रख दी हमने रखा n equal to 1 mol जो मैंने पीछे लिख के दिया है आपको और del T equal to 1 degree centigrade रखा अब देखें यहाँ पर दोनों value तो मैं यह कहूँ मैं आपको सीधा समझाने के लिए बता दूँ कि एक mol substance हो हमारा और उसका temperature 1 degree रख करना है हमको तो एक mol substance का यह जो एक mol है इसका temperature 1 degree centigrade रख करने के लिए जितनी हिट हम provide करते हैं उस heat को ही हम molar specific heat कहते हैं तो वो definition यहाँ पर मैं आपको लिख के बता आता हूँ कि क्या कहेंगे हम लोग वन मोल substance हमारे पास substance वन मोल का फिर बात आपको repeat कर दूँ कि वन मोल substance है यहाँ पर हम substance नहीं कह रहे हैं हमारे बात में यह बात ज़रूर याद रखना कि substance की quantity क्या है वन मोल है वन मोल substance का temperature 1 degree centigrade raise करने के लिए हम जितनी हिट provide करते हैं substance को वन मोल substance को वह उसकी मोल स्पेसिफिक हिट कहलाती है सो strengths इस प्रकार से आप यह definition को समझ पाते हैं अब strengths यह जो बात है यहाँ पर mention की हुई है कि the amount of heat required to raise the temperature of one mole of substance through one degree or one Kelvin is known as molar specific heat यह strengths में आपको यहाँ पर definition में समझा दिया है I think आपको समझ में आगा है अब strengths से दिया हम बात करें कि इसकी हम unit निकालने कुश्च करें तो देखें C equal to del Q upon n del T C equal to del Q upon n del T तो del Q इसका हम ऐसा unit देखें तो ऐसा unit क्या बनेगा इसका del Q तो जूल तो ही पर mole delta T की value आप delta T की यह जो value आप degree centigrade में लिख दे Kelvin में लिख दे और जैसे मैं degree centigrade लिख रहा हूँ तो mole degree centigrade यह इसका SI unit हो जागा strengths तो इस प्रकार से आपको यह definition I think clear हो गए होगी So strengths इसके बाद हम ने इस definition को अच्छे समझ लिया लेकिन आपके बेस्ट कोई numerical देख लेता है जिसमें सारी definition clear भी हो जाए और सारी definition के numeric point भी मिल जाए मैं So strengths मैंने आपके लिए यहाँ पर एक numerical लिया है वो देखें आप यहाँ पर यह एक numerical कहा है कि 200 joule of heat is given to substance of mass 50 gram 50 gram का हमारे पास एक object है जिसको हमने 200 joule heat दी हुई है As a result of its temperature changes from 30 degree to 45 degree उस समय उसका initial temperature 30 degree था वो बढ़कर कितना हो गया 45 हो गया So find इसमें find करने कहा है Find करने कहा है heat capacity, specific heat और molar specific heat तीन points अब यह एक इन numerical आपको तीन point explain करने में भी help करेगा और तीनों point कैसे determine किया जाते हैं वो भी सब समझ में आ जाएगा अब students हम पहले given में देख लेते हैं कि given में हमारे पास क्या है Given में आप देख रहे हैं कि मास है वो 50 gram है देखिए 50 gram यहाँ पर मास दिया हुआ है, यह 50 gram में लिख दिया है Del Q, कितनी heat दी हमने? 200 J, तो Del Q equal to 200 J देख दिया अब उसमें जो मास है 25 gram, यह आप समझ नहीं पा रहे हैं कि 25 gram क्या है तो numerical में मैंने molecular मास को यहां mention किया हुआ है कि वो 25 gram है, हमें दे दिया गया है तो हमने उसको यहाँ capital M में 25 gram लिख दिया temperature में change क्या हुआ, वो 45 पहुचा है 30 से तो 30 to 45 पहुचने के लिए 45 में से 30 को माइनस करके हमने difference निकाल लिए 15 degree centigrade अब strengths, हम से उसने जो पूछा है कि heat capacity बताई हम सब जानते है, heat capacity की value क्या आती है del q upon del t अब यहाँ del q की value हम put कर देंगे तो del q की value आप देख रहा है question में यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है वो है 200 और del t की value 15 है अब यदि हम इसको divide करते हैं simple सा divide करना है तो we will get 13.33 और इसकी unit किसे बनाएंगे इसकी unit बनाएंगे इस formula से जिसमें del q की उपर रखा है तो del q की जूल होगी और t की kelvin ने degree centigrade होगी तो हम यहाँ पे जूल पर kelvin इस प्रकार से इसका answer find कर सकते हैं तो यह हमारी हो गई heat capacity हमने एक हमारा point mention कर लिया इसे निकाल लिया I think आपको समझ में आ गया होगा अब बाद बची specific heat की specific heat का formula पर आपको पता है वो ही मैं लिखा हुआ हूँ उसे मैं नहीं लिखा हुआ है अब देखे specific heat del q की value तो फिर where is it is रखना है del q हमने 200 put करा और m यहाँ पर हमें m की value रखना है तो small m कितना है 50 है और del t del t कितना है 15 degree यह देखे आप दोनों चीज़े मैं फिर आपको एक बार बता दू कि यहाँ पर small m 50 है यह small m की value है रख दिये और temperature difference 15 degree है यह 15 में नहीं है रख दिया है यदि आप Kelvin में लेना चाहिए तो Kelvin में degree centigrade to degree centigrade अब question के according आप उसकी unit को बना दीजेगा अब यदि हम इसको दोनों को small आगे करते हैं तो 200 upon 15 50 75 0 अब इसको यदि हम solve करते है strengths तो यह हमें मिलता है 0.26 0.26 आप इसकी unit देखेंगे तो वही जूल और mass केजी और temperature Kelvin देखेंगे तो Kelvin तो यहाँ ध्यान दे degree centigrade और Kelvin का थोड़ा सा difference याद रखेगा तीसरा point जो हमारे पास आ रहा है वो है molar specific heat तो molar specific heat के लिए हमने del q upon n del t यह लिया है students फिर वो value put करेंगे हम तो del q की value हमें क्या मिल रही है del q की value same 200 है n mole अब strengths यहाँ थोड़ा सा point अपने को समझ में आता है और हम mole बोलते से या n को हम यह given में ढूनने जाएंगे तो हमें कहीं n दिखाई नहीं देगा क्योंकि n हमने निकाला ही नहीं है तो हम यहाँ side में n mention अलग से करेंगे strengths तो मैं आपको बता देता हूं कि n के लिए हमें क्या करना होगा तो देखें n के लिए हमें करना होगा n equal to जो m है small m उसमें capital m से divide करना पड़ेगा weightage mass upon molecular mass so n equal to weightage mass हमारा 50 है और molecular mass हमारा 25 है तो इसको हम cancel कर देंगे that will be 2 तो n equal to value हमें 2 मिल रही है तो अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह n की value मुझे जो put करना है मुझे मिल चुकी यह n equal to 2 और delta तो already 15 degree centigrade मेरे पास है ही तो मैं यहाँ दोनों value put करता हूं तो n की value 2 मिल रही है और यहाँ delta की value जो है होगी unit upon में n है देखिए strengths Joule की तो मैंने Q की Joule ले लिए हाँ पर N भी है और delta ती है N ने मोल तो Joule पर मोल ले ले लेंगे हाँ पर क्योंकि Joule पर मोल और delta T के लिए Kelvin या degree centigrade So strengths यह तीनों point इस प्रकार से clear हो जाते है और I think Numerical भी clear हो गया साथ-साथ में एक point आपके साथ बहुत अच्छा हो जाएगा कि आपको तीनों चीजे एक जगे एक बाहर में समझने को मिल जाती है जैसे heat capacity हुई specific heat हुई और molar specific heat तो यह तीन numerical को बजाएए एक ही numerical में आपका काम हो जाता है So strengths I think आपको यह समझ में आगा हुई तो बिनादेरी कि यह शुरू करते है specific heat of gas अब strengths हम यहाद देख रहा है कि gases जो होती है Gases में हम सभी को पता है Gases की properties में यह होती है कि उनके molecules से एक दूसरे से काफी distance पे होते है काफी space जिनके बीच में होता है और यदि हम इसमें दो चीजों को study करें कि एक तो volume और एक pressure तो यहाँ पर हमें दो प्रकार की specific heat मिल सकती है So gases have two types of specific heat पहली वाली होगी specific heat of gas at constant volume हम उस समय specific heat का study करेंगे जब हमारा volume constant हो और दूसरी बार हम specific heat का study तब करेंगे जब constant pressure हो एक बार constant volume पे और एक बार constant pressure पे सबसे पहले हम देखने वाले है specific heat of constant volume constant volume पे कैसे होगा अब आप ज़रा सोच लिजिए कि हमारे पास एक vessel में gas भरा हुआ है उस gas का volume जो है constant रखा है और फिर हम उसको हम क्या करने वाले है उसको heat देने वाले हीट देकर उसका temperature of one degree centigrade increase करेंगे देखिए यहाँ पे amount of heat required to raise the temperature of one gram of gas through one degree centigrade और one Kelvin at constant volume देखिए मैं फिर आपसे बोल देता हूँ कि हमने जो gas की quantity लिए वो one gram लिए वैसल में one gram gas को रखावा है और उसका temperature हमें one Kelvin increase करना है one Kelvin को increase करना है हमें और उसके लिए हमने जो इसको heat दी है उसके जितनी heat की requirement है वही heat हमारी specific heat constant volume कहलाएगी हमने फिर देखना है कि हमने volume को constant रखा है तो हमारे specific heat जो होगी वो cv होगी क्योंकि हमने volume को constant रखा है तो उसको representation cv से हम देंगे अब देखी यहाँ पर if at constant volume on giving heat del q hit to m gram of gas its temperature increases by del t तो हम यहाँ देखते हैं कि हमने m gram gas को लिया है और उसको delta t temperature increase करने के लिए del q hit provide करवाई है उसको अब formula हमें पता है del q equal to m st तो उससे हम बना रहे है del q equal to m c del t यहाँ पर हम s के स्थान पर c को ले रहा है और c भी वो कुन सा है constant volume पर है तो c को हम क्या करेंगे c भी कहेंगे so इसलिए हमारे formula में del q equal to m cv del t c के प्लेस पर c दिखाई देगा so यह हमारी specific heat constant volume हो जाती है so students अब जो हम next point पर ले रहे हैं वो क्या है specific heat at constant pressure यहाँ पर एक बात समझने की है कि अब हमने gas को लिया हुआ है और उसका pressure constant रख दिया है लेकिन अब इसका volume बढ़ सकता है तो यहाँ देखें amount of heat required to raise the temperature of 1 gram gas through 1 degree centigrade or 1 Kelvin at constant pressure is known as specific heat of constant pressure अब देखें constant pressure पर हमने 1 gram gas को vessel में लिया है और उसका temperature हमने 1 degree या 1 Kelvin increase किया तो उसके लिए हमने जो heat उसको provide करवाई उसको heat की requirement है वही हमारी क्या खेलाएगी specific heat at constant pressure खेलाएगी अब pressure constant है तो उसको हम represent करेंगे CP से ठीक वही formula फिर use करेंगे हम del q equal to m st और del q m s s की place पर हमने फिर c लिया है delta t अपनी place भी है strength लेकिन c को हमने क्या लिया cp लिया क्यों क्योंकि constant pressure है pressure के हले हम यहाँ पर cp ले रहे हैं तो यह हो जाएगा del q equal to m c p del t यह इस परकार से strength दोनों हो गई अब बात यहाँ थी हमने दोनों जो specific case की देख लिये जिसमें एक constant volume पर constant pressure पर अब एक question raise होता है कि इन दोनों में से कोण ज़्यादा बड़ा है comparatively दोनों में से कोण ज़्यादा है अब यहाँ पर हमको यह study करना है आप यहाँ देखें at constant volume when heat is given to gas हम vessel में volume constant रख रहा है उससे हमें बढ़ाना नहीं है वो अपनी position पर ही होना चाहिए और हम जब उससे क्या करते है so हम इसको heat देते है so वो heat जो होती है इसके volume को बढ़ाने में खर्च नहीं होती है वो इसके temperature को बढ़ाने में खर्च होती है so not increase volume इसलिए increase करेगा नहीं volume को but at constant pressure when heat is given to gas लेकिन हम constant pressure पे gas को heat provide करवा रहा है तो यह volume के लिए क्या होगा volume expansion करेगा इसमें तो यह जो है दो parts में use होगी so heat energy is given to it spent into two ways दो प्रकार से दो तरीकों से यह use होगी पहला तरीक होगा अब part of it is consumed in increasing the temperature of gas जैसे कि constant volume पे हुआ था और दूसरा part होगा spent in expansion of gas यहाँ पर देखिए volume बढ़ रहा है जबकि पहली time में जिसमें हम CV को study कर रहा थे वहाँ volume constant था तो केवल जो energy थी वो delta T यहाँ उसके temperature को increase करने के लिए यूज हो रही थी लेकिन यहाँ पर हमने जब pressure को constant रख दिया है तो और उस समय हमें energy provide करा रहा है तो वो energy दो वे में use हो रही है एक तो temperature यह delta T को increase करने में हो रही है और दूसरी जो है उसके volume को expand करने में हो रही है तो इस प्रकार से हम कहते हैं कि so it is clear that extra heat is required to perform work against external pressure इसलिए हम देखेंगे कि जब CP यहने हम pressure constant रखते हैं तो वो दो वे में energy खर्च होती है तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा energy उसको provide करवाना पड़ी क्योंकि वो दो वे में खर्च हो रही जबकि constant volume पे वो सिर्फ एक ही वे में खर्च हो रही वो है temperature को increase करने में और P पे जब pressure को constant रख रहा है तो वहाँ पर वो temperature को तो बढ़ाने में खर्च हो ही रही है साथ साथ में उसके volume के expansion में भी खर्च हो रही है तो इसका मतलब ही है कि constant pressure पर हमें energy ज़्यादा देना पड़ेगी और ज़्यादा देना पड़ेगी तो CP की value obviously ज़्यादा होगी किस से? CV से इसलिए CP is greater than CV और dear students इसके अंदर एक और relation बनता है CP और CV में कि CP minus CV equal to R जिसको mayor formula के नाम से जाना जाता है वो हम next unit के अंदर thermodynamics में study करेंगे So students I think आपको इस सब समझ में आ गाया होगा So भिनादेरी के शुरू करते हैं आज का lecture principle of calorie meter या law of mixture So students हम देखते हैं कि हमारे पास दो substance है जिसमें एक का temperature काफी high है और एक का temperature भी कुल low है होट से cold की और और कब तक होती है यह होती है जब तक दोनों का एक common temperature ना बन जाए तो इस प्रकार से हम देख रहा है कि दो substance यहां दिखाएगा है यह दो substance देखी मैंने एक dark brown color पे paint किया हुआ है यहां पे shade किया हुआ है उसका temperature high है और जो दूसरा है वो cold substance है जिसका temperature low है अब यहां मैंने दोनों को contact में रख दिया देख रहा है आप contact में रख दिया उसके बाद यह arrow मैंने show किया है कि hit जो हो रही है वो high level से low level की और जा रही है मतलब hot substance से cold substance की वर जा रही है और वो तब तक जा रही है जब तक कि दोनों का temperature same नहों जाया है देखें यहां दोनों के color same बताया गया है मतलब दोनों का temperature same हो गया है और इनका temperature common है जो T है यह T के रूप से बताया गया है यही बात नीचे लिखकर mention की हुई मैं आपको बताता हूँ if two objects of different temperatures are in contact देखें two objects of different temperatures are in contact with each other heat flows from higher temperature to lower temperature till both है equal temperature दोनों के जब तक temperature equal नहोते तब तक heat उस बार flow होती रहेगी hot object से cold object की तरफ क्यों और कब यह चीज़ बिल्कुल सही मानी जाती है जब heat का कोई loss नहों किसके द्वारा? conduction के द्वारा, convection के द्वारा और radiation के द्वारा यह तीन जो है वो तरीके हैं वो तीन mods है जिनसे heat release होती है और object से चली जाती है तो एक तो conduction से भी loss नहीं होना चाहिए convection से भी loss नहीं होना चाहिए और radiation से भी loss नहीं होना चाहिए यदि इन तीनों mods में heat loss नहीं होती है तो जितनी heat hot object दे रहा है उतनी heat cold object gain कर लेगा so substance यहाँ वही बात कही कि heat lost by the substance is equal to heat gain by cold substance heat lost by hot substance hot substance जितनी heat को loss कर रहा है उतनी heat cold substance gain कर रहा है so for substance A हम यह मान लेते हैं कि उसका mass M1 है और specific heat S1 है पहले वाले के जिसका temperature ज़्यादा है और दूसरा जिसका temperature कम है उसका mass हम M2 मान लेते हैं और उसकी specific heat को S2 मान लेते हैं और common temperature उनका T degree centigrade हो गया है जब वो एक equilibrium state में आ गये हैं अब यहां हम देखते हैं कि heat loss by substance A इसका हम calculate करें तो उसका formula हमारे पास है MST अब उस formula के according हम substance A के लिए देखेंगे तो वो होगा M1 क्योंकि हम अल्रेडी मान चुके हैं M1 और S1 जो मैंने अभी आपको बता है देखें यहाँ पर mass M1 है और heat S1 है इसी को हम use कर रहे है M1 S1 और इसका जो temperature है इसका temperature T1 था उसमें से T minus क्योंकि common temperature T है T1 में से common minus temperature को minus करना होगा तो यह हम temperature की value में हम मिल जाएगी ठीक उसी प्रकार यदि हम बात करें कि gain कितनी की है जो cold था उसने तो उसने gain जो की है वो है MST मतलब इसमें हम mention करेंगे तो उसके लिए हमने M2 माना था specificate को S2 माना था और जो temperature होगा तो T minus T2 होगा क्यों होगा क्योंकि T जो है वो common temperature है और common temperature से कम temperature जो cold का था तो कम temperature इसमें से minus किया तो ये दोनों temperature के हमारे पास values आ गई कितना बढ़ इसने loss किया है hit को कितना loss किया है heart वाले substance ने और कितना gain किया है cold वाले substance ने अब strengths according to principle of calorimetry hit lost किसके एकवल होती है hit gain के एकवल होती है तो ये जो है man principle है कि जितनी hit loss हो रही उतनी gain हो रही hit gain वो हमने देखा था M2S2 T-T2 so strengths ये जो होता है ये हमारे calorimetry का principle होता है तो I think ये आपको समझ में आगा होगा किसका principle क्या है वो एक simple सी बात है थोड़ा समझने की बात है कि जितनी heart ने दी है energy उतनी cold ने ली है मतलब जितनी due value है उतनी levy value के equal हो जाता है यही एक principle इसको हमने study किया है अब यहाँ पर कुछ ऐसे points भी है जिनको हम study करें तो हमारा knowledge जो है enhance करता है यहाँ देखें आप यहाँ एक बहुत अच्छी सी बात बताई गई है कि water के लिए specific heat 1 calorie per gram per degree centigrade है और molar specific heat 18 calorie per mole per Kelvin है so students यह वो point है जिन्हों हमें याद रखने चाहिए ताकि हम numerical को भी अच्छे solve कर सके और हमारी competition की base भी मजबूत कर सके दूसरी बात है है hydrogen का एक fact दिया हुआ है hydrogen के लिए hydrogen has highest specific heat among all solids, liquid and gases मतलब कोई question है सबसे highest specific heat तीनों में liquid, solid and gas में देखा है calorie meter क्या है so calorie meter is a device एक device है जिसको हम use कर रहे है use कर रहे है to measure amount of heat जिससे हम heat को amount heat amount क्या है उसको measure करेंगे called calorie meter तो ऐसा apparatus, ऐसा device जिसके द्वारा हम heat को measure कर सके है उसकी quantity को map सके है measure कर सके है उसे हम क्या कहते है calorie meter कहते है कैलोरी मिटर असल में एक जो होता है कौपर का वैसल होता है जो सिलेंड्रिकल फार्म में होता है मैं आपको बता दूँ जैसे घर में एक डिबबा होता है उसी तरीके से सिलेंड्रिकल फार्म में एक वैसल होता है और उस वैसल को आउटर साइट से एक polish कर दी जाती है और polish क्यों की जाती है उसको polish इसली की जाती है अंदर की hit बाहर पूरी तरह से न जा सके और बाहर की hit अंदर पूरी तरह से न आ सके थोड़ा भोध hit तो transfer होगा ही strengths उसको बचाने के लिए क्या करते है इस vessel के उपर यहाँ पर एक लकड़ी का vessel लगा देते है जिसमें इस copper vessel को hang कर देते हैं मैं एक बार फिर आपको बताना चाहूंगा कि यह copper vessel जो cylindrical shape में है और इसके बाहर की side में outer side में polish की जाती ही ताकि hit क्या है अंदर से बाहर हो बाहर से और अंदर की और आने में वो पूरी तरह से पूरी अंदर से बाहर ना सके और अंदर से बाहर जा सके और इसे एक wooden box में रख दे जाता है उसे hang कर दे जाता है और इस wooden box के उपर एक insulated lead लगा होता है जिसमें दो hole किये जाते हैं उपर से और उस hole में से एक में thermometer लगा दिया जाता है और दूसरे में steer लगा दिया जाता है जिसको steering stick कहते हैं ताकि हम solution या जो भी हम water ले रहे हैं उसको अच्छी तरह steer कर सके ताकि temperature equal हो जाए अब streets यहां बात आती है कि इसको hang करने के बाद यहां पे दोनों के बीच में जो space दिख रहा है हमें वो space में क्या है तो यहां दो तीन चीज़ों का option हमारे पास होता है या तो हम इसमें wool को रख दें या फिर हम cotton को रख दें या फिर हम wood dust रख दें यह तीनों ऐसे होते हैं कि जो बाहर की हिट को अंदर आने नहीं देंगे और calorie meter की हिट को बाहर आने नहीं देंगे और man principle वही होता है कि इसकी हिट को हम बाहर ना आने दें ताकि हम उसकी accurate हिट को मेजर कर पाएंगे साथ ही हम बाहर की हिट को अंदर ना जाने दें ताकि हम original हिट को ही मेजर कर पाएं कैलोरी मीटर is a copper vessel देखिए मैंने आपसे कहा था copper vessel होता है it is made of measurement to heat इससे heat को क्या किया जाता है measurement किया जाता है outer surface of this container is polished so that loss of heat energy from vessel to surrounding and from surrounding to vessel in form of radiation is reduced देखिए है एक word उस्किया strength is reduced हम पूरी तर से ना नहीं कर पाएंगे कि वहां की अंदर की heat बाहर नहीं आ रही और बाहर की heat अंदर नहीं जा रही आ रही है जा रही है लेकिन उसकी quantity उसका जो measurement है वो reduce कर दिया जाएगा क्योंकि हमने polish कर दी उसको this vessel is covered with wooden box देखिए यह wooden box फिर यहां मैं आपको बता रहा हूँ यह wooden box इसको cover कर देए यह हमारा main calorie meter है और इसको wooden box हमने cover कर दिया है and only insulator like wool cotton is filled यहां पर मैंने जहां बताया था आपको space कि यहां पर यहां तो cotton रख देंगे यहां फिर wool को रख देंगे this insulator reduce the loss of heat by conduction or convection conduction और convection से होने वाला heat loss यह cotton या फिर हमने रखा wool या wood dust इसको decrease कर देगा अब strengths यह हम देखते है this lead of wooden box has hole of center यह उपर जो lead लगी है जो insulated lead है उपर जो ढक्कन सा लगा है उसमें दो hole होते है उसमें एक hole में हमने temperature को लगा दिया है temperature measure करने के लिए thermometer को लगा दिया है और दूसरे में हमने stirrer लगा दिया stirrer stick कहते हैं ताकि हम इस solution को हिला सके solution को हिलाएंगे तो कहीं temperature कम होगा कहीं जादा होगा तो वो equal हो जाएगा ताकि measure करने में हमें का परिशानी नहीं होगी this lead as wooden box has holes in centers thermometer and stirrer arranged there यहां दोनों arrange कर दी गए हैं कैलोरी मेंटर is made of copper copper is good conductor of heat so it takes heat for changing of temperature when hot liquid is put into कैलोरी मेंटर it takes less time and establish thermal equilibrium with liquids देखिए strengths अब बात हमारे पास यह आती है कि हमने सब से पहले यह बोला कि जो कैलोरी मेंटर है वो एक कापर वेसल है brain में questions आता है कि बहुत सारी metals होती है लेकिन copper को क्यों हमने choose किया असल में क्या होता है कि copper एक ऐसी metal है जिसको हम heat देंगे तो देखिए यहां मैंने point mention किया हुआ है कैलोरी मेंटर is made of copper copper is good conductor of heat यह conductor सब से अच्छा होता है heat का so it takes heat for changing of temperature when hot liquid is put into कैलोरी मेंटर it takes less time to establish thermal equilibrium तो जेसे हम इसके अंदर heat के लिए कोई hot substance डालते है तो equilibrium आने में time नहीं लगता और बहुत जल्दी equilibrium हमें मिल जाता है क्योंकि यह good conductor होता है इसी reason के कारण हम copper के vessel को use करते है strengths I think आप कोई छोटी सी जो definition थी साथ में छोटा सा एक description थाड़ा diagram के साथ साथ समझने की जो बात थी हो समझ में आ गई होगी सो बिना देनी किये शुरू करते है latent heat strengths latent heat चीज क्या होती है देखी मैं आपको एक बात बता दू कि जब हम किसी substance को heat provide करते है तो हम समझ लेते है फिल उस चीज को कि किसी substance को हम heat provide करते है वो heat उसका temperature को बढ़ाने में खर्च नहीं होती है जबकि उसकी state को change करने में खर्च होने लगती है इस समय हम heat देते है तो उस object का temperature जो होता है constant बना रहता है क्योंकि जब state change हो रही है तब temperature में कोई change नहीं होता है so states यह बात यहाँ पर mention की हुई है मैं आपको पढ़के भी बता जैतना हूँ जो मैंने आपको बता है when a substance is heated its temperature increases simple सी बात है heated करेंगे तो temperature increase होगा it is heated continuously then the change of state takes place यदि हम उसको लगातार heat कर रहा है तो उसकी state change होने लगती है during the change of state the temperature of substance remain constant यहाँ हम देखते हैं कि यदि उसकी state change हो रही है तो उसका temperature constant रहता है चाहे हम उसे heat provide कर रहे हो so the stage heat given to the substance not increase its temperature but it is used to change the state तो देखिए वो state जिसमें वो हम heat दे रहे हैं वो उसके temperature को increase नहीं करती है बलकि उसकी state को change करने में use होती है वो एक heat हमें है study करना है the amount of heat वो ही amount of heat जो हता है उसी amount of heat को लेटेंट heat कहेंगे जो कुन सा है latent heat वो amount है जो object का temperature नहीं बढ़ा रहा है temperature उसका constant हो चुका है अब temperature constant होने की condition में जो heat हम उसे provide कर रहा है जिससे वो अपनी state को change कर रहा है वहाँ पर जो heat हम provide कर रहे है वो है कही latent heat के sense में आएगी वो देखी यहाँ पे उसके लिए कुछ हमारे पास चीजे हैं हम जो इसको पढ़के देखते हैं the amount of heat required to change the state of unit mass देखें, mass हमें confirm करना पड़ेगा कि वो unit mass हो unit mass का ही state change होगा उस heat के द्वारा, तो वो heat जो unit mass को अपने constant temperature पर उसकी state को change कर सकती है वो latent heat होती है so latent heat होती है उसको हम देखते हैं, let the constant temperature the amount of heat is del q and required and the change of state of mass m, then heat requires to change the state is directly proportional to mass of substance, तो देखिए यह बात बिल्कुछ सच है, कि हम यहाँ देख रहे कि जो mass, हम unit mass ले रहे है है, जिससे उसकी state change है वो है, उसका latent heat लेकिन हम mass को बढ़ा रहे है तो mass बढ़ाएंगे, तो heat के quantity बढ़ेगी obviously, कोई छोटा object हम गर्म करना चाहते है तो उसको heat कम लगती है, लेकिन काफी बढ़े object को हमें गर्म करना है तो heat हमें जादा ही देना पड़ेगी so, यह fact जो यहाँ बताया जा रहा है heat requires to change of state is directly proportional to mass of substance so, strength, यहाँ पर हम देखते है heat requires the change, वो हम del q मान लेते है देखिए, यहाँ पर del q is proportional to mass of substance mass of substance को हम M ले लेते हैं अब यह दे हम देख रहा है कि यह proportional का sign है जिसको हम हटा गए constant लगाते है obviously, del q equal to हमने l constant लगा दिया l m l which belongs to latent latent heat के लिए हमने l constant लिया यहाँ देखिए, यहाँ पर अपने mention किया हुआ side में, l is a constant known as latent heat of a substance तो यहाँ हम फिर से देखेंगे l के value दे निकालते है so, l equal to del q upon m यहाँ हमारे लिए एक definition point आजा था जो formula के रूप में l equal to del q upon m so, students, आगे हम देखते हैं कि इसकी units क्या होती है तो देखिए, हम देख रहे हैं cgs unit b और si unit b तो यहाँ cgs unit में हम देखते हैं cgs unit calorie per gram में देखिए, आप जिसे कोई food gain करते हैं या कोई cheese fruits वगरे लेते हैं तो उनकी energy जो होती हमको जो मिलती हैं उनसे वो हम calorie और calorie calorie calorie, calorie calories में यूज़ करते हैं जबकि SI unit में ये चीज़े joule per kg में mention की जाती है तो latent heat के लिए cgs unit calorie per gram है और SI unit joule per kg है अब इसके dimension formula को निकालते है strength तो बहुत simple सी बात है del q के लिए आप देख रहे हैं हमने formula यूश किया है l equal to del q upon m और यहाँ पर del q के लिए m l 2 t minus 2 को लिए upon m है तो उसे m लिए ये m power उपर 1 में से 1 minus हो जाएगा तो m 0 l 2 t minus 2 हो जाएगा simple सी बात है यह easily आप इसे कर सकते है अब हम देखते है types of latent heat क्या हता है latent heat of vaporization and latent heat of fusion vaporization में strengths हम देखेंगे कि कोई liquid कैसे vaporize हो रहा है और latent of fusion में देखें कोई solid कैसे liquid में convert हो रहा है so strengths सबसे पहले हम देख रहे है latent heat of vaporization strengths यहाँ में एक diagram बना के रखा हुआ है देखिए जिसमें एक liquid है दिखाई दे रहा है आपको और liquid की का mass भी unit है क्योंकि हम already latent heat में mass को mention कर चुके हैं कि वो unit mass होना चाहिए so strengths यह liquid जो लिया गया है वो unit mass liquid है और उसको हम जो heat दे रहा है उसको जो required heat है जिससे वो पूरी तरसे वैपर में change हो रहा है देखिए यह diagram में आपको दिख रहा है पर कब at boiling point उसके boiling point पे स्टेंट सी है थोड़ा सा point हमें ध्यान देना चाहिए otherwise definition में जो है perfection नहीं आ पाएगी the amount of heat required to change unit mass of liquid into vapor at its boiling point देखिए यहां पर leak भी दिया है मैंने और यहां मैंने mention भी किया है कि हम unit mass of liquid को जो energy देते हैं तो वो required energy जो उसके boiling point उसे वैपर में convert कर देती है वो latent heat of vaporization कहलाती है so call the latent heat of vaporization of a liquid so students I think यह definition तो बहुत simple सी आपने clear करी लियोग इसको अब यहां हम देखते हैं कुछ facts जैसे latent heat of vaporization of steam is 536 calorie per gram students में एक बात प्यादा दूँ कई बार ऐसी teacher से questions कर लेते हैं कि क्या गर्म पानी किसी के उपर गिर जाए या उसके contact में vapor आ जाए तो कौन सी चीज से ज़्यादा उसे पेन होगा obviously उसे vapor से comparatively hot water से ज़्यादा पेन होगा क्योंकि vapor में 536 calorie per gram extra latent heat present है जो उसकी skin को मिल जाएगी और उसकी skin और बुरी तरह से जलेगी so strengths हम यहां कह सकते हैं 1 gram of water requires 536 calorie heat to convert into the vapor at its boiling point 100 degree centigrade 100 degree centigrade पे पानी है तो उसके लिए वो required heat जो उसे vapor में convert कर देगी वो उसकी कहलाएगी latent heat of vaporization strengths यहां अदिये में SI unit के अंदर इसकी latent heat of vaporization को देखते हैं तो steam के लिए होती है 22.6 into 10 raise to power 5 joule per kg यह छोटे-छोटे points होते हैं जो हमारे numericals के लिए या हमारे और भी अगले questions के लिए important होते हैं so strengths अब हम आगे बढ़ते है latent heat of fusion की तरब latent heat of fusion में देखिए strengths यहां पर मैंने solid को शो किया हुआ है और उसका भी mass unit है सिधी सिधी बात है यहां पर solid है तो melting point important factor होगा पिछली बार liquid था तो वहां पर boiling point important था तो heat required for unit mass solid at melting point which converted into liquid is known as latent heat of fusion यह strength हमको समझ में आरी बात एक बार फिर आपको हिंदी में explain करता हूँ कि unit mass का कोई solid हो और उसे melting point पे रखा गया हो और उसको जितनी heat की requirement हो जिससे वो liquid में convert हो जाए उससे हम latent heat of fusion कहेंगे और यहां देखिए यहां mention भी किया हुआ है the amount of heat required to convert unit mass of solid into liquid at its melting point is known as latent heat of fusion छोटी सी definition है और easy आजाएगे आपको latent heat of fusion देखिए latent heat of fusion of ice 80 calorie अब देखिए strength से दो पॉंट्स हमें memory में रखना बहुत जुरूरी है अभी हमने देखा vapor के लिए 536 calorie per gram था और यहां पर ice के लिए 80 calorie per gram दिया गया है it means 1 gram of ice required 80 calorie heat to convert into water at 0 degree centigrade यहां 0 degree centigrade उसका melting point है strength तो है melting point पर ही उसको देना होगी हमें energy इसकी ऐसा unit भी हम देखें तो वो हमें 3.33 into 10 जूप जूल पर kg मिलती है strength I think strength आपको यह clear हो गया होगा यदि आपको यह clear हो गया है तो strength इसको एक बार रिवाइस करके लिख कर देख लें तो perfection आजागा so strength अब बिना देरी के शुरू करते है water equivalent को water equivalent strength क्या चीज़े देखिए amount of water that requires same quantity of heat to raise the temperature by 1 degree centigrade as the body needs for 1 degree centigrade temperature is called water equivalent of the body strength water equivalent क्या चीज़े देखिए यहां पता है amount of water that requires वो water का amount जिसको एक heat की जरूरत है अपने temperature को 1 degree centigrade बढ़ाने के लिए जितना की किसी दूसरे object के 1 degree centigrade बढ़ाने के लिए जो heat की जरूरत होती है उतनी heat से हम जितनी quantity के water का हम 1 degree centigrade temperature बढ़ा सकते है वो हमारा क्या होता है water equivalent होता है तो यहां पर it is denoted by W इसको हम W से capital W से denote करते है let Q is amount of heat required to raise the temperature of mass M of a body throat delta T degree centigrade then del Q equal to MS del T तो हमारा पढ़ावा formula है strength हमार लिए कोई नहीं बात नहीं है लेकिन है बात वहीं थी कि हमें कहा गया था कि temperature 1 degree centigrade तो delta T की value हमें कितना रखना होगा 1 degree centigrade को हम पूट करना होगा तो strength यहां मैंने delta T की जिके 1 पूट किया हुआ है तो आप देख रहा है कि delta T की जिके पूट करने से हमें सिर्फ MS मिल रहा है तो MS जो हो गया अब वो हम delta Q नहीं कह सकते है क्योंकि delta Q तो MS del T है delta T हट चुका है जिसकी value हमें 1 degree centigrade रख दिये तो एक नया हमारे पास quantity मिल रहा है MS तो हम उसको क्या कहेंगे W और था तो water equivalent so strength del Q equal to W यहां आपने देखा यहां यही value हमने यहां पर रख दी क्योंकि यह जो value है यह हमने यहां फार्मले में पुट कर दी है the water equivalent of a body is a product of mass and specific of material of the body देखें यहां दोनों चीज़े दिख रहे हैं यहां आपको mass भी दिख रहा है into S दिख रहा है मतलब M यहने mass of the body दूसरी बात S यहने specific of the body दोनों चीज़े इनका हमने product कर दिया तो हमें एक नई quantity मिलती है that is known as water equivalent so strength छोटी सी definition है आप easy study कर सकते है so strength बिना देरी के शुरू करते हैं transmission of heat को so strength transmission जो है वो क्या है मैं आपको बता दूँ कि जब हम किसी object को heat provide करते हैं तो उसमें heat जो होती वो उसी place में नहीं होती जहां हमने इसको provide की वो आगे बढ़ती चली जाती है तो heat का आगे बढ़ जाना किसी objects में आगे बढ़ जाना वो तीन तरीके से होता है वो तीन तरीके जो होते हैं एक यहां mention किया है हमने conduction दूसरा convection और radiation अब बात यह है कि यह काफी detail topics है तो हम लोग सबसे पहले आज हम conduction को देखेंगे conduction के जितने facts हैं उसकी जितने terms हैं उन सबको study कर लेंगे जब यह complete हो जागा तो फिर हम convection पर आएंगे और convection को भी इसी तरीके से पढ़कर last memory edition पर पहुचेंगे फिर इनके logic questions को भी देखेंगे so strengths यहां पर हम सबसे पहले शुरू करते है conduction अब conduction देखिए strengths क्या है suppose यह एक हमारे पास conductor है मैंने इसको इस tip के पास heat को provide की तो heat यहां से flow करना start करेगी और up to end तर flow करेगी यह बात बिलकूर ठीक है कि यहां जहां मैं temperature provide करा रहा हूँ वहां heat सबसे अदा होगी लेकिन धीरे धीरे heat आगे बड़ेगी लेकिन जितना temperature यहां होगा उतना temperature last end पे नहीं होगा तो यह कैसे होगा strengths आपको मैं practically बताता हूँ कि मान लिजिए यह कई atom से मिलकर बना हुआ है पहले जिन atom को हमने heat provide की वो atom अपनी heat अपने neighbor atom को देदेगा neighbor atom अपने neighbor atom को देगा इस प्रकार से heat neighbor atom से होते होते आगी की और बढ़ना शुरू हो जाएगी वो ही यहां पर मैंने यहां mention किया हुआ है देखिए हम language को देखते हैं ताकि यह clear हो जाए conduction हर molecule अपनी heat next molecule को देदा है and thus heat flows from one end to other end of the substance इसलिए heat जो होती है वो एक molecule से दूसरे molecule की और बढ़ने लगती है आगी की और चलने लगती है और students देखिए दागराम आपको और ज़्यादा clear करतेगा यह diagram में ने देखिए बता है कि यह एक पूरा substance है जिसको हम बना है और यहाँ पर जो आपको spherical way में दिख रहा है circular यह जो है मेरे molecules बना है अब देखिए मैंने इस end पर यह heat दिए तो पहले molecule को heat मिल रही है वो heat अपने neighbor molecule को दे रहा है और its heat to next molecule देखिए जब हम किसी substance को heat करते है तो अपना जो molecule heat को gain कर रहा है वो अपने next अपने neighbor molecule को heat transfer कर रहा है तो next molecule को heat transfer कर रहा है तो heat हमें आगे बढ़ती चले जा रही है इस तरीके से heat का आगे बढ़ना ही conduction होता है strength तो आपको यह conduction clear होगा होगा conduction क्या है इस तरह का mode heat transmission का जिसमें molecule अपनी heat को next molecule तक transfer करता है अब यह जो होता है strength यह तीन तरीके से इसमें हम categorize कर सकते हैं substance को कि यह transmission किन किन में किस परकार से होता है तो देखिए पहले good conductor of heat कुछ ऐसे substance भी होते हैं strength जिसको हमें heat देते हैं तो उसमें heat बहुत भीतर ही तरीके से एक से आगे अपने path पर चलती है याने उसमें भीतर ही के साथ heat transfer होने लगती है कुछ ऐसे होते हैं जिनमें मुश्किल के साथ heat transfer होती है और कुछ ऐसे होते हैं कि जब हमने heat दी उससे hit आगे ही नहीं बढ़ पाती क्योंकि वो बिल्कुल भी allow नहीं करते हैं आगे hit को pass करना तो तीन प्रकार की हमारी categories है वो हम यहां देखेंगे पहली good conductor of hit good conductor of hit वो होंगे वे conductor होंगे जिनको हम hit दे रहे हैं तो वे readily अपनी hit को आगे molecules के through transfer कर रहा है तो यह हमारे पास सारे good conductors होंगे देखें यहां पर the substance through which hit flows quickly hit आगे जा रही और बहुत तेजी से जा रही hit flows quickly तो quickly word यूज़ कर रहा है उसे हम क्या कहेंगे good conductor जितने सारे utensils होते हैं जो kitchen में होते हैं वे good conductors हम hit तो कि उनको हम hit provide करते है food preparation करने के लिए तो वो hit सीधे food को transfer कर देते हैं मतलब वो हुए दो good conductor of hit इसमें देखें एक्जामपल दिया है कि metal सारी जो होती है वो hit conductor होती है लेकिन silver सबसे बहतर hit conductor होता है आपको यह भी पता होगा कि electricity के लिए conductor भी silver ही सबसे अच्छा होता है और hit के लिए भी silver ही सबसे best होता है अब इसी प्रकार bad conductor of hit bad conductor वो है जो अपने अंदर से hit allow करते हैं पास होना लेकिन बहुत धीरे-धीरे देखें the substance through which hit flows not easily easily पास नहीं होती is called bad conductor of hit example glass और wood glass गर्म होगा लेकिन बहुत धीरे-धीरे या बहुत कम temperature गरेगा wood के साथ भी ऐसे होता कि इसको temperature बिलकुल भी मतलब ऐसा नहीं होता जैसा metal में होता है temperature गरेण करती है लेकिन बहुत थोड़ा सा और बहुत धीमे-धीमे तो यह होते है bad conductor of hit लेकिन कुछ ऐसे होते है non conductor of hit जिसको हम insulator के नाम से जानते है insulator साब जानते है जो MPP की pole lines होते हैं उस पे जो चीनी मिट्टी के होते हैं ceramics के बनेवे होते हैं वो सब insulator होते हैं जिनके through electricity आगे wire के through pass होती है so substance which do not allow to pass hit through from them are not conductor of good insulator सबसे बड़ी बात ही है कि वे substance which do not allow to pass hit through them अपने में से hit को pass नहीं होने देते called non conductor उनको हम non conductor भी कहते हैं of hit, hit के non conductor और insulator उनको दूसरे word के रुप में हम क्या कहेंगे insulator जैसे हुआ ebonite और asbestos ebonite आप देखते हैं cooker वगरे देखते हैं pan के handle या cooker के handle पर जो black color का strip लगा होता है वो ebonite होता है और asbestos भी इस परकार का metal होता है जो अपने अंदर से hit को pass नहीं होने देता है तो students ये conduction की तीन time हमने इजी ली देखी अब students हम देखते हैं एक इस से related और important path वो होती है variable and steady state variable words से हमको पता लगता है जो change हो रहा है वो variable होता है और steady है जो अपनी जगे पर रुका हुआ है वो steady होता है अब ये state of temperature है ये हम variable उसको और steady के रूप में देख रहा है लेकिन किसकी? state of temperature अब देखिए variable state यहाँ पर मैंने एक diagram बना का रखा हुआ है आप देख रहा है इसमें मैंने burner को जिस corner पर रखा है जिस end पर रखा है वहाँ पर आप shade देख रहा है dark red उसके पास थोड़ा सा light pink टाइप दिख रहा है उसके बाद और light होगा है लास में हमने कोई color show नहीं किया तो यहाँ यह बताएगा है कि हम इसको heat दे रहा है यहाँ से तो यह part heat absorb कर रहा है यह वो state है जिसमें conductor अपनी heat को absorb कर लेता है absorb करने के बाद बाकी conduction तो होगा उसके अंदर लेकिन heat को absorb कर रहा है अभी absorb कर रहा है वो continuation में है बन नहीं किया अबसाब करना वो continuation में चल रहा है इसलिए उसके हर part का temperature भी क्या होगा अलग-अलग होगा तो देखी यहाँ वेन वन एंड अप मेटल रॉड इस हिटेट the heat flows from hot end of rod to cold end hot end से cold end की और heat जो होती फ्लो करती है by conduction किस के दोरा? conduction के दोरा in this situation every section of the rod absorb heat इस situation में हर part जो होता है metal rod का वो heat को क्या करता है? absorb करता है इस ही को हम क्या कहते है? variable state of temperature मतलब मैं बात यह रही in sentences में कि एक तो heat conduction से इसके अंदर flow करेगी दूसरी बात इसमें heat absorb होगी और हर part का temperature अलग-अलग होगा इसे ही हम क्या कहेंगे? variable state कहेंगे इसको हम एदी एक छोड़ी definition के रूप में देखें the state of substance in which every section of rod absorb heat is known as variable variable और variable state of temperature variable state of temperature से कहेंगे अब steady state अब steady state क्या है? steady state जो होती वो initial state नहीं है हम किसी जो है conductor को गर्म करना है रगातार heat दे रहे हैं से तो heat उसके मतलब conduction के तुरू one end से दूसरी end के और चली जा रही है चली जा रही तो क्या हो रहा है? कि उसका temperature change हो रहा है जहां जितना temperature है वो उतना वही constant रह जाता है क्योंकि अब इसने heat को अबसाब करना बंद कर दिया है वो अली heat वो अली जो state है वो हमें steady state कहना पड़ती है और उसे हम steady state of temperature कहते है क्योंकि यहां पर temperature जो है बढ़ नहीं रहा है और heat भी absorbed नहीं हो रही है और हर पार का temperature अलग-अलग है So when one end of metal rod is heated then after some time the temperature of every section of rod becomes constant हर section का temperature क्या हो जाता है? constant हो जाता है and no heat is absorbed by any section of rod और अब इसमें हम conductor के किसी भी section में heat को absorb नहीं करवा पा रहे है वो heat को absorb नहीं कर रहा है this state of temperature is known as steady state of temperature इसे हम steady state कहते है I think दोनों तो एक main जो इसका आपने conclusion निकाला हो यह है कि variable state में heat absorb होती है और steady state में heat absorb नहीं होती है So strengths, I think यह आपको समझ में आ गाया होगा strengths बिना देरी किया शुरू करते है coefficient of thermal conductivity strengths यहाँ पर देख रहा है आप एक diagram में एक diagram में यहाँ एक conductor शो किया गया है इस conductor में आप देख रहा है कि इसकी length L है और इसका area of section A है area of cross section जिसको कहते हैं A है और यह दि हम इसको heat provide करते हैं heat provide करने से इसके one end पर T1 और दूसरे end पर T2 temperature बनता है क्योंकि मैंने आपको steady state में प्रिवेस वीडियो में बताया था कि हर end पर temperature different होगा क्योंकि temperature इसलिए different होगा क्योंकि steady state में temperature जो flow कर रहा था वो सब अलग-अलग parts पर अलग-अलग temperature को divide करेगा so strengths यहाँ पर पहले पर T1 है दूसरे पर T2 है अब हम यहाँ पर इसी code detail में जो मैंने आपको बताया है वहाँ पर लिखा हो आप समझ लेंगे let a uniform metal rod has area of cross section A यह देखी uniform metal rod है जिसका area of cross section A है and length is L और इसकी length कितनी L है amount of heat q is flowing from one end to another इसको हम q heat दे रहे है जो इसके one end से दूसरे end तक flow कर रही है temperature at the one end is T1 यहाँ के temperature T1 है और दूसरे end का temperature क्या है T2 है the time for heating rod is T इसको गर्म होने में इसको hit करने में हमें time कितना लग रहा है T लग रहा है then अब यहाँ पर हमें वो समझना है वो सारे factors कि कौन-कौन से factors यहाँ पर इसके लिए useful है तो देखी amount of heat यहाँ पर आप देख रहे है amount of heat of rod is directly proportional to area of cross section of rod देखी हीट दे रहा है heat ही सभी के साथ factor मतलब जो है अपना relation show कर रही यहाँ पर so यहाँ पर हम heat को कह रहेते हैं del q is proportional to area of cross section of rod area of cross section हमने भी बता है कि वो A होता है हम इसको equation first दे देंगे अब student इसी प्रकार से फिर वह बात amount of heat flowing in rod is directly proportional to temperature difference of both ends दोनों ends के temperature difference के proportionate होता है तो del q यहाँ फिर देखते हैं del q is proportional to T1 minus T2 यहाँ पर हम दोनों के temperature के difference को बता रहे हैं क्योंकि यह temperature difference की दोनों का temperature difference के proportionate होता है तीसरी बात वहीं फिर आ रही है कि amount of heat of flowing is directly proportional to time for hitting, जो time लग रहा है, इसको hit होने के लिए, उसमें, so del Q is proportional to time, यह T, देखिए, यहाँ पर T1, T2 हमने capital ले लिया है, और time को हमने T small से represent कर दिया है, दूसरी बात, फिर अब जो last point है हमारा, amount of heat flowing, वो जो hit flow कर रहे है, वो proportional है, inversely proportional to the length of the rod, length of the rod के inversely proportional है, तो यहाँ inversely proportional होगा, so del Q is proportional to 1 upon L, यहाँ से हमें second equation, यहाँ third equation, और यह fourth equation है मिल जाती है, यह 4 equation, हमें 4 point है याद रखना है, ध्यान रहे हैं, 3 point हमारे directly proportional से है, वो कौन-कौन से हैं, देखिए, एक area है, एक temperature difference है, एक time है, जिसमें heat हो रही है, वो अपनी rod हमारी कर्म हो रही है, और एक जो inversely proportional है, वो length है, इन 4 equation को हम यह दी combine करते हैं, तो 4 को combine करने से हमें मिलेगा, del Q is equal to, सबसे पहले, area of cross section, फिर temperature difference, temperature difference, फिर time of hitting, और at last L, जो length है, अब यहाँ पे proportional का sign है, तो proportional का sign हटाने के लिए हम जानते हैं, हम एक constant लगाएंगे, constant use करेंगे, so del Q is equal to K A, T1 minus T2 into T upon L, यह देखिए constant हमने K लगा दिया है, जो constant है K, अब यहाँ पे हम उसके detail देंगे, K is a constant, काल coefficient of thermal conductivity, इसी को हम क्या कहते हैं, coefficient of thermal conductivity कहते हैं, इसके हम individual value भी निकाल सकते हैं, अब उसके लिए देखिए, मैं यहाँ पे कुछ terms, conditions दी हुई, ताकि हम इसके definition को बना सके, strengths देखें हैं यहाँ पे, कि हम area plus section 1 ले ले, और मान लें कि temperature difference, 1 degree centigrade हो रहा है, और length भी उसकी unit है, और time भी उसको 1 second ही लगा हीट होने में, यहनों सारे factors हमने unit लिए वे हैं हैं अब देखते हैं हैं यहाँ पे, यह दि हम value put करें, तो देखिए del q equal to k, a की value हमने 1 unit square ली हुई है, temperature difference हमारा 1 degree centigrade है, और उसका time 1 second है, और upon में length भी कितनी है 1, इन सब को हम simply multiply करके देखते हैं, तो हम सब देख रहा हैं कि del q equal to k आ जाता है, so strengths यहाँ पे del q की value हमें k मिल रही है, अब हम इसको define कर देते हैं, कि किस तरीके से हम इसको use कर रहे हैं, देखिए मैं आप simple से आपको अपनी एक language बताता हूँ, फिर हम इसको definition की language पर भी इसको पढ़के देख लेंगे, कि यदि हम एक ऐसा conductor लें जिसकी length unit हो, उसका area cross section भी unit हो, और उसको hit दें, तो उसके अंदर temperature difference भी unit आए, और इसे hit होने में time भी लगेगा, unit second यह नहीं one second ही लगेगा, तो इसमें जो हमने hit provide किये, उसका magnitude ही हमारा thermal coefficient, coefficient of thermal conductivity कहलाएगा, तो यह थुरा साम को देखना है हैं अपर ध्यान से, अब इसी को definition को हम नीचे देख रहा है, coefficient of thermal conductivity is numerically equal to the amount of heat, देखिए, coefficient of thermal conductivity is numerically equal, numerically equal है उस heat के, amount of heat के, flowing in unit length and unit cross section rod, उस length में, उस rod में flow कर रही है, जिसकी length भी unit है और area of cross section भी unit है, for one second और कितने second के लिए, one second के लिए flow कर रही, यह temperature difference of both ends of rod is unit degree centigrade, यदि उसको flow करने से, उनके temperature difference भी क्या हो जाए, unit हो जाए, तो इस प्रकार से इसकी definition भी यहाँ बन जाती है, strengths, अब unit of k हम निकालते हैं, हमको इसकी unit निकालना है, तो obviously हमें देखना पड़ेगा, कि k हमारा formula क्या बना था, सबसे पहले हमने देखा था, q equal to k a t1 minus t2 into small t upon l, यह strength हमें formula मिला था, उस चार conditions को लेके, अब इससे हम k की value निकालेंगे, तो obviously हम पहले cross multiply करतें, तो देखेंगे आप, q का l में cross multiply हो गया, k a t1 minus t2 into t, हम इससे k की value निकालें, तो k की value निकालेंगे, तो यह k की value निकालेंगे, तो जो k का coefficient है, वो हैं upon में आजाएगा, तो देखें, q l upon a t1 minus t2 into t, यह k के हमें definition मिल जाती हैं, यह k की value मिल रही हैं यहाँ पर, अब यह दिए हम इसकी unit निकालें, हम सब जानते हैं, की k वैसे लिखेंगे, और q, q की unit क्या है, q की unit हमारे energy से मिलती है, जूल है हमारा यहाँ पर, तो जूल लिख दिए हमने, l, l length ही है, तो उसमें हम, क्या लेंगे, मिटर लेंगे, और यहाँ पर, और a मिटर स्क्वेर है, t1-t2, यह temperature difference Kelvin में है, और time का जो है, वो second है, अब students, यह हम इसको यहाँ solve करेंगे, तो आप देख रहे हैं, की meter का square यह उपर, तो जूल तो अपनी place भी रहेगा, यहाँ पर, meter की power 2 minus उपर जाएगी, तो meter की power minus 1 बन जाएगी, यहाँ power 1 है, नीचे सा 2 power जाएगी, यहाँ जो power इसमें से minus होगी, तो वो power minus 1 हो जाएगी, Kelvin की power 1 है, second की power भी 1 है, यह भी उपर जाएगे, तो यह obviously क्या बन जाएगे, Kelvin inverse and second inverse, तो यह हमें मिल जाती students, इसकी limit, और इसकी पूरी unit जो है हमें, और यह हमें मिल जाती इसकी unit, और यह unit इसकी हमने determine कर ली, तो students, आपको unit निकालना भी समझ में आगे बाएगे, यह question एक साथ ही होता है students, कि हम thermal coefficient, हमको simple सा question पूर्ट कर देगा वा, कि what is thermal conductivity of, या what is coefficient of thermal conductivity, तो students, हमें उसके सारे points, उसका diagram, उसके details, और हमें unit भी निकाल के इसमें देना होगी, साथ-साथ में आप हम इसका dimension formula भी निकाल लेते हैं, अब dimension formula में आप देख रहे हैं, कि वही formula फिर से मैंने ले लिया, k equal to ql, a t1 minus t2 into t, अब q, q के लिए dimension formula हमारा, m1, l, 2, t minus 2 होता है, और l के लिए हम l लेते हैं आपे, देखें आप, l के लिए हमने l लिया length, और a, area cross section है, तो उसके लिए l square लेंगा, obviously, t1 minus t2 वो Kelvin है, और time को हम t से represent करेंगे आपे, अब students यहाँ आप देख रहे हैं, कि यहाँ पे l की power 1 है, और यहाँ l की power 2 है, कि यहाँ पे, बाकि फेक्टर से, m भी वही है, t minus 2 है, आप आउन में l square, और l square, यह l square अपनी place पे, k और t भी अपनी place पे हैं आपे, अब students देखें, कि m तो यहाँ है, यह नि तो m को में as it is लिख रहा है, लेकिन l की power 2 है, tl की power 2 उपर जाके minus करेगी, तो वह बन जाएगा 1, और यहाँ से k भी जाएगा उपर, तो k inverse हो जाएगा, और t की power 1 जाएगी, तो minus 2 और minus 1 होके minus 3, यह इसका हमको dimension formula मिल जाता है, m1, l1, k minus 1, t minus 3, so students इसके साथ साथ हमने यह देखा, तो यहाँ आप देखें, a rod of metal has length 2 meter, and radius is 0.1 centimeter, अब strengths, यहाँ पर numericals में एक बात ध्यान रखने की होती है, कि इसमें दोनों बार units, या तो पूरी तरह से SI हो, या पर CGS में हो, यहाँ आप देख रहे हैं, कि इसकी metal की length जो है, meter में देए हुई, और उसकी जो radius है, वो सेंटीमिटर में देए, साधेन रखे, जल देली में गलतियां होती, उनी पर हमें जो है, उसनी को concentrate करना, ताकि गलती ना हो, ताकि नुबरिकल को बहतर से कर सके, वन आप इट्स end is at 300 degree centigrade, अब इसके एक end का temperature देदे है, 300 degree centigrade, rate of flow of heat from uniform cross section is 0.4 calorie per second, अब यह rate देखिए, यहाँ पर cross section पर rate of flow दिया हुआ है, यहाँ पर इस word को फ़ड़ा ध्यान देना, rate of flow, rate word जहां भी आता है, तो वहाँ पर T से डिवाइड होता है, तो यहाँ हमको देखना पड़ेगा, कि rate of flow यहने क्या होगा, k की value पर उसने हमें दे दिये, k equal to 0.18 calorie per second centimeter degree centigrade stretch, तो यहाँ पर हम given में पहले लिख लेते हैं, नुमरिकल की पहली step यह होती, कि पहले हमें उसे बढ़ लेना चाहिए, और उसके givens को सब लिख लेना चाहिए, अब देखिए rate of flow of heat q upon t दिया हुआ, मैंने आपसे कहा था क्योप on t होगा, और उसकी value हमें दिये 0.4 calorie per second, ए, area of flow section यहाँ पर है नहीं, तो एक की value हम निकाल लेते हैं, पायर square से, क्योंकि rod है, उसका area पायर square से determine होगा, तो पाय की value 3.14 रख दिये हमने, आर की value उसने 1.5 centimeter में दिये हुई, वो centimeter में हमने convert, centimeter में रहने दिया और उसका square करा, तो 1.5 का square होगा, 2.25 उसको 3.14 से multiply किया, तो वो होगा लगबग 7, अब यहाँ पर length जो meter में दिती, उसे हम centimeter में convert कर रहे हैं, हम यहाँ पर meter में use न करके, इसको काई में convert कर था centimeter में, और temperature centigrade एक end का दिया है, और दुसरे end का हम से पूछा है, अब इसको हम formula पर लेते हैं, तो formula पर हम लेंगे, तो अब देखिए, हमने, सब ने देखा है, कि Q equal to K A T1 minus T2 into T upon L, यह हमारे पास formula है, अब फिर यहाँ हमें एक बात सोचने के आती है, कि हमसे उसने एक word यूज किया है, हमने numerical में, कि rate of flow of hit, मतलब Q upon T, अब यहाँ तो हमारे पास Q है, हम इस T को इसके upon में ले लेते हैं, इसके upon में लेंगे, तो Q upon T equal to K A T1 minus T2 upon L, सो इस्टेंट्स, यह हमारे पास चीज आवे, Q upon T की value हमारे पास है, अब देख रहें, यहाँ पर 0.4 है, आप देख रहें, यहाँ पर 0.4, K की value इसने दी हमें 0.18 calorie, के सबसे यहाँ पर value दी है, यहाँ से मैंने यहाँ से पूरी पिक की है, और यहाँ की प्लेस पर रख दिया, area cross section की बात करें, तो area cross section हमने निकाला है 7, वह हमने 7 लिख दिया, और temperature difference के लिए, सबसे पहले T1 उस temperature की जो बड़ी value है, तो बड़ी value हमारे पास है 300, और दूसरी value हमें find करना है, हमने T2 as it is लिख दिया, और उसकी length जो है, वो 200 centimeter आई है, तो 200 इसने प्लेस कर दिया, अब strength, यदि हम cross multiply करने, तो 0.4 को हमें 200 से multiply करना होगा, और इसको हम into कर लेंगे, 0.8 को 7 से, तो 1.26 approx आएगा, और 300 minus T2, यह हमने step as it is लिख दी, अब 0.4 से आप 200 को into करते हैं, literally 50, वो 50 के असपास 50 होगा, और 1.26 को आप अंदर into कर देंगे, यह जैसे भी आप कहें, तो इसको यहां हम देखेंगे, 1.26 into 300 minus 1.26 into T2, अब यहां पर हम लोग करके देख लेते हैं, कि 1.26 और इसको 3 से into कर लेते हैं, 300 हैं पर 3 को ले रहा हूँ, 3, 6, 18, 3, 2, 6 and 1, 7, 3, 1, 3, decimal 3.78 और 2, 0 लग रहा है, तो 378 हो जाएगा, तो 50 equal to 378 minus 1.26 T2, यह minus का 1.26 को हमें लेटेंट साइट पर ले आते हैं, तो वो plus का हो जाएगा, और 378 में से, इस 50 को इदर ले आते हैं, तो माइनस हो जाएगा, अब इस ट्रेंट से 1.26, 378 में से 50 को माइनस करेंगे हम, तो obviously कितना बचना चाहिए, 328, अब यहाँ T2 भी है, हमें T2 के value निकालना है, तो T2 equal to 328 upon 1.26, यह हम इसको इसे डिवाइट करेंगे, तो एप्रोग्स यह आएगा, 236.5 degree centigrade, सो इस ट्रेंट सी यह इसका एंसर हो जाएगा, कि दूसरे एंट का temperature 236, और अभी हमने देखा है था, कि पहले एंट पर temperature ज़्यादा होता है, फर्स्ट एंट पर temperature ज़्यादा होता है, फिर heat flow करती है, और फिर second एंट तक जाती है, यदि steady state आ जाती है, तो फिर इसका और इसका temperature में difference तो आता है, क्योंकि यहाँ ज़्यादा है, आप देख रहे हैं कि area cross section same है, और इसे हम Q energy दे रहा है, heat energy हम provide कर रहे हैं इसको, तो उससे उसके एक सीरे का temperature, एक corner का temperature, एक end का temperature T1 है, और दूसरे end का temperature T2 है, और उसकी length L है, और strengths इस दोरार हम देखते हैं, कि हमने इसको कितनी heat दी, तो इसमें temperature difference किया आएगा, temperature difference हम जानते हैं, कि हमारे पास जो बड़ा temperature है, वो T1 है और छोटा temperature T2 है, तो temperature difference T2 माइनस T1 नहीं होकर, T1 माइनस T2 होगा यहाँ पर, तो T1 माइनस T2 है हमारा temperature difference होगा, strengths, और साथ में हमें यहाँ पर देखना पड़ेगी, आप किसी words के formula को बार बार उसको देखें, तो वो definition बनाने के लिए बिल्कुल पूरी तरह helpful होता है, बजाए इसके कि हम पूरा theory part पड़ें और उससे रठते बेठें, हम समझे नहीं पाएंगे, इस formula को देखें आप मैं आपको बताता हूँ, देखें, यहाँ ratio दिया आई है, अपाउं का सहरे हम ratio से यहाँ पर ले रहे हैं, और उपर देखें किया लिखा है, temperature difference between two ends of the rod, दोनों ends के, रोड के दोनों ends का temperature difference, और उसका ratio किसके साथ, rate of flow of heat, इसकी definition कैसे बताएंगे, the ratio of temperature difference between two ends of rod, and rate of flow of heat is known as thermal resistance, so strengths, यह हो जाती है हमारी definition, और definitions हम clear कर चुके हैं, अब definition के base पे हम लोग इसके आगे, इसके mathematics points को यहाँ पर solve करेंगे, तो देखिए strengths, यहाँ आपने देखा, कि let length of rod is L, अभी हमने देखा था कि उसकी total length L है, और उसका area procession है, जो हम mention नहीं किया गा है, कर दिया है, let length of rod is L, and temperature at the both ends is T1 and T2, Q be the amount of the heat flow from in it, in T time, T time में इसके अंदर heat Q flow हो रही, क्योंकि हमें इस rate को find करना है, तो time Q हमें ज़रूरत होगी इसमें, so temperature difference की बात करें, तो temperature difference होगा T1 minus T2, जो मैंने आपको भी बता है, और rate of flow of heat, वो Q upon T होगा, क्योंकि rate word use हो रहा है, no doubt इसमें T से हमें divide करना होगा, अब देखिए according to formula, according to formula हमें कह रहा है, कि thermal resistance, thermal resistance को हम R से represent कर दें, मान लिजे, तो उस पे temperature difference है, T1 minus T2, और upon में rate of flow of heat, क्योंकि हमने formula में इसी को पढ़ा था, कि the ratio of temperature difference of both end and rate of flowing of heat, इसी के ratio को हम thermal resistance केते हैं, तो देखिए मैंने temperature जो difference है, जो मैंने आपको एं मेंशन किया था, यह मैंने numerator में रख दिया है, और rate of flow of heat है, फार्मूले करदिंग उसे denominator में रख दिया है, अब सिटेंट सीदिए हमां आगे देखते हैं, तो R equal to, यह T उपर क्योंड चला जाएगा, T1 minus T2 into T upon Q, यह हमारा formula आगा है, इस formula को हमें अच्छा formula मान सकते हैं, क्योंकि हमारी SI units निकालना है, या हमें dimension formula निकालना है, तो वो यही formula है, जो हमें सब निकाल के देने वाला है, यही formula, लेकिन इसको हमें आगे बढ़ा ना है, क्योंकि यह पूरा formula है, लेकिन इसको हम आगे बढ़ा कि इस definition को थोड़े चोटे point of view पे देखेंगे, और study करेंगे, तो हमने Q की हमने, यहाँ पर value देखें, अब putting value of Q, अब Q की जो value होती है, आप जानते हैं, यह Q की value Q equal to K A T1 minus T2 into small t upon L, यह Q की value है, अब यह जो value हमने Q की लिए है, यहाँ से, यह वाली Q की value, इस formula हम Q की place पर रखेंगे, तो इस formula हम Q की place पर रखने पर हमें क्या मिल रहा है, वो देखें आप, so r equal to t1 minus t2 into t upon में q value को हम put करेंगे ka t1 minus t2 यहाँ पर t1 minus t2 into t upon l abstance natural r equal to t1 minus t2 तो यह से अपनी place पर रहेगा into t और यह उपर जाएगा l upon में ka t1 minus t2 into t देखे t से t cancel हो रहा है यहाँ पर t1 minus t2 से t1 minus t2 cancel हो रहा है so strengths यहाँ से हमें देख रहे हैं कि हमने जो cancel कर दी terms t को cancel कर दे t से t1 minus t2 को t1 minus t2 से तो हमें r की जो value मिलती है strengths r equal to l upon ka यह हमारा इसका second formula instance जो हमें r के लिए मिलता है और पहला formula मैंने आपको बताए था पहला formula हमारा जो था r equal to t1 minus t2 into q यह formula हमारा जो था जिससे हम SI units और इसकी dimension formula भी निकाल सकते हैं सो देखे अब इसकी SI unit की बात करते हैं हमने formula जैसे अभी बताया कि t1 minus t2 into q upon t r equal to t1 minus t2 into t upon q so students यहाँ पर आप देखें कि t1 minus t2 यह temperature का difference है और temperature का difference जो होगा degree centigrade में होगा जो है यहाँ देखी है mention कि unit of t1 minus t2 degree centigrade होगी obviously t जो होगा time का हम ऐसा unit में second लेते हैं तो हो second हमें यहाँ दिख रहा है और q जो है unit of q जूल में है वो तो obviously आपको clear है अब यह values में यहाँ put करता हूँ तो देखें आप r equal to t1 minus t2 की plus per degree centigrade t पर second और upon में q की plus पर हम लेंगे जूल so students यह हमारा इसका SI unit decide हो गया degree centigrade into second per जूल पर लेकिन हम थोड़ा साथ में change कर रहे तो हम एक चीज़ और भी ला सकते हैं देखें जैसे r equal to degree centigrade रहा और second को हम जूल के upon में ले आए जूल upon second यह जो second है कौन सा जो numerator में second हमें बताए गया है उसको हम upon में ले आए है तो वो upon में और आप जानते हैं कि जूल upon second हम लेंगे देखें जूल upon second तो वो होगा वाट तो इस प्रकार से हमें एक और फार्मूला है यहाँ पर एसा unit का मिलता है degree centigrade per watt स्ट्रेंट यह हमारी दोनों इसकी एसा unit हमें निकल गई है अब हम dimension formula के बात करें सो अब एक सोभाई के स्ट्रेंट कि यहाँ पर dimension formula में हमने वही फार्मूले को फिर सी उसकिया है और T1-T2 यह temperature है temperature को हम SI unit में Kelvin से यहाँ represent कर रहा है Kelvin से और T के लिए T और Q वह obviously हम सब जानते हैं कई पर हम यूज कर चुके है M1 L2 T-2 M1 L2 T-2 यह इस तरह से हमने इसको यहाँ रखा है अब आप स्ट्रेंट्स देखें कि है K अपनी प्लेस पे है तो K की पावर 1 AZT रखी हुई है यहाँ पर T की पावर 1 है लेकिन नीचे से माइनस 2 उपर जाएगा तो वह हो जाएगा उसकी definition कैसे बनती है वह सारा मैंने आपको mention कर दिया उसके साथ साथ आपने देखा कि हमारे पास दो फर्मूले थे और एक फर्मूल का यूज हमने बाकी uses जैसे SI unit अगरे निकालने के लिए किया या dimension formula निकालने के लिए किया तो इतना matter जो होता है अपने को यहाँ clear हो जात है वो है conduction जो हमने पहले previous lectures में cover कर लिया है अब यहाँ पर हम convection of heat देखना रहा है मैं फिर आपको remind कर दूँ कि यह सिर्फ liquid और gaseous medium में ही होता है तो देखिए extends यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ liquid और gaseous medium में जहाँ पर most important things होती है molecules तो देखिए यह diagram को आप देखे molecules बताए करेंगे absorb करने से उन में क्या होगा उनका वेट जो है lighter हो जाएगा lighter weight होने कारण वो कहां surface की और उपर की और आने लगेंगे जैसे वो उपर आने लगेंगे तो नीचे space empty हो जाएगा space empty हो जाएगा तो जो उसके उपर present molecules है जो ठीक उनके उपर होगे वो उनकी place occupy करने के ल चलता रहेगा तो उससे क्या होने वाला है कि जिन्होंने heat gain कर लिए जो lighter होगा है वो अपर surface पे यहां आ जाएगे और जिनकी अभी temperature जो है कम है वो नीचे की और continuously जाते हुए फिर से heat को gain करते हो उपर आने लगेंगे यह process continue चलता रहेगा और यही हमारा है convection of heat so strange diagrams ने आप आपको help कर दी कि convection क्या चीज होती है देखे diagram ने तो खेर कर दी लेकिन यहां पर एक बात और पी होती है वो है language कि हम इस language को चुकि बहुत सारे चीज़े हमारे दिल में होती है हमारे मन में समझ में आता है कि हमें क्या है लेकिन actually वहाँ है copy में तो हमें express करना है words में तो वह liquid or heat जो है gases को ही इस मतलब mode of transmission में हम यूज कर पाएंगे mode of transmission of heat by motion of molecules of liquid or gas from the part of one to another is called convection यहां पर इनकी motion होती है कि इनकी इन molecules के जैसे में आपको बताया था कि सबसे पहले heat gain करते है heat gain करने से इनका temperature बढ़ता है लेकि इनका weight light हो जाता है light weight होने कारण ही अपने surface को छोड़कर उपर की और आन लगते हैं और top surface पर पहुंच जाते हैं अब में जैसे बता है कि इसके ठीक उपर जो molecule होगा वो उसकी जगे को अप ले लेगा मतलब अक्यूपाय कर लेगा वही बात यहां पर लिखी हुई है in a container water is heated then water molecules close to bottom are heated first and being lighter being to move upward direction वो lighter हो जाते हैं और वही अप्व level के उपर वाले जब molecules है वो उनकी जगे को occupy करने के लिए वहां उस और आने लग जाते हैं so this moment of water molecules continue till the whole water attends same temperature और प्रोसेस एक बात तो दिमाग में आती है कि इस और आप बता रहा है कि यह molecules नीचे वाले उपर जा रहा है जिनका temperature बढ़ गया और वेट लाइट हो चुका है और नीचे वाले जो है ऊपर जा रहे तो ऊपर वाले नीचे आ रहा है यह तब तक चलता रहा है तो तक चलता रहिगा जब तक कि पूरे liquid का temperature एकजेसा ना हो जाये सारा temperature एक जजेसा ऑजया हर जोन का temperature सेम हो जइगा तब तक की process continue चलती रहगी तो उसे हम क्या कहता है kanvection of यह दो प्रकार का होता है, there are two types of convection of heat, natural convection और forced convection, natural convection क्या है, हम nature में कई चीज़ों को देखते रहते हैं, जैसे मान लिजिए, अचानक से सम्मूदर में तूफान आते हैं, या land areas में पी तूफान आते हैं, यह इस प्रकार से, और forced convection में हम लोगों ने बहुत practical चीज़ देख रह है, when heat flows through molecules of medium, due to change of density of different isn't of medium, medium में जब heat transfer होती है, तो उसकी density पर depend कर रही है, तो यहाँ density change हो जाने current, कहीं higher density हो जाती ही, कहीं lower density हो जाती, तो इस density change होने current, molecule जब मू करते हैं, तो उससे जो convection होता है, वो unnatural convection होता है, देखे, simple सी बात है, तो आपको brain में रखना ही है, कि molecule इसम induction में हम पढ़ चुके हैं, कि molecule मूह नहीं करते है, heat को मूह करना पड़ता है, वो transfer होती है, यहाँ पर वो मूह करेंगे, due to change of density, this convection is known as natural convection, इसको ही हम natural convection कह देए, storm and cyclones are example of natural convection, देखे, मिना भी आपसे बात की थी storm, क्योंग कहीं क्या होता है, जब temperature बहुत बढ़ जाता है, व वो उपर के रूट जाते हैं, वहाँ एक empty space सा बन जाता है, तो जिस zone पर जो density जादा होती है, वहाँ से जो air होती है, या molecules आप air होते हैं, वो उस space को fill करने के लिए उदर चलने लगते हैं, और इस से जो है, हमारे storms और cyclones बनने लगते हैं, तो यह जो चीज़ें, यह कहलात या pressure के दौरा उसे बाहर भेजा जाता है, ताकि room तक वो पहुच सके और room को ठंडा कर सके, अब देखी, इसी को definition point of view में क्या कहा गया, when the particles of medium is forced to move with fan and pump, particles को move किया जाता है, किसकी मदद से, fan और pump की मदद से, so flow of heat starts through the particles of medium, this convection is called force convection, इसको force convection कहते हैं, और air conditioning जो है, इसी principle पर work करता है, और इसी तरीके पर कारी करता है, so strengths, यहां हमने दोनों प्रकार के convection के kinds देख लिए, मैं आपको और कुछ चीजे बताना चाहता हूँ, देखी, यहां पर applications दिये हुए, some applications of convection, application of convection में हम देखे, कि हमारे घरों में, हम simple से अपने घरों का एक्जामपल लेते हैं, हम हमारे घरों में ventilations होते हैं, windows होती है, तो actually क्या होता है, कि जब घर में हम daily activities करते रहते हैं, उसमें खाना बनना भी होता है, बहुत सारी और चीज़े हम breathing, breathe out करते हैं, तो इससे क्या होता है, जो temperature है, बहुत बढ़ जाता है, तो temperature बढ़ने से क्या होता है, gases के molecules होते है, और room temperature को maintain कर देती है, कम कर देती है, उसका temperature थोड़ा सा, वही बात यहां लिखे हुई है, और question उसी भी बना हुआ है, rooms are provided with windows and ventilators, due to various activities, air inside room becomes hot, activities से करनी, air hot होती, and get polluted, और polluted भी होती है, this hot air rises up and escape out from ventilators, यही rise up होके, ventilators से बाहर निकल जाती है, to fill this empty space, fresh air enters room and doors, from rooms and doors and windows, देखो, rooms में कहां से आती है, windows or doors से, वह आती है, fresh air, और इस पकार से हमारे room का temperature, नॉर्मल से बनाता है, suffocation भी कम हो जाता है, मानसून इंडिया, देखिए, इंडिया के मानसून भी इसी वे से होते हैं, बतलब हमारे जो मानसून हवाएं होती है, वो इसी तरीके से प्रोडूस होती है, और हमारे zone के और आती है, we know, specific of water is more that of the soil and rocks, okay, in summer medium, land becomes hot quickly than the Indian ocean, देखिए, summer में क्या होता है, medium land becomes hot quickly than the Indian ocean, Indian ocean से ज्यादा होती, तो अब क्या होता है, the air of land becomes hot as a result of rises up, अब land area की hot air ज्यादा गर्म हो जागी, तो वो rise up करेगी, और rise up करेगी, तो महाँ एक open space बनेगा, उस open space को feel करने के लिए, जो sea area की breeze है, उस और आने लगेगी, और ये क्या होगी, जब ठंडी होके समुद्र से आ रही है, तो वो क्या होगी, मानसून का वर करन लगी, और व the land become hot, दिन के समय में क्या होता है, कि land area का जो है, temperature बढ़ जाता है, और उस पे land become hot and more quickly than water, और comparatively water से land area जल्दी गर्म होता है, यह हमें ध्यान देना है, land area जल्दी गर्म भी होता है, land area जल्दी ठंडा भी होता है, comparatively water से, तो क्या होता है, जब हम देखते हैं, कि in a day, day में ज rise up होती है, देखे, उपर के और, और comparatively sea की जो है, उतनी जल्दी गर्म नहीं हो पाती है, तो क्या होता है, air in contact with the land become hot and rises up, to fill the space, cold air from the sea blows towards the land, which is called sea bridges, और इसलिए, समुदर के और से, जो हवाय आने लगती है, जो इस space को complete करने के लिए आती है, क्योंकि यह तो उपर हुड़ ही है, गर्म होके, तो जगे वेक्यूम से बन जाती है, उसे पूरा करने के लिए, समुदर के और से हवाय चलने लगती है, उन्हें ही हम क्या कहते है, sea breeze कहते है, ठीक उल्टे तरी के साम देखते है, कि जब रात होती है, तो रात में क्या होता है, लेंड एरिया उतनी की हवाय होगी, वो क्या होगी, उपर चली जाएंगी, क्योंकि वो गर में अभी, और जो land area है, वो comparatory जल्दी ठंडा हो चुका है, तो वहां की air किस और चलने लग जाएगी, वो चलने लग जाएगी, उसे हम कहते है, land breeze, तो land breeze, land से sea की और चलते है, और sea breeze, sea breeze, sea sea land की और च चीज़ें हमें clear होने लगती है, जैसे अभी मैंने बताया आपको, हम सभी गर्मी के दिनों में, या मानसून के दिनों में, हम लोग इसन चीज़ों को experience करते हैं, लेकिन brain में कभी नहीं आता कि कही नगे physics इसके पीछे है, लेकिन देखिए, आपने इसको देखा कि physics किस तर तो सबसे पहले हमारे सामने जो एक sunrise होता है, जो sunrise होता है, sun से हमें hit मिलती, ठं के दिनों में इसका बड़ा importance होता है, वेट करते हैं हम लोग, तो वो जो sun से हमें hit मिल रही है, वो उसका form radiation ही है, तो radiation का सबसे पहला हम देखें कि सबसे बड़ा source पूरे universe का, या हमारे इस planet क इसमें क्या होता है, कि hit, मानने जी, hit यहां से ही source से निकल रही है, और यहां तक आ रही है, लेकिन बीच में जो medium present है, वो इसको कहीं गर्म नहीं कर रही है, जिर्फ उसको use करते हुए, उसमें सब pass हो रही है, और उस जगह तक आ रहे है, लेकिन मीडियम को कभी गर्म नही हो रहा है प्रोसेस जिसे object से निकल के आ रहा है वो है radiation thermal radiation से हो अब हो 0 Kelvin, every object emits energy, 0 Kelvin के ओपर कोई भी object होगा, तो वो हमेशा thermal energy को radiate करेगा this energy is known as radiant energy और इस energy का नाम हम कहेंगे radiant energy, तो आपको सीधी सीधी definition समझ में आई होगी, कि किसी source से निकलने वाली वो है energy, जो medium को गर्म किये बगएर दूसरे जगेत सली जाती है उससे हम radiation कहते हैं और radiation से जो हमें energy मिल रही radiation में, जो energy का form हमें मिल रहा है उसको हम radiant energy कहते हैं, the sun is a major source of radiant energy, sun ही जो होता है, सबसे बड़ा part होता है इस radiation को पनाने के लिए इसके characteristics देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या characteristics है क्योंकि कभी-कभी छोटे points से definition कभी-कभी पूछ ली जाती है सो देखते हैं, इसके characteristics से आ है thermal radiation do not required any medium to propagation इसके लिए propagation के लिए medium के ज़रूत ने होती ये vacuum में भी create कर सकते है zero में easily pass हो जाते है तो सबसे बहली बात ही, इनको medium की कोई ज़रूत ने होती है अपने propagation के लिए, ये बिना medium के भी चल सकते है thermal radiation travel with the speed of light देखिए, light का जो speed है 3 into 10 is to power 8 meter per second उसी speed से ये radiation भी travel करते है medium में, और medium में है तो भी करेंगे, और medium नहीं है तो भी उसमें travel करेंगे thermal radiation travel in straight line ये हमेशा straight line में travel करते है जिग-जिग में नहीं करते है these radiations called infrared radiation इन्हें infrared radiation कहा जाता है क्योंकि हम जानते है sun से हमें जो energy मिलती है उसका एक form radiation भी है these radiations hit the object when come to contact with them अब ये radiation जहां भी चाहते है मान लीजी ये pain में आपको radiation के form में बता रहा हूँ और ये object है मेरा हाथ तो मेरी palm के उपर आके टकरा रहा है तो ये क्या करेगा जिसे उसको टकरागा उसका temperature बढ़ा देगा तो ये क्या करेगा infrared radiation की property होती है कि वो बरतन धूप में रखा है तो बरतन दिखाई दे रहा है वो visible light से दिख रहा है लेकिन गर्म हो रहा है वो इसी energy से गर्म हो रहा है उसे हम क्या कहते है infrared radiation कहते है तो ये जिसके contact में आते हैं उसे क्या कर देते हैं गर्म कर देते हैं इस radiations always laws reflection and reflection as well as inverse square law यानि ये reflection जो light का होता है reflection जो light में होता है और जो inverse square law होता है इन सब पर ये applicable होते हैं so students I think आपको ये समझ में आ गाया होगा so students देखते हैं Newton's law of cooling so students start करने के पहले आप से एक request करना चाहता हूँ कि आप यदि मेरे वीडियो पसंद करते हैं so बिना देरी के शुरू करते हैं Newton's law of cooling strengths ये जो question है ये exam point of से important क्या है क्योंकि ये एक law तो ही है साथ में इसका verification भी lab में करवाया जाता है तो वो हम पढ़ेंगे इस lecture के बाद ही उसको लेने वाले हैं ताकि आप दोनों चीज़ सीख लें theory, exam point of view से इसको सीख लें और practical point of view से उसको सीखा दिया जाएगा तो आपकी problems पूरी तरह से उसमें दूर हो जाएगी Newton's law of cooling Newton's में काफी work किया strengths उसमें एक बहुत common work ये भी है कि Newton's law of cooling क्या चीज़ है देखिए मैं आपको बता दूँ कि कोई भी चीज जिसका temperature जादा है उसको हम surrounding में रख देते हैं open में रख देते हैं room temperature पर रख देते हैं तो कैसे अपने energy का loss करती है और किस तरह से उसकी cooling किस तरह से होती है और किस rate से होती है उसे समझाने के लिए Newton ने इस law को दिया है so strengths हम देखते हैं Newton क्या कह रहा है when a hot body is kept in open जब किसी hot body को open में रख दिया जाता है then it slowly cools down तो वो धीरे धीरे क्या होन लगती है ठंडी होन लगती till its temperature become equal to the surrounding जब तक कि वो कब तक ठंडी होती रही जब तक कि उसका temperature और surrounding का temperature same नहों हो जाए क्योंकि हम इस बात को पढ़ चुके है कि दो अलग-अलग temperature की object एदी एक जगे पर रखी हुई है तो high level से low level तक energy का क्या होता है transmission होता रहता है so students हमें देख रहा है क्या कहा गया Newton studied many hot liquids and state law of Newton's law of cooling उन्होंने कई प्रकार के liquid जो hot थे जिनका temperature जादा था उनकी study की और उन्होंने के best पर उन्होंने अपना law दिया जिसको हम Newton's law of cooling कहते है so देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है the rate of cooling of substance is directly proportional जो rate of cooling होती है rate of cooling मतलब with respect to time उसका cooling होना वो directly proportional होती है to the temperature difference between temperature of object and temperature of surrounding तो दो temperature है एक temperature का object है एक temperature of surrounding जिसमें वो रखी हुई है इन दोनों के difference के proportionate होता है क्या rate of change of energy उसकी rate of change of cooling तो rate of change of cooling जो हो रही है वो इन दोनों temperatures के difference के proportionate होता है so rate of cooling of object is directly proportional to temperature difference between object and surrounding so अब यहाँ मान लेते हैं कि rate of cooling क्या है देखिए actually law यह है इसको आप statement कर देंगे तो यह law है लेखिन क्यों इतने से नहीं होगा इसका गहिन के mathematical formula भी हमें derive करना पड़ेगा तो उसके लिए हम देख रहे है कि हम in rate of cooling of object को क्या लें temperature difference के लिए दो temperature को क्या क्या लें इसको हम देखते है तो rate of the cooling of object is dq upon dt मैंने अभी आप से कहा था कि time के respect में लेना है तो dq upon dt लेना होगा and temperature of body is capital T and temperature of surrounding is T0 0 and M surrounding के लिए ले रहे है तो ध्यान रहे है कि capital T जो है वो body का या हमारे object का temperature है और T0 जो है उसके आसपास के surrounding या room का temperature है so strengths यहां मैं आपको बता दू कि dq upon dt देखिए इसको अपन mathematically लिख रहे है rate of cooling of the object को is directly proportional to temperature difference between object and surrounding देखिए object का temperature T है और surrounding का T0 है और यहां माइनस का sign आ रहा है strength से माइनस का sign यह रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो आप माइनस sign indicates that the rate of loss of heat decreases with increase in time जैसे से time increase होता है वैसे वैसे उसकी जो है energy decrease होने लगती है उसका temperature decrease होने लगता है और यही इस sign का symbol है माइनस इसलिए दिया है माइनस क्यों दिया है क्योंकि उसका जो temperature धीरे धीरे गिरने है लगेगा with respect to time so strength यह हमने इस प्रकार से equation बना ली किसके base पे यह जो statement दिया है जिसको मैंने yellow color में है पर define किया हुआ है तो इस yellow color में जो define किया हुआ है इसकी base पे मैंने यह equation बना ली है strength अब इसको आगे बढ़ाते है so minus dq upon dt is equal एक small k मैंने constant लगा लिया t minus t0 यह हमारा equation first होगा strength तो I think यह दोने equation आपको clear होगे equation मतलब पहली कि लिए clear होगे यह दो steps आपको clear होगे किस तरह से statement से मैंने बनाई है अब मैं इसको आगे बढ़ता हूँ hit loss by substance अब यहां पर हम एक नई theory के पास आजाते है हमने पहले जो पढ़ा हूआ है तेकि हम वो जानते हैं जिसमें hit loss by theory किस तरह से बनीजे del q equal to ms del t यह आपने previous lectures में पढ़ा है strength की del q upon अब इस del q को मैं delta का symbol दिख रहा है आपको जो triangle form जैसा बन रहा है लेकिन अब इसको differential symbol d के लिए ले लेते हैं so that is dq equal to ms dt capital T में आएगा यदि मैं आप एक step लेता हूँ कि मुझे small t के differential factor dt से मुझे इसको divide करना है तो मुझे both side divide करना पड़ेगा तो मैं step में इसा बनाता हूँ so इसको dq से both side divide कर देते हैं so dq upon dt equal to ms dt upon dt dt upon dt है बोलने में सेम लग रहा है लेकिन इस्टेंट साफ यहां देख रहा है इस बात को कि dt ऊपर capital है नीचे small है यहां पर dq upon dt देखिए दोनों सबार मैंने dt से इसको दोनों left right side को divide कर दे है dq upon dt को अब यहां पर यहां हम जानते हैं कि इसको हमें the equation number two दे दे इस वाल equation को जो हमने बनाई और यदि हम equation first जो पीछे हमने लिए यह उन दोनों को compare करें तो यहां dq upon dt की value देखिए जिससे minus dq upon dt की place पे इस value को रखा जा सकता है जो मैंने find किये है तो उस पर put कर देते हैं उस value को so putting value of dq of dt in equation first equation first में put कर रहे हैं तो देखिए आप equation first को एक बार देख लें minus dq upon dt है तो minus sign तो sdt रहने वाला है हमाँ पे dq upon dt की value पूट करेंगे तो minus वो dq upon dt की value है ms dt upon dt यह value है पूट कर दी is equal to k t minus t0 k into t minus t0 so students यह step आपको clear होईगी यह दो equation मैंने बनाई पहली equation तो हमारे newton's law of cooling से बनी हुई है second one हमारा del q equal to ms del t जो हमारा specific formula है उससे बनी हुई है और दोनों को हमने हैं compare करके उससे एक equation का form बना लिया ms del t upon यह जो step आपको दिख रही है यह हम दोनों से लेकर आए हैं इसको I think समझ में आगा है का मैंने यहां से क्या करा कि dq upon dt की value जो है यह जो dq upon dt की value यहां right hand side में है वो value मैंने equation first में put कर दी जिससे यह easy हो गया है यहाँ पे अब students आप देख रहा है कि यहां पर ms minus के साथ है मैं इसको upon में ले जाता हूँ तो यहां पर क्या हो जाएगा dt upon dt is equal to minus k upon ms यह minus sign भी ms के साथ उस और चला गया तो यहां हमने t minus t zero as it is जो था वो लिख लिए अब students यहां पे आप देख रहा है मैंने right hand में लिखा हुआ है कि minus k upon ms को हम एक constant मान लेते हैं वो constant हम मान लेते हैं capital k मान लेते हैं मान लो constant क्या है capital k है तो मैं इसकी place पर लिख सकता हूँ dt upon dt , equal to minus k t minus t zero हमने क्या किया है small k upon यह देखिए small k upon ms को capital k माना है confuse ना हो कि ms कहा गया actually क्या है उपर जो numerator में दिया हुआ है small k है और इसकी अपने capital k value मान लिए minus k upon ms को हमने capital k मान लिया यहना इस सब constant value के लिए एक particular constant value ले लिए वो है k अब हम integrate करना चाहेंगे इसको तो integrate करने के लिए आप सभी जानते हैं कि जो capital t की term से वो capital t के respect में integrate होंगी और बाकी जो है वो small k term में होंगी तो देखिए capital t के term यहां दिख रही है और यहां dt इसका integration factor दिख रहा है तो इसको हमें इधर लेके आना होगा तो मैं देखिए इसको इधर ले आता हूँ तो dt के upon में मैं t minus t 0 को ले लेता हूँ सामने बच रहा है minus k और cross multiply करूँगा तो small dt उधर चला जाएगा अब इसको हम integrate करेंगे तो integrate करेंगे तो integrate करेंगे तो हमें हमारे लिए यह बहुत easy हो जाएगा क्योंकि हमने सारे factors जो है अलग अलग करेंगे हम इसको integrate easy कर सकते है सुस्टेंट देखिए मैं इसको integrate करता हूँ integrating both sides यहां लिख भी दिया है integrating both sides हम दोनों साइड में integrate करेंगे तो integrate करेंगे तो integrate of dt upon t minus t 0 is equal to integrate of k dt वो भी minus में है माइनस में हमने यहां पे देखा कि यहां पे minus sign हमने लगा है उस minus को हमने azts वहां ले लिया है अब यहां आप देखेंगे कि मैं थोड़ा सा कुछ आपको step बताना चाहता हूँ formula की कि वह आप देख लें जिसे integral of one upon x integral of one upon x dx होता है log x e base पे so strengths यहां पर हम step को सब बना लेते हैं देखिए जैसे मैंने बनाया one upon t minus t zero dt और यहां से मैं minus k को constant को बाहर निकाल लेता हूँ तो अंदर बचेगा one dt अब यह भी आप जानतें कि integral of one dt जो होता है वो t होता है तो यह हमने यहां पर t मान लिया इसको यहां देखें स्टेंटस की यहां क्या बन रहा है तो आप यहां देख पा रहा है कि यह बन रहा है term हमारा फार्मुले से log t minus t zero और यहां बन रहा है k into t क्योंकि one का integration हमने t करा है मैंने one का integral t किया है तो one का integral किया हो जाएगा यह t हो जाएगा So strengths यहाँ पर minus kt और जब हम integrate करते हैं तो हम एक constant c लगाते हैं यहाँ तो यहाँ एक बात important है एक logarithmic formula जो आपको देखना है वो मैं आपको बता जाएता हूँ Logarithmic formula में एक best formula होता है वो दिखा दूँ कि उसमें होता है log e base m equal to x यदि आप इसको देख best e तो best e के उपर x की power के रूप में आ जाएगा और m जो है उसका answer बन जाएगा e की power xm यदि मैं यहाँ apply करता हूँ तो मेरे पास यहाँ best e है तो वो क्या होगा वो होगा e की power minus kt plus c is equal to देखिए यह सामना लिए right hand side की steps होती है देखो यहाँ मैं फिर पर फार्मूला बता दूँ कि right hand side की step होती है वो e पर power बन जाती है और जो log का coefficient है वो हमारा final answer बन जाता है into e की power c is equal to t minus t0 so instance यह step आपको समझ में आ गई यहाँ क्या करा हमने e की power minus kt को रखा और e की power c को कर लिए e की power c एक constant है वो भी हम यह mention कर देते हैं पहले कि e की power c जो है यहां constant है यहां अब हम यदि e की power c को ऐसे रखते हैं हम temperature t की value निकालना चाहते हैं यह जो temperature t है इसकी value हम निकालना चाहते है तो minus t0 की term इदार आजाएगी और उसका अपना sign change हो जाएगा strength तो वो हम देखते हैं क्या बन जाएगा देखिए तो t equal to हो जाएगा e की power minus kt into e की power c और minus t0 दर आके हो जाएगा plus t0 so strength इस प्रकार से यह हमारा जो final answer बन जाता है और इसको हम आगे और भी expand कर सकते हैं so strength यह हमारे cooling law का derivation है और इस derivation को हम इस derivation को और इस law को हम lab में verify भी कर सकते हैं वो हमारा अगला question होगा और strength यहाँ सिर्फ एक नई चीज़ देखने को मिल रही कि हमारे 11 class का जो base होता है उसमें हमको पढ़ाया जाता integral calculus और differential calculus so strength का यहाँ use हुआ है और आप इस बात को हमेशा के लिए ध्यान रख लें कि आप integral और differential की terms को जरूर होंगे तो वहाँ तो बहुत सारे duration में इसका यूज होगा लेकिन उस समय आपको परिशानी नहीं आएगी क्योंकि आपका already best EC class में clear हो चुका होगा so students I think आपको यह समझ में आगा हो गया लेकिन अब हम देखते हैं इसके limitations क्या है यह कब apply हो सकता और कब apply नहीं हो सकता तो देखिए यहाँ एक चीज ओरी डियर की limitations क्या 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 है suppose यह वह surface जहां से radiation निकल रहा है और यह radiation निकल रहा है तो इस surface में कोई change नहीं होना चाहिए इसकी physical state as it is होना चाहिए यह किसी तरह से change नहीं होना चाहिए कि band हो रही है या melt हो रही है ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए second one जो है वो है loss of heat should be in mode of radiation और इसमें heat का जो transmission होना चाहिए heat का जो supply होना चाहिए heat जिस form में निकलना चाहिए वो क्या होनी चाहिए वो सिर्फ radiation के form में होना चाहिए ना convection के form में होना चाहिए ना conduction के form में इसकी condition है कि radiation form में heat release होनी चाहिए और दूसरी बाद temperature difference between body and surrounding should not be much more than 30 degree यानि जो हम दोनों को ले रहे हैं, जिस body को हम temperature, मतलब hot body है उसको हम normal condition में or surrounding में लेकर आएं, उन दोनों के बिचे में temperature difference 30 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए नहीं तो लाज होता है, पूरी तरह से applicable नहीं होता है और fluctuate होने लगता है तो तीन limitation के ज़रूर याद रखें, पहली बाद जिस surface से radiation निकल रहा है उसका area आदी कुछ चीज़ चेंज नहीं होना चाहिए, दूसरी बाद जो radiation निकल रहा है वो सिर्फ radiation के form में होना चाहिए और third one, body और surrounding के मद्ध, 30 degrees से ज़़ा difference नहीं होना चाहिए तो बिना दिरी के शुरू करते हैं, black body तो instance, मैं black body के बारे में और fairies black body के बारे में पहले से ही लिख के रख रहा हूँ जो अपने उपर आने वाले सारे के सारे radiation को absorb कर लेती है practically मैं बात कहूँ कि यह possible नहीं होता है सारा का सारा radiation तो नहीं हो पाएगा students कोई भी चीज परफेक्ट नहीं होती world में तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यह 98% तक का radiation अपने अंदर absorb कर लेती है जितने ज़्यादा परसेंट तक absorb करेगी वही बहतर मानी जाएगी तो इसमें जो है black body में हम देखें कि black color जो होता है सबसे dark color में शुमार है तो उसके द्वारा ही radiation को absorb किया जाता है और देखे यदि आप घर में दादी जी से पूछेंगे या कोई और भी बुजुक से पूछेंगे तो कहेंगे कि आपको जो काजल लगाया जाता था चोटे होस्ता में जो आँकों के नीचे तक भी लग दिया जाता था और बड़ी-बड़ी आँखें दिखाई देती थी वह जो काजल है वो lamb black है वो ही सबसे बड़िया जो है absorber माना जाता है क्योंकि उसी से सारी heat absorb हो जाती थी और हमारी आखें प्रोटेक्टिव रहती थी यहाँ पर क्या है एक्चली no body is perfectly black body बट lamb black, platinum black are assumed as a black body इनको platinum black को और lamb black, lamb black को अन समयने अभी बता है कि वो पुराने समय में क्या करते थे घी का दिया जला कर उसके ओपर कोई कपड़ा रखे थोड़ा सा उसकी जो flame होती थी लो होती थी थोड़े उपर रखते थे कि अपने उपर आने वाले जो radiation इसको 98 परसेंट यह कर लेता है दुस्री बात यह कि जब इसे गर्म किया जाता है तो जो radiation इसने अंपले में वह गर्म करते a है और इसी thermal radiation कहा जाता है so perfectly black body a perfectly black body is a good observer as well as good emitter वो अच्छे observer भी होती है और अच्छे emitter भी होती है दोनों प्रकार से अपना काम करती है अब cavity radiation को देख लेते हैं students cavity radiation क्या होता है actually अदे हम black body को cavity के form में लेंगे obviously वोसी प्रकार से बन जाएगा when hollow object is heated देखिए यहां पर clearly कहा गया when hollow object is heated then radiation is emitted from small opening on the inner surface of object gives total radiation such radiation is called cavity radiation देखिए एक खोखला सा होता है मैं आपको बता दूंगे एक खोखला होगा और उसको हम यदि हिट देंगे तो अंदर से किसी उस खोखले पार्ट में से एक छोटे से में से छोटे जो एपरेचर है उसमें से कोई radiation दे बाहर आ रहा है तो वो radiation हमारा cavity radiation कहलागा क्योंकि हो cavity के अंदर से आ रहा है एक छोटी सी definition एक बहुत simple सी बात है तो इसको आप एक बार देख लें कि hollow object को हम hit करेंगे तो radiation emit होगा और कहां से एक small opening से radiate करेगा तो उसे हम जो है cavity radiation कहेंगे तो अब हम आते हैं fairies black body की और सो इसके फेरी नाम के scientist ने बनाई थी इसलिए नाम दे दिया अब यहां पर एक डाग्राम दिख रहा हो आपको उसमें cavity form दिख रहा है आप देख रहा है यहां पर एक cavity form दिख रहा है और उस cavity form के अंदर एक small सा एक अपरेचर ओपनी अपरेचर है जहां से हम एक space देख रहा है चोटा सा खाली और जहां उसके ठीक सामने एक point P है वो थोड़ा सा उबरा हुआ है इसका भी अपना importance है कि उबरावा क्यों है अब यहां देखते हैं ferris black body is a double wall hollow sphere at one side there is small opening O देखें double wall है यहां से जो है इसकी wall double है देखें और उसकी one side में एक small hole O है जो small aperture है और opposite side of the inner wall conical projection is P is present देखोई पी जो है यहां पर conical एक जो शेप में है यहां पर P part बना हुआ है यहां पर यह इसा क्यों बनाया होगा सोचिए क्योंकि देखें रेडिशन अंदर आता हो बताया है यह रेडिशन जब अंदर आ रहा है और ठीक P के टिप पर टकराता है तो उहां से reflect हो जाता है लेकिन same angle पर नहीं होता है व फिर से वह black body की wall पे inner side में जाकर टकराता है और वहां absorb हो जाता है ताकि वह सीधा के सीधा बाहर निकल ना सके सो यहां पर inner wall is square is blackened and outer side is polished with nickel अंदर की जो wall होती है वह black कर दी जाती है जैसे मैंने आपको बता है कोई खास black जैसे platinum black होगा है या पी जो है lamp black होगा ताकि वह सारे रेडिशन को अंदर अंदर अब्सर्प कर ले बिट्विन टू वाल्स, hollow sphere, vacuum यहां पर दोनों वाल्स के बी अंदर ना जा सके, so loss of heat is possible by conduction और कर इसलिए मतलब क्या होता है कि कोई ऐसा loss of heat नहीं होगा, जी conduction के द्वारा या convection के द्वारा उस black bodies से, अब filament is present between double wall and hollow sphere, इसके बीच में filament होता है जो उसकी value को measure करता है, so strengths यहां पर आप देख रहे हैं, कि यहां मैंने जो सारी बाते बता ही वहाँ आप detail में मैंने लिग दी थी, और इसको आप एक दो बार पढ़ेंगे, तो आपको बहुत अच्छे से याद भी हो जाया है, when radiation enters from hole O, देखे, O से radiation अंदर की और जा रहा है, it suffers multiple reflection and does absorb approximately 98%, तो जैसे यह अंदर जा रहा है, यह बार बार reflect करता है, reflect करने से क्या होता है, वो इसकी वाल से जाकर टकराता है, और वहाँ पर absorb होने लगता है, if it is false at peak, it also suffers multiple reflection, यह पीप की बिल्कु टिप पर भी गिरता है, तो multiple times reflect होता है, और फिर वाल पर जाकर टकराता है, और वहाँ पर absorb हो जाता है, does radiation absorb completely, this cavity system also uses a source of thermal radiation, जो मैंने आपको बता है कि इस cavity को यह जो फेरीज की जो black body है, इसको हम एक thermal radiation के form में भी thermal radiation source के form में भी उसकर सकते हैं, in this condition, thermal radiation emitted from opening O, these radiation are called black body radiation, अब यह देख इसको गर्म करते हैं, तो गर्म करते हैं तो high temperature पर अपने अंदर से radiation को release करेगा, और उनी release radiation को हम कहेंगे black body radiation, I think यह बहुत simple concept थी, आपको समय में आ गई होगी, कि एक छोटा short note आ सकता है, तो एक दो बार पढ़के एक बार लिखकर देख लें, तो practice के दो रहान यह अच्छे से याद हो जागा, एक दो बार अगरान जुरूर बना ले, ताकि पता लग जागा पी-point का क्या importance है, ओका क्या importance है, students मैंने यह आप definition लिखके दिये, मैं आपको पहले यह clear कर दूँ कि क्या होता है कि कई students के मन में बात आती है, वो बताते भी हैं कि सर आपने वहाँ लिखके रखा है और आप सिप समझा रहते हैं, students मैं आपको प्राब्लम सारी क्लियर कर दूँगा उसमें किस तरीके से लिखा हुआ है, बस टाइम हमारा जो है, इससे बचाना मेरा आप यह उद्देश है, ताकि आप भी जल्दी आगे बढ़ सकें, और मैं भी आपको कोर्स जल्दी-ल्दी कवर करा सकूँ, स्टेंट्स बिना दिरीके शुरू करते हैं, Absorbing Power, Absorptence के नाम से जाने जाती है, अब स्टेंट्स जैसे भी हमने प्रिवेस लेक्षर ब्लेक बॉड़ी में देखा, कि उसके ओपर जो radiation आता है वो पूरी तरस उसको absorb कर लेती है, लेकिन सारे object तो इसा भी हो नहीं करेंगे, कि अपने उपर आने वाले सारे radiation को absorb कर लेंगे, खिर black body भी 98% तक ही absorb करती है, लेकिन बाकि इस दूसरे हम objects लेंगे, तो उनके उपर जितना radiation हम देंगे, वो सारा का सारा तो नहीं करेंगे, 98% तक भी नहीं करेंगे, तो अब किस category में वह अपने उपर आने वाले radiation को कितना absorb करते हैं, कितना reflect करते हैं, या कितना और transfer करते हैं, उन सब चीजों को समझने के लिए हमें definition दी हुई है, उसमें हम सबसे पहले ले रहा है absorbing power या absorb tense कहते हैं जिसको, अब students याँ देखिए, मैं सीधी बात जो red letter से, मैंने definition लिखी हूँ, वहीं से आपको समझा दूँ, तो बात पुरी clear हो जाएगी, देखिए यह ratio का sign है हमारे पास, और उपर लिखा radiation absorbed by body, और नीचे लिखा radiation incident on body, तो radiation incident on body, हमेशा denominator में रहेगा, और बाकी numerator के factors हमारे पास change होते रहेंगे, तो हमारी सारी definition score हो जाएगी, सो इस्टेंट देखिए, the ratio of absorbed thermal radiation, absorbed thermal radiation, and total radiation incident on a body in given time, एक time में, एक particular time में होना चीए, सानी कि कभी और कितनी देर तक, एक particular time में हम जो देंगे, उसके ratio को हम कहेंगे, absorbing power, it is denoted by small a, इसको हम small a से denote करेंगे, सो देखिए, absorbing power किसका ratio है, वो ratio है, radiation absorbed by body, and radiation incident on a body, तो उसको हम radiation absorbed by body, को हम a से represent कर रहे हैं, और radiation incident on a body में ने कहा कि तीनों definition में यह common factor है, उसको हम काई से represent करेंगे, क्यों से करेंगे, अब यहाँ simple याद रखने के टेक्निक बताया हैं, कि आप absorbing power को small a से represent कर रहा है, तो उसका capital form numerator में आ जाता है, तो यहाँ पर radiation absorbed by body upon radiation incident by body इस तरह से, absorbing power has no unit, उसके कोई unit नहीं होती, for perfect black body its value is 1, लेकिन perfect black body के लिए इसकी value 1 होगी, जो possible नहीं, मैंने पहले आपको कहा है, क्योंकि one cup हो सकती है, देखिए one cup होगी, जब radiation absorbed by body equal हो जाएगा, radiation incident on body, यह उसने 100% absorbed कर लिया, which is not possible, तो यह हो ही नहीं सकता, लेकिन इसने कहाँ perfect black body, perfect, no one is perfect, so obviously there, कि इसकी value कभी भी 1 नहीं मिलेगी, इसी प्रकार दूसरी definition is strength, transmitting power, मैंने अभी आपसे कहा था, कि हमें वही ratio form में इसको याद करना है, तो transmitting power क्या है, आप किसका ratio देख रहे हैं देखिए, radiation transmitted by body, अब इसने radiation को पहले absorb किया होगा, अब यह transmit कर रही है उसको, और हमने जो दिया था, वह radiation incident body, मैंने आपसे कहा पिछली definition में भी, denominator में यह factor था, और उसे हम Q से represent कर रहे हैं, सिर्फ उपर वाला factor चेंज हो रहा है, तो transmitting power क्या होगी, radiation transmitted by body, transmitting power को हम small t से represent कर रहे हैं, तो radiation transmitted by body को हम capital T से represent करेंगे, तो ratio of amount, ratio of amount of thermal radiation transmitted through the body, and amount of thermal radiation is incident on body is called transmitting power, it is denoted by T, small t से represent कर दिया है, देखिए हैं small t से represent कर रहा है, एक बार फिर से यहां से बताता हूं, transmitting power is always equal to the ratio of radiation transmitted by body upon radiation incident on body, radiation incident of body हमेशा denominator में रहेगा, क्योंकि वह हमेशा उतनी value को ज्यादा रखेगा, लेकिन उपर वाली value उससे हमेशा कम रहेगी, तो इसकी formula में हमारा को मिल गाया, T equal to capital T upon Q, it is also unit less quantity, यह भी unit less quantity होती है, strength अभी last one है, reflecting power, जिसको reflectance भी कहा जाता है, तो reflecting power में भी वह factor strengths, देखिए, radiation incident on body, तीनों definition में denominator में रहा, और numerator में, जो भी नाम आ रहा है, reflecting power, तो radiation reflected by body, तो यहां पर कहेंगे, reflecting power is just always equal to the ratio of, radiation reflected by body upon radiation incident on body, इसको small r से represent करते हैं, small r equal to capital R, radiation reflected by r से represent किया, और radiation incident on body as before, उसको Q से represent किया है, तो इस प्रकार से चोटी से definition और clear हो जाती, strengths यह तीनों definition को पढ़ाने का मूल उद्देश यह था, इसका main target यह था मेरे strengths, कि यहां पर एक हमें derivation मिलने वाला है, और वो derivation छोटा सा है, mostly क्या होता है, कि definition तो शायद exams में पूछी नहीं जाती, वो सिर्फ हमारे knowledge को increase करने के लिए रखिवी थी यह पर, और समझने के लिए रखिवी थी, लेकिन अगला derivation इसी पर होने वाला है, इसलिए यह बहुत जरूरी था, एक थोड़ा समय निकाल के सब पढ़ लेंगे, तो derivation बहुत अच्छी से कर पाएंगे, तो बिना दिरिक यह शुरू करते हैं, relation between absorptance, transmittance and reflectance, तो यह जो derivation है हमारा इन तीनों पर है, अब यहां पर थोड़ा समय ने mention किया हुआ है, पहले हम diagram को देख लेते हैं, कि diagram में क्या चीज़ है, देखिए, यहां पर एक surface बनाई हुई है, और इस पर हम एक incident कर रहा है, एक radiation को देखिए, आप radiation हम इसमें दे रहा है, जैसे हम इसमें radiation देते हैं, तो इसकी कुछ quantity तो क्या होती है, absorb हो जाती उस substance के दारा, उस surface के दारा, अच्छा कुछ वो क्या करता है, reflect, थोड़ा सा reflect करता है, थोड़ा सा absorb करता है, और बचा हुआ वो transmit कर देता है, याने एक जो energy हम दे रहा है, जो heat radiation दे रहा है हम, वो incident radiation तीन पार्ट में divide होता है, एक तो खुद absorb हो जाता है थोड़ा सा पार्ट, कुछ पार्ट उस surface से reflect हो जाता है, और कुछ उससे बाहर हो जाता है, और transmit हो जाता है, तो इसके लिए हमने यहां पर बताया हुआ है, देखिए सारे details में यहां पर लिख रखे हैं, आप देखें, let q be the amount of the radiation incident on the body on given time t, इस t time में आपका incident radiation जो है, वो यहां पर दिया हुआ है, उसको हमने q से represent किया as strength, a is amount of heat radiation, देखिए a is amount of heat radiation absorbed, absorbed जो है का वो a है, जिससे हम spelling start करना है जिस वाट को वही हम word capital में ले रहा है, जिससे absorbed है तो हमने capital ले लिया, तो absorbed radiation की amount कितनी है, capital a है मान लिया हमने, और t is amount of, t is amount of heat radiation transmitted, transmitted जो हता है, वो कितना है, t है, and r is amount of heat radiation reflected, और r जो है, वो reflected amount है, so strength इस प्रकार से हमने देख लिया, कि हमारा q radiation है, वो इन तीन पार्ट में divide हो रहा है, तो हम यहाँ इसको लिखते हैं, देखिए, q equal to हमने लिखा, एक तो absorb हो रहा है, दूसरा transmit हो रहा है, और तीसरा reflect हो रहा है, तो यह तीनों चीज़े, incident radiation q जो है, इन तीन पार्ट में क्या हो जाता है, और डिवाइड हो जाता है, और डियागरम से एक बात clear हो भी रही होगे आपको, कि मैंने तीनों बता दिये कि absorb एक पार्ट हो रहा है, एक reflect भी हो रहा है, और राइट हैंड साइड में भी सभी को q से डिवाइड करना पड़ेगा, तो देखिए मैं आप q से इसको डिवाइड करता हूँ, देखिए अप q divided by q, same a divided by q, t divided by q, and r divided by q, यह strengths हमने तीनों को q से डिवाइड कर देए, आप सिंपल सी बात है, आप यहां देख रहा है कि q से q यह cancel हो जाएगा, यहां बन गया 1, और a upon q, plus t upon q, plus r upon q, यह a is it is हमने लिख दिया है अब यह मैंने आप साभी कहा था, कि इस यदि इस derivation को अच्छे समझना है, तो previous lecture में definition को देखना पड़ेगा, अब previous lecture में जो derivation की definitions दी थी मैंने इनकी जिसे absorbing power या absorbance कह सकते हैं इसको transmittance कह सकते हैं, reflectance कह सकते हैं, तो यह जो तीनों दी है, यह absorbance है, यह Transmittance है, यह reflectance है, यह तीनों को मैंने पहले पढ़ाया हुआ है, तो अब मैं इसके बारे में आपको बता जता हूँ है, यह थोड़ा सा वो देखिया आप, क्यूंकि definition मैंने क्या दी थी, तो a upon q को हम लोगों ने small a से represent किया था, जो हमारा बनता है absorbance, यानि यह हमारा absorbance है, t upon q को हमने कहा था transmittance, इसे small t से represent किया था हमने, तो transmittance हो जाता है, इसी प्रकार r upon q जो है, वो हमारा reflectance हो जाता है, जिसे हमने small r से represent किया था, तो तीनो definition की मैंने side में यहां पे थोड़े से details लिख दिये हैं, आप वो यह दिया हम यहां put करते हैं, तो हम यह देख रहा है, one equal to small a plus small t plus small r, so strengths यहां हमने एक नई चीज़ देख ली, कि यह जो radiation आया हमारा, इसमें क्या देख रहा है हम, कि यहां पे आप देख रहे हैं, यह absorbance है, यह transmittance है, यह reflectance है, तो absorbance, transmittance और reflectance का sum जो दिख रहा है आपको यहां पे, वो एक one दिख रहा है, तो हम कह सकते हैं, the sum of, देखें यहां पे, यहां मैंने लिख के भी दिया आवा चीज़ को, the sum of absorbance, transmittance and reflectance of a body is always unity, वो हमेशा क्या होता है, unit होता है, one होता है, इस प्रकार से चोड़ असा derivation है, लेकिन, मैं आपसे फिर कहूं, कि कभी question exam में पूछा जाता है, तो थोड़ा सा आप उसको expand करें, पहले absorbance के बारे में detail देदें, transmittance के बारे में detail देदें, और reflectance के बारे में detail देदें, जो मैंने हैं mention किया हुआ है, quantity of heat radiation emitted per second. देख़ए, मान लीजिये, मैं आपको एक surface जिता है, जिसको हम मान लेगा area unit है, इसका area unit है, और इस पर SECOND radiation जो emit हो रहा है, मान लीजिए radiation है, इस per unit area से, और per second release हो रहा है, तो यह जो per second per unit area से release हो रहा है, इसे हिह हम क्या कहेंगे? MSU power और यही बहुत सिंपल सी definition है students the quantity of heat radiation emitted per second per unit area of a body is called MSU power it is denoted by small e इसे हम small e से denote करेंगे so students यहाँ देखें आप कि it is depend upon the nature of the surface of body अब देखिए यह बात सही है कि जो surface था वो हमने unit लिया था लेकिन surface का भी अपना कोई nature होता है कुछ surface यह से होते है कि कुछ computing Wish कम heat को emit करते है और कुछ ज्यादा को emit करते है तो यह जरूर, यह capacity कहीन के depend करती है उश surface की nature पे उशका nature किस प्रकार से है कि क्या कर रहा है, कम कर रहा है या ज्यादा कर रहा है so हम यहाँ मान लेते है कि let T time जो है और surface area A है और उससे जो hit radiation बाहर आ रहा है वो Q है so MSU power को हम क्या कह देंगे MSU power जो हो जाएगा हमारा Q upon A into T अब students कितनी simple सी बात है कि Q upon A into T अब यह दिया हम यहाँ देखते हैं समझने के लिए थोड़ा सापको समझाने कोश्च करता हूँ कि Q radiation है per unit area है तो 1 और per second है तो 1 तो Q के वल simple तो वो ही Q क्या हुआ MSU power हो गया strength तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि MSU power क्या थी वो ही hit radiation है जो emit हो रहा है Q क्या था? वो ही hit radiation है जो emit हो रहा है कहां से? per unit area से और per second release हो रहा है so वो amount hit energy का जो emit होता है किसी ऐसे area से जिसकी surface का area per unit हो और उससे per second पे वो release हो रहा हो उससे हम क्या कहेंगे MSU power तो बहुत अच्छे simple में लिखा हुआ है आप है the quantity of hit radiation emitted per second per unit area of a body per second per unit area से जो emit हो रहा है उससे ही हम क्या कहते है emitting, MSU power कहते है इसे हम E से represent करते है तो यहाँ formula बन गया हमारे पास E equal to Q upon A into T E का formula हमारे क्या बना E equal to Q upon A into T अब इसकी unit हम देखते है unit of MSU power अब यहाँ देखे हम unit के लिए Q तो Q के लिए अपन क्या लेंगे Joule लेंगे है फिस strengths Q के लिए हम यहाँ लेंगे Joule upon area area जो है meter square है और time जो है वो second है So strengths यहाँ पे Joule per meter square into second इसकी unit होती है लेकिन हम थोड़ा सा और आगे बढ़ा है तो हम एक नई unit और मिल जाती है देखें मैं आपको बतात हूँ कि यहाँ पे हमने Joule को लिया और Joule को लेने के बाद इसमें per second को रख लिया और one upon meter square को अलग कर दिया So strengths हम जानते है Joule upon second वो क्या होता है Watt होता है तो यह unit क्या हो जाएगी Watt upon m square मतलब Watt per meter square So इसकी जो unit हुई strengths वो unit of immersive power is Watt per meter square हुई हम Joule per meter square into second भी कह सकते है लेकिन properly हम बोलेंगे Watt per meter square So strengths की dimension formula भी निकालना चाहे है तो वो भी हम easily निकाल सकते है देखिए आप यहाँ पे Joule की अब देखें कि उसके लिए हमारे पास M1 L2 T minus 2 उसकी unit है इस परकार से हम देख रहा हैं यहाँ पर कि Joule upon meter square into second पर हम Joule के लिए M1 L2 T minus 2 ले रहा है meter square के लिए L square और second के लिए हम second के लिए हम क्या लेने वाले है T अब strengths यहाँ आप देख रहा है कि L square उपर चला जाएगा तो यह power पूरी तरह से खत्म हो जाएगी तो L0 हो जाएगा लेकिन T की power यहाँ पर 1 है उपर जाएकर minus होगी तो T minus 3 हो जाएगा इस परकार M1 L0 T minus 3 इसका dimension formula है छोटी सी definition है लेकिन definition को हमें इसलिए clear रखना है कि यह तो हमारे लिए बहुत important है किसे important है कहीने का हमारा best जितना strong होगा competition में अच्छा stand करेंगे यहाँ पर कई छोटी चीज़े स्कूल में छूट जाया करती है कही बार इसलिए नहीं कि teacher नहीं पढ़ा रहा they are teaching you लेकिन कहीने कहीने कहीं हम concentrate नहीं करते हैं यह इतनी सी बात से क्या है लेकिन यह कहीने कहीं हमारे लिए देखा आपने यहाँ पे मैंने आपको dimension formula बे बना के दिया और साथ में unit भी explain करके जी ताकि आप यह समझ सकें कि किस तर के से हमें competitive के लिए तायरी भी करनी चाहिए और एक एक चीज़ को बिना छोड़े study करनी चाहिए so I think यह समझ में आ गाया होगा बहुत छोड़ा सा point है अब हम अगले point के बढ़ते हैं emissivity so students 2020 जो है वो देखे क्या है emissivity है कि एक emissutive power किशी बOs की किसी body की emissue power को compared करवाया जा रहा है black body की emissue power से तो यहाँ दो emissue power है एक तो body की emissue power और एक black body की emissue power उन का ratio आप हम देखते हैं तो वो emissivity होती है the ratio of emissue power of a body and emissue power of a perfect black body किसी body का और perfect black body का दोनों के emissue power का ratio at same temperature is called emissueVT दोनों का temperature सेम होना ज़रूर है जो body का temperature है वो ही black body का temperature होना चाहिए चाहे वो कहीं और रखियो लेकिन इसाथ में रखिये हैं तो temperature उनका दोनों का same होना चाहिए और दोनों की emissue power को निकालेंगे हैं और उनका ratio हम जब find करेंगे तो हमारी होगी emissueVT से हम epsilon से represent करते हैं E is a emissue power of body and capital E is a emissue power of a perfect black body मैंने आप से कहा का दोनों का ratio देखिये e upon e so emissueVT epsilon equal to e upon e अब हाप यह जानते हैं हमेशा कि black body का हमेशा emissue कहीं दूसरी body से जादा होता है so value of e is always less than value of capital E जो किसको stand करती है वो perfect black body के लिए करती है तो यह e is less than e so emissueVT of the body is less than 1 कभी भी हमेशा किसी body की as compared to black body perfect black body वो हमेशा क्या होगी less than 1 यह छोड़ी छोड़ी दोन definition I think आपको clear होगे होगी और समझ में आ गया है तो इसे एक बार और देखकर लिखिए जरूर लिखकर करने से perfection आ जाता है और आप आगे बढ़ सकते हैं सो बिना देरी के शुरू करते है किर्षप्स ला देखी किर्षप्स ला क्या है मैं आपको बताओ कि दो factor important है एक तो emissive power और एक absorptive power इन दोनों में किसी body के लिए उन्होंने relation बताने के लिए जो ला दिया है उसे हम किर्षप्स ला कहते है इस ला के according add given wavelength at all temperature सभी temperature पे ये valid करता है सभी temperature पे work करता है और सभी temperature पे लेकिन particular given wavelength एक wavelength particular हमें देंगे या particular wavelength हम ले रहा है उस पर the ratio of emissive power and absorptive power of all bodies remain same हर body का कोई भी body सपोज ये एक body है मान ले हम सपे इनको एक body मान लेते है तो एक particular wavelength पर इसकी जो emissive power है मैंने आपको बताओ emissive power और absorptive power है उन दोनों का ratio हमेशा सेम रहेगा किसी भी temperature पर temperature कोई सा भी हो लेकिन शर्त यह है कि जो wavelength है वो एक fix होनी चाहिए उस fix wavelength पे इसकी emissive power और absorptive power का ratio हमेशा equal होता है और वो ratio जो होती equal होता है वो perfect black body के emissive power के equal होता है तो वो ही हमको बताना है यहापे वो ही आगे हम यहापे इसको mention भी कर रहा है एक बार हम इसको फिर पढ़के देखते है at given wavelength at given wavelength at all temperature the ratio of emissive power and absorptive power of all bodies remain same and this ratio is equal to the emissive power of the perfect black body for same temperature and same wavelength उसी wavelength पे जो body के लिए लिए आगया है वो ही temperature को equal बता सकते है मतलब जो ratio है वो perfect black body के emissive power के equal होता है so if emissive power of a body is given temperature of wavelength देखिए emissive power आप जो body body के लिए बात कर रहे हैं तो emissive power यहापे होगे हमारे लिए E और particular wavelength हमने E lambda ले लिए अब absorptive power of the body यह देखिए absorptive power of a body at given temperature of and given length is वो होगी A lambda तो और इनका ratio इनका ratio क्या हुआ E lambda upon A lambda और वो ratio किसके equal होता है perfect black body की emissive power के equal होता है वो ratio होगा उसके emissive power के तो इसे हम क्या कहें किर्श अफसला तो हम इस छोटे से चीज से सीख सकते हैं इस छोटे सी चीज को हम देखके यह बता सकते हैं कि इस डेरिशन से हम किस तरह से बना यह बता सकते हैं देखिए E lambda lambda याने perfect wavelength perfect wavelength पर कोन है emissive power है perfect wavelength पर emissive power है perfect wavelength पर जो है absorptive power है परफेक्ट है जो given है हम है particular जो given है और all temperature साभी प्रकार के temperature पर उसकी value जो है वो emissive power of perfect black body on the same wavelength same wavelength जो हमने body के लिए लिए वो ही perfect black body के लिए लेंगे तो वो इसकी equal होगी और यह जो फिर डेरिशन है वो represent करता है किर्शप्स ला को I think यह बहुत simple था आपको समझ में आ गया होगा so देखिए strength wind displacement ला क्या है देखिए मैं आपको पहले आप थोड़ा सा fundamental बता दू कुछ चीज़े आपको थोड़ी सी ऐसे लग रहे होगी कि मैंने यहाँ page पर जो है language लिख रखी लेकिन यह language मैं पूरी एक-एक करके word wise लिखूंगा तो इसमें काफी time लग जाएगा हमें course भी हमारा cover करना है और जाएज जाएदा questions को भी score करना है सो strengths मैंने लिख दिया हाँ रही बात explanation के तो मैं word to word आपको explain कर दूँगा ताकि कोई परेशानी नर है मैं word to word explain करने के साथ लिखूंगा तो time थोड़ा सा waste होता इसलिए already हाँ लिखा हुआ है सो strengths मैं समझाओंगा सारी बात है आपको सो चलिए देखते हैं देखिए strengths हमने एक बात देखिए कि black body से related हम चीज़े पढ़ रहा है तो यहाँ पर black body की जो total energy है वो और उस energy की wavelength को खास ध्यान में रखा गया है तो हमें पहला point हमें याद रखना कि win ने क्या किया win ने काम किया जिसको displacement law कहा जाता है उसमें हमें किन चीज़ों की जरुत होगी तो उसमें हमें जरुत होगी black body की energy की wavelength की और साथ में second जो term होगी जिससे उनको relate किया गया है formulated किया गया है वो है absolute temperature capital T से so students यहीं बात वो मैंने लिख के रखी हुए देखिए मैं आपको पढ़के बता जाता हूँ यह after study win formulated a law for wavelength of maximum energy wavelength of मैंने आप से कहा wavelength का है energy का factor नहीं है energy factor हम दूसरे law में पढ़ेंगे जो stiffens law है यहाँ पर winds law है इसमें energy का factor नहीं है यहाँ पर wavelength factor में रूप से यहाँ पर manly लिया हुआ है तो wavelength of maximum energy and absolute temperature this law is known as winds displacement law मतलब अपनी study के बाद winds ने क्या बता है सबसे पहले उन्होंने उस energy की wavelength को relate किया किस से absolute temperature से और wavelength maximum wavelength उस energy की और absolute temperature को जब relate किया उससे उन्होंने एक law दिया उसी को हम क्या कहते है winds law कहते है यह winds displacement law कहते है so strength according to law इस law के according क्या होता है the wavelength corresponding to maximum energy wavelength मैं आपको फिर बता दूँ wavelength यहने lambda maximum energy in lambda so यहाँ आप उसने कहा the wavelength corresponding to maximum energy emitted by perfect black body perfect black body जितना emit कर रही है energy उसकी maximum wavelength जो होती है is inversely proportional to its absolute temperature वो inversely proportionate होती है absolute temperature के तो देखिए जो है inversely temperature inversely proportional है absolute temperature से तो 1 upon T मतलब हमारा main law क्या हो गया lambda is inversely proportional to T या यह कह सकने कि lambda is proportional to 1 upon T अब यहाँ strengths यहाँ पर हमने जो language है इसको formulated कर लिया है अब आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर एक जगे पर आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है sign आ रहा है वो equal का sign नहीं है वो proportionate sign है तो इसको हमको equal में जब change करना होता है तो हमें constant की ज़रूद पढ़ती है हम वो constant लेंगे हैं यहाँ पर so lambda m is equal to b into 1 upon T यह b वही constant है जिसको हम win constant कहते हैं जहां मैंने यह mention किया हुआ है b is a constant called win constant देखिए यह पर लिखा है b is a constant called wins constant और उसकी value भी दिए हुई है 2.89 into 10 raise to power minus 3 meter kelvin strength यहाँ पर देखिए यह b की value यहाँ पर right hand side में मैंने mention कर दिए है ताकि आपको b की value यहाँ पर लिखती आ सके अब strength देखिए हम b की value को निकालना चाहेंगे तो t lambda m into t is equal to b यहाँ बी के लिए हम value देखेंगे और यहाँ में clear हो रहा है कि b की हमने जो unit निकाली lambda m lambda हम को corresponding जो है m के लिए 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 तो lambda की जो unit होती है वो meter होती है और t के लिए हम Kelvin तो यहाँ देखिए meter Kelvin यहाँ पर आपको mention करना हो आप दिखाई दे रहा होगा so strength इस प्रकार से हमें दिखाई देता है कि b equal to lambda m into t यही विंस displacement law है so strength यहाँ तक आप इसको लिख देंगे एक चोटा सा question है जो winds law के नाम से जाना जाता है और शुरू करें so strength stiffen law क्या है मैंने आप से previous lecture में बात की थी strength की जो black body है black body का जो radiation होता है वो radiant energy जो होती है वहाँ पर हमने wavelength की बात की थी winds displacement law में लेकिन आज हम stiffen law में देखने वाले हैं radiant energy को ही उस radiant energy का absolute temperature से क्या relation है वो समझाने के लिए हमें stiffen ने law दिया जिसको stiffen's law के नाम से जाना जाता है देखिए यही सारी बात है मैं फिर आप से कहूँगा कि strengths यह मैंने यहाँ पे कुछ लिख के रखी है कई पार student को इसा लगता होगा कि लिख दी है लिखते तो ज़्यादा बेतर होता लेकिन लिखने में उतना ही time वेस्ट होता strengths और हम उसी चीज में लिख के रखेंगे और पढ़ाएंगे आपको एक एक word to word ताकि समझाएंगे word to word ताकि आपकी परिशानी न रहे और आप समय बचा लेंगे मैं भी समय बचा लूँगा और हम आपने course को जल्दी से आगे बढ़ा लेंगे so strengths यहाँ पर मैं पहले पढ़कर बताता हूँ वही बात मैं आपको पहले इंट्रो में दे देता हूँ कि क्या किया था स्टीफन्स ने उन्होंने black body की surface पे से surface पे से वो पर unit, पर second पे थी उस surface पे से radiant energy और absolute temperature को relate किया था और उसके लिए जो उन्होंने लाद दिया वो ही क्या कहलाता है स्टीफन्स ने लादा है strengths यहाँ देखिए in 1879 Russian scientist Stephen established a relationship between radiant energy मैंने आप से कहा है कि displacement लाद को दिमाग में रखना है विंस के तो आपको वेवलेंट को याद रखना है और स्टीफन्स लाद को याद रखना है तो आपको radiant energy को साथ में रखना है तो radiant energy को उन्होंने किस से absolute temperature से relate किया और जो लाद दिया उसे ही हम स्टीफन्स लाद कहते है इस लाद के according इस लाद के according क्या है इस लाद के according यह है कि आपकी जो radiant energy है कहां से निकल रही हो वो उस black body के per square area से per square area से per second निकल रही है ध्यान रहे surface से पूरी energy को नहीं ले रहे है हम study करने के लिए एक छोटा part ले रहे है like a blood test हमारी पूरी body का blood नहीं निकाला जाता एक छोटा सा blood की quantity निकाली जाती है और पूरी body का हमाई diagnosis मिल जाता है उसी प्रकार से जो हमारी black body है उसके per area, per square area से per second निकलना वाली radiant energy जो होती है उससे relate किया गया है absolute temperature को और उन्होंने बता है कि यह radiant energy जो होती है यह कितनी मैंने आपको फिर से एक बार बतातूं कि per square area per second जो radiant energy होती है वो डारेक्टली proportional होती है fourth power of absolute temperature students यही बात यहां mention की हुई है मैं word to word आपको बताता हूँ और फिर उसको मैं आपको लिख कर भी बताऊंगा the total radiant energy emitted per second per unit surface area per second per unit surface area से निकलना वाली radiant energy of a black body कि इसकी? black body की is proportional to fourth power of its absolute temperature उसकी temperature के, absolute temperature के fourth power के so students यहां हम देखें कि total radiant energy को हम यह दिए E मान ले तो E is directly proportional to fourth power of absolute temperature students यहां पे T की power 4, fourth power ध्यान रहा है जहां तर rules में square आता है, inversely proportionate आता है, square inverse आता है लेकिन यहां fourth power आ रहा है थोड़ा सो word पे ध्यान दीजेगा कि यहां पे उसने क्या कहा है कि जो radiant energy per square area per second is directly proportional to fourth power of absolute temperature अब strengths यहां पे मैं वह बात कहूंगा आपसे कि proportional का sign है अटाने के लिए constant के हमें जरूरत पड़ेगी इस बार हम constant हमारा sigma लेंगे sigma t to the power 4 और sigma is a constant, उसको हम stiffen constant कहेंगे so यहां पर मैं आपको बता दूँ कि यह जो sigma दिया हुआ है इसकी value और मैंने details राइट-hand side में लिख दिये है sigma is a constant called stiffens constant and sigma की value क्या है वो 5.67 10 rest to power minus 8 5.67 into 10 rest to power minus 8 लेकिन इसकी strengths यहां पर थोड़ी से समझाने वाली बात बता दूँ आपको कि इसकी जो unit है joule per meter square into second Kelvin to the power 4 मैं आपको थोड़ा और simplify करके इस unit को दे देता हूँ तो यदि हम इसको इसा भी लिखें तो चल जाएगा sigma equal to 5.67 10 rest to power minus 8 joule per second को हम watt लिख सकते हैं strengths तो watt per meter square Kelvin to the power 4 यह हमारी नई unit हो जाती है तो एक ही इस तरीके से आप unit को लिख सकते है और यह था हमारा stiffens law दोनों law बहुत छोटे-छोटे थे काफी छोटे थे लेकिन हमारी base जो है competitive exam को लेके perfect होनी चाहिए constant उसमें हमें memorize होने चाहिए हर constant की value किस से represent किया है उसकी value किया है उसकी unit किया है dimension formula किया है यह बराबर आप दिमाग में रखें strengths ताकि आप उस law को समझ सके और बढ़िया तरीके से कर सके ऐसे छोटे-छोटे point है आप जब बढ़ाएंगे एक बढ़ा answer तयार होगा और जब बढ़े-बढ़े answers तयार होगे तो आपका course syllabus आगे बढ़ने लगेगा और आपका confidence भी साथ में बढ़ने लगा कि आरे मैं कर सकता हूँ मैं तो पढ़ सकता हूँ मुझे याद भी होता है मुझे समझ में भी आता है और मैं बहतर तरीके से कर सकता हूँ So strengths लगे रही है पढ़ाई में कि बताऊंगा strengths कि वो किस तरीके से यहाँ पे black body को ले रहा है हमें एक black body को ले रहा है उस black body का temperature capital T मान लेते हैं देखें strengths में यहाँ black body बना देता हूँ यह मैंने black body बना दी इसका temperature T है यह इसका temperature हमने T लिया है अब इस black body के ऊपर एक cavity बनाते हैं वो भी एक black body ही होगी मतलब black body के ऊपर black body लेकिन हम उसके लिए word यूज़ करेंगे cavity वो जो cavity है strengths वो हमारे लिए इसके ठीक ऊपर होगी इस तरीके से और उसका temperature होगा T0 क्योंकि black body radiant energy को release करेगी देगी और वो cavity उसे accept करेगी यहाँ पर बात यह है कि देखने समझने की बात सबसे वाली बात है कि हमने सबसे वाले black body को लिया इसलिए उसका temperature ज़्यादा बता है capital T से लिया है और वो radiant energy अपनी release करेगी जिसको cavity accept करने वाली students हम यहाँ देखते हैं क्या है let absolute temperature देखिए let absolute temperature of black body be T देखिए मैंने यहाँ पर T इसका black body का यह black body है हमारी जिसका temperature हमने T दिया है and temperature surrounded by other cavity वो भी black body है whose temperature is T0 उसका temperature हमने T0 लिया है अब इसका temperature difference देखने है strengths तो temperature difference जो होगा वो क्या होगा strengths इसका temperature difference होगा delta T और कितना होगा क्योंकि हमारा ज्यादा temperature तो किसका है black body का उसमें से kvT के temperature को हम minus कर देंगे तो हमारा temperature difference होगा strengths से दिया हम इससे T की value निकालना चाहें तो देखिए strengths यह T की value निकालना चाहेंगे तो minus T0 अपनी side change करके इधर आएगा plus हो जाएगा so वो हो जाएगा यह हमारा equation first हो जाएगा strengths तो आपको यह बात समझ में आगई में एक बात फिर आपके लिए repeat कर देता हूँ strengths हमने एक black body लिये जिसका temperature T है और उसके उपर एक cavity लिये वो भी एक black body है उसका temperature उससे थोड़ा कम है वो T0 है black body अपनी energy release करने वाली है तो release करेगी उस radiation को accept करेगी cavity तो हम यह देखें कि दोरों का temperature difference क्या है वो मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर equation 1 से मैंने यह mention किया हुआ है यह equation 1 में मैंने आपको step भी बता दी किस तरह से मैंने लिया लेकिन अब मैं बताऊंगा कि इसमें हमें यहाँ से radiant energy release हो रही absolutely यहाँ पर stiffens law का use होना चाहिए तो stiffens law यहाँ हम use करेंगे सो इस्टेंट्स देखी यहाँ पर stiffens law rate of energy emitted by black body per unit area per unit time देखी मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हम black body से radiant energy release करने की बात करते हैं तो हमेशा इस बात को धाना है कि हम उसके per square area के per second part को ही लेंगे per square area per second में release होने वाली energy को ही लेने वाले इस्टेंट्स तो देखी है rate of energy emitted by black body per unit area per unit time इस sigma t to the power 4 यह factor कहां से आ रहा है यह stiffens law से आ रहा है stiffens law अदि आपको देखना है तो previous video को देखें उसमें stiffens law पूरी तरह clear कर दिया बॉडी ने black body release कर रही है accept कर रही हमारी cavity जिसको भी हम other black body कह रहा है so rate of energy absorbed देखें यहाँ पर absorbed वाली जुकिया है कि absorbed करेगी वो by black body per unit area per unit time यह भी per unit area पर second के लिए absorbed करेगी वो है sigma t0 4 की power 4 अब t0 क्यों आपको मैंने बताया था किसका temperature t0 लिया है हमने अब यहाँ हम देखें कि energy loss कितना हुआ energy का loss हम देखें तो देखें स्टेंट्स यहाँ energy loss जो हुआ है ज्यादा energy sigma t to the power 4 मतलब black body के दी हुई energy minus absorb की हुई energy किस के दोरा cavity के दोरा तो sigma t0 की power 4 अब स्टेंट्स हम energy loss को हम del e बता देते है तो del e जो हता energy loss यहाँ sigma common आ रहा है स्टेंट्स देखें यहाँ से sigma common आ रहा है तो हमें मिल रहा है t to the power 4 minus t0 की power 4 I think यह दो स्टेप्स तो आपको clear हो गई होगी किस तरह से मैंने लिए एक बार फिर explain कर देता हूँ energy loss energy loss कब होगा जब cavity को energy मिली होगी और black body ने d होगी जो d है उसमें से ली हुई minus हो जाएगी तो loss पता लग जाएगा तो हमने यहाँ पर क्या किया यह दोनों चीज़े mention कर दी कि भई जो है black body जो release कर रही हो sigma t to the power 4 है और cavity जो absorb कर रही हो sigma t to the power 4 है उसको हमने minus कर दिया तो हमें loss मिल गा हमने क्या करा है सिर्फ sigma common लिया है step को एक बार हम और लिख लेते हैं so energy loss is equal to sigma common है और t minus t0 inside है अब strengths हमार पास t की value है वो t की value हम यह put कर देंगे अच्छा एक बात और इसमें power 4 लगी हुई strengths तो यहाँ पर हमें इन सब पर power 4 भी लगाना है अब putting value of t from equation first equation first हम इसके अंदर value पूट कर देंगे तो energy loss हमारा वैसा ही रहा sigma outside वैसा ही है t की value हमारी देखे हैं पीछे t की value थी यह delta t plus t0 तो delta t plus t0 को हमने value पूट कर दी power लगा दी 4 minus t0 की power 4 strengths I think step तो बहुत simple है clear होगए यहाँ पर कुछ थोड़ी सी steps और बता रहा हूँ जो important है energy loss हम AZTZ रखने वाले है sigma हमने लगाया अब देखिए strengths यहाँ एक term दिख रही है आपको t0 यहाँ पी t0 यह t0 मुझे common लेना है तो t0 common तो तब ले पाऊँगा जब दोनों के coefficient के रूप में यहाँ तो single है लेकिन यह coefficient के रूप में t0 लाने के लिए मुझे t0 common लेना पड़ेगा कहां से इस bracket से और इस bracket से common लेना पड़ेगा तो मेरे लिए t0 यहाँ तो है और T0 से ही divide कर देता हूँ plus T0 इसे में एक bracket में ले लेता हूँ power 4 minus T0 की power 4 और ब्रेकेट कम्पीट कर देता है energy loss as it is लिखा हमने is equal to sigma अब देखें आप कि इस bracket में से T0 और T0 एक common आ रहा है इसको T0 को common ले लेते हैं हम लोग तो T0 common लेंगे हम तो यह T0 हमने common लिया sigma delta T बचा upon में T0 क्योंकि into वाला तो चला गया है बाहर mine plus T0 जो है उसकी place पर क्या हो गया one हो गया की power 4 minus T0 की power 4 यह अपने easy t's लिख दिया strength step समझ में आ गई होगी मैंने क्या क्या है देखी यह जो T0 है और यह T0 common ले लिया है तो अंदर delta T upon T0 delta upon T0 और यहां से चला गया तो प्लस बच गया है वह पीछे वाला तो हमने लिख दिया है अब strength यहां पर हम sigma को वैसी लिख रहा है अब इन दोन स्टेप में से T0 देखिए आप यहां पर यहां पर भी T0 है यहां से भी T0 है अब यह एक बात हमको और भी ध्यार रखना है कि T0 जब हमने common लिया तो पावर क्या है 4 है तो पावर 4 लेकर बाहर आएगा डारेट नहीं आएगा क्योंकि ब्रेकेट में से हमने common लिया है लेकि उसकी maximum पावर क्या है 4 है तो 4 पावर लेकर common आएगा अब यहां आप देखें कि यहां पर यह T04 है T04 है इस common common ले ले लेता है तो T04 को हमने common लिया है यहां से यह देखें यह common ले लिया तो अंदर हमारे पास जो टम बसती है वन प्लस डेल्टा टी अपाउन टी जीरो होल पावर 4 माइनस वन क्योंकि टी जरो फोर तो जा चुका है strengths मैंने है क्या करा है side change कर लिए 1 को मैंने आगे लिख दिया delta upon T0 को मैंने पीछे लिख दिया है ताकि हम यह binomial expansion को लगा सके अब strengths रही बात फिर binomial expansion की क्योंकि देखिए simple power होती 2 तो हम whole square formula लगा लेते cube formula लगाते power 3 होती तो लेकिन कुछ implicit powers आ जाती है तो implicit power के लिए हमें जो है binomial theorem का यूज करना पड़ता है मैं binomial theorem side में आपको लिख के बताता हूँ कि binomial theorem क्या होता है strengths जल्दी में लिखने में हमें थोड़ा सध्यान देना है कि binomial theorem है क्या तो देखिए 1 प्लस x की power n 1 प्लस nx प्लस n into n-1 upon factorial 2 और यह इस तरह से आगे हमें सिर्फ इसकी दो ही time यूज करना है पहली दो time हम यूज करेंगे और binomial theorem यहां applicable हो जाएगा so strengths अब हम आगे उसी प्रकार से इसको बढ़ाते है यह sigma t0 की power 4 अपनी जगे पे है यहां मैं binomial theorem लगाऊंगा जैसे तो यहां पे 1 प्लस x की power whole n तो 1 प्लस nx देखिए 1 प्लस x की power n देखिए यहां पे मैं आपको समझा दूँ बानी मेल theorem आपको याद होगा 1 प्लस x to the power n है तो 1 प्लस nx पहली दो time हमारी मतलब 1 as it is रहता है n का x में into हो जाता है ठीक उसी term पे मैं इसमें into करूँगा तो 1 तो वैसे रहने वाला है तो यह 1 इसी प्रकार से रहा और n मतलब n कौन है 4 है और उसका इसमें into हो जाएगा तो 4 into देखिए 4 into delta t upon t0 इस तरीके से आ गया है प्लस दूसरी terms भी बहुत है और पीछे बच्छा हमारे पास minus 1 अब strengths आपको समझ में आ रहा होगा कि यह minus 1 है और यह plus 1 है यह आपस में cancel होगा तो हमारे पास क्या बच्छा है strengths सिग्मा t0 to the power 4 4 delta t upon t0 यह हमारे पास एक remaining part बच गया है strength इतनी बात समझ में आगए होगे आपको अच्छे से अब यह दि मैं इसको यहां पर देखूं आगे बढ़ा के तो sigma t0 to the power 4 energy loss अपने as it is लिखा यहां पर sigma t0 to the power 4 यह लिख लिया 4 delta upon t0 4 delta upon t0 अब strengths यहां पर आप देख रहा है कि यहां पर t0 है denominator में और यहां t0 के power 4 into में है so strengths यहां पर आप cancel कर सकते हैं इसको अब यहां से मैं इसको cancel करूंगा तो यह जो cancel होगा up to three times cancel होगा so energy loss is equal to sigma t0 cube 4 delta अब खास थोड़ा सा ध्यान देदेंगे strengths की यहां पर हम लगो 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 end पर आ चुके हैं तो energy loss जो हमारा है वो हम वैसा ही लिख रहा है यहां sigma भी वैसी लिखा मैंने देखिए t03 को भी वैसी लिखा और 4 मैंने constant आगे ले लिया अब यह देखिए यह जो चीजें यह मैं bracket में लिख रहा हूँ आप उनको study करके देख रहा है और समझ रहा है तो यह सब constant term से देखिए 4 भी constant है, sigma भी constant है, T03 भी constant है क्योंकि T03 जो है temperature of cavity है तो पीछे बच रहा है delta T यदि हम energy loss को eap से या daily से represent कर रहे है तो constant हटा देंगे यह देखिए constant है, यह constant हम हटा देंगे, तो proportionate sign लग जाता है क्योंकि proportional का sign हटाते है तो constant लगता है, यदि हम constant को हटा रहे है तो फिर हम proportional sign यूज़ कर लेंगे वहापर, तो देखिए मैं proportional sign यूज़ कर रहा हूँ यहापर, तो proportional sign यूज़ हुआ, डेल्टी, अब students जरा याद कीजिए, कि यह चीज कौन से, यह क्या आया है, students यह जो आया है, हमारा, कौन सा है, यही तो है, हमारा Newton's law of cooling, यही तो है, Newton's law करके समझ सकते हैं, और बहतर तरीके समझ सकते हैं, बहुत important question में से, एक students करेंगे, तो बहुत अच्छी step, मैंने one by one step, सारी आपके लिए कर दी हैं, यहापर इस्टेंट, लेकिन बस ध्यान रखें, कि जितना maximum आप step बनाएंगे, teachers को उतना clear होगा, और आपके marks भी उतने ब temperature of the sun, so strength यहाँ हम देखते हैं, कि surface temperature of the sun can be calculated by Stephens constant, मैंने आप से पहले ही कहा था, कि Stephens ला आना जरूरी है, Stephens ला से हमे स्टिफन constant मिलेगा, और स्टिफन constant sigma की value हम कही ने कहीं, इसमें यूज करने वाले हैं, स्टेंट, बिकिए स्टेंट, यहाँ मैंने एक diagram बनाया हुआ और sun की radius बनी हुई ही, जिसको मैंने rs से represent किया है, एसे ने sun and r is radius, तो वो rs से represent किया है, और यहाँ पर मैंने आर्थ बताई है, छोटी सी, जिसकी radius, जिसकी distance जो है, sun से r के रूप में बताई गई, तो ध्यान है रहा है, कि sun की radius से rs है, लेकि sun की earth से distance r है, स्टेंट, यहा से, हमारी earth से, एक sphere को imagine करते हैं, जो sun के around है, क्योंकि यही sphere तो energy gain कर रहा है, कहां से, sun से, sun वो radiate energy कर रहा है, और यह sphere gain कर रहा है, so strength, imagine a sphere of radius r around the sun, यह देखिए, sphere यहाँ पर हमने r around the sun, sphere को, यहाँ imagine किया वा है, let temperature of surface of the sun is T, इसका temperature हमने T मान लिया, according to Stephen's law, देखिए Stephen's law फ per unit area per unit time, दोनों, मैंने पहले भी कहा था, black body पे, जब हम energy को count करते हैं, तो per unit area पे करते हैं, और per second करते हैं, वही हम sun को भी है, मान के चल रहा है, उसी tub में, black body के tub में, और उसी से भी हम ले रहा है, per unit area और per unit time, तो देखिए Stephen's law, यह mention हो गया, E equal to sigma, T to the power 4, 4th power के proportionate होता है, यहाँ sigma की value हमने फिर से mention कर दी, जो previous lecture हमने याद की थी, so students, अब हम यहाँ आगे बढ़ते हैं, total energy radiated by the sun, energy कितनी radiate करेगा, अब सुनी students, पूरा sun, वो पूरा sun जो है, पूरा spherical form है, कितनी energy, वो अपने spherical form की surface से, हर जगे से energy release करेगा, एक जगे से निकर रहा है, पूरी surface, जो उसकी round surface से, उसपे से energy को radiate करेगा, so total energy radiated by sun, जो E है, वो तो energy है, लेकिन कहां से, surface area of the sun, वो उसमे multiply होगा, तो radiation energy हमें मिल पाएगी, और हम जानते हैं, कि वो sphere form में है, और sphere का जो है, surface area 4 pi r square होता है, 4 pi r square में, r की place पे हम क्या रख देते हैं, rs रख देते हैं, तो value द r square, so student I think, यह तो आपको clear होगी, अब यह energy sun की surface से release होगी, अब इसको वो sphere क्या करेगा, gain करेगा, जो earth से हमने बनाया है, so total energy radiated by the sun, in inter-surface sphere of radius r, अब इतनी energy जो है, वो उस r तक कितनी release की है, वो बताएंगे, sun ने जो release की हो तो ठीक है, लेकिन उस sphere में उसने कितनी release की है, वो sphere कुन सा, जो earth से हमने बनाया हुआ है, तो उससे जो वो की हुए, वो surface area के साथ 4 pi r square, क्योंकि हमारी जो radius बन रही है, यहाँ पर r बन रही, तो वो ही 4 pi r square होगा, और s जो होगा, यह एक solar constant distance, confuse ना हो यह, कि यहाँ पर हमने s कहां से लिया, s एक solar constant है, जिसको हम surface area से count करे करेंगे, into करेंगे, सो हमें इस परकार से दो equation यहाँ मिल जाती है, equation first or equation second, अब हम फिर यहाँ देख रहे हैं कि हम इनको compare करेंगे, क्यों compare करने वाले है हम लोग, क्योंकि sun जितनी energy release कर रहा है, उतना ही वो sphere gain कर रहा है, यहाने दोनों values equal है, इसलिए हम equation first को equation second से equal कर देते ह हैं, so equal करने पर हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, sigma t to the power 4 into 4 pi r s square, और उस से हम compare कर रहे हैं second वाली को, जो है s into 4 pi r square, s into 4 pi r square, यह r sphere की radius है, जब कि r s sun की radius है, यहाँ मैं बता दूँ आपको, कि यह जो r है, यह sphere radius है, और rs जो है sun की radius है, अब strengths यहाँ पर आप देखें, हमें जो निकालना है, वो क्या निकालना है, temperature निकालना है, तो यहाँ temperature factor दिख रहा है आपको, यह temperature, इसकी value निकालना है, यदि मैं इसकी value निकालना चाहूंगा, तो इसकी सब coefficient जो multiple से, वो सामने वाले के upon में चले जाएंगे strengths यहाँ पर, तो यहाँ हम देखते हैं, कि t to the पाउर 4 की value हम निकालना चाहें तो s into 4 pi r square upon में यहां से sigma भी जाएगा into 4 pi r s square I think steps clear होगे अब यहां देख रहा है कि 4 pi स 4 pi cancel होने वाला है यह 4 pi स 4 pi cancel होगा है तो t to the power 4 is equal to s into r square upon sigma r s square यह important time मिल जाई हमें मिल गई है यह important time हमारे लिए काफी helpful साबित होगी क्योंकि इसी पर हमें सारी value put करना है अब strength मैंने आप से कहा था कि s जो है यह एक solar constant है और solar constant की value देखी मैंने left hand side right hand side में है लिख रही है solar constant की value मैंने right hand side में लिख रही है 1388 watt per meter square यह हमें याद रखना होगी हाँ रही बात sigma की वो तो हमने previous lecture से देख ली थी पढ़ ली थी 5.67 10 10 to power minus 8 r s sun की radius वो 7 into 10 to power 8 meter है और जो sun से आर्थ का distance है जो हमने radius किसका sphere का लिया था वो जो है 1.5 into 10 to power 11 meter के आसपास strength तो यह सारी calculated जो values है हमारी वो हम यह put कर देंगे strengths तो यह put करते हैं तो देखिए अब t to the power 4 equal to s की value हम put कर रहा है 1388 into r r की value है हमारे पास 1.5 into 10 to power 11 का whole square के क्यों whole square strength upon में sigma की value 5.67 into 10 to power minus 8 यह value बेने sigma की put कर दी into rs की value put करेंगे तो rs की value हमारे पास से 7 into 10 to power 8 और उस पर लगा है whole square I think step तो बहुत simple है क्यों value हमने put कर दी है strengths यहां पर so t to the power 4 यहां आगे calculate करें तो 1388 into 1.5 का देखिए यहां पर 1.5 का square करेंगे इधर 7 का square करेंगे power का भी square करेंगे तो step आप देखिए मैं 1.5 का square करता हूं तो वह हता है 2.25 और power का square करता हूं तो 11 to z 22 multiply हो जाती है power upon में 5.67 10 is to power minus 8 वैसे लिखा हमने into 7 का square हमने करा 49 और 10 to the power 8 का square करा तो भो गया 16 8 to the 16 so strengths हमने अब सारी values यहां put कर ली है put करने के बाद आप हम क्या करने वाले है कि यहां आप देख रहा है कि कुछ numbers में मिल रहा है कुछ powers term भी मिल रही तो power वाले term को हम separate कर लेते हैं और number terms को separate कर लेते हैं तो देखिए में यहां T to the power 4 देखिए 1388 into 2.25 को अलग कर लेता हूं upon में 5.67 और 49 को अलग कर लेता हूं और power term में उपर है 10 to the power 22 और नीचे की power strengths यहां देखें आप कि 10 to the power 16 है और यह 10 to the power minus 8 है तो यह बच जाएगी 10 to the power 8 तो उसको हम नीचे लिख देंगे 10 to the power 8 अब strength यदि हम इसको calculate करके देखें 1388 को 2.25 से करें तो approximate 3123 बचेगा और नीचे जो into करें 5.67 का 49 में तो वो बचेगा 277.83 के असपास और यह power उपर चली जाएगी तो 22 minus 8 हो जाएगी so strength से आपने यह देखा कि यह मैंने simple calculation यह कर लिया है अब यह हम 3122 यह जो मैंने numerator 3122 है इसको हम इसको divide करके देख लेंगे simple तरीके से तो हमें मिल जाएगा वो मिलेगा t to the power 4 equal to 11.24 और इधर power बच जाएगी हमारी कितनी बच जाएगी 22 में से 8 जा रही है तो 14 बच जाएगी strength तो यह हमारी 22 में से 8 जा रही तो यह 14 power बच गई strength अब यहाँ पर बात यह है कि यदि यहाँ पर इस जगे पर एक square का function होता तो हम easily root लगा देते हैं root निकाल लेते लेकिन यह तब fourth power function है strengths यहाँ थोड़ा सा logarithmic use जो class 9 का वो होता है उस method से निकालना होता है so strengths हम इतना detail नहीं जाएंगे हम यहाँ देख लेते हैं कि इसकी fourth power करने के लिए हम थोड़ी एक term simple कर लेते है 10 to the power 4 मैं decimal की place को दो आगे बढ़ा लेता हूँ तो 0.1124 हुआ तो इसकी power 16 हो जाएगी strength यह मैंने अभी इसली किया है आपको next step में समय में आ जाएगा strength से लिए मैं fourth power हटाता हूँ तो सामने one fourth power लगती है यह तो आप भी जानते हैं कि यहाँ से fourth power हटेगी तो सामने one by fourth power जाके लग जाएगी strength तो मैं यहाँ से वो step बना रहा हूँ t is equal to 0.1124 into 10 raise to power 16 की power one by four अब strength हम अलग-अलग कर देते हैं 0.1124 की power one by four कर लो अलग 10 to the power 16 की power one by four कर लो तो t equal to इसकी value हम calculate करते हैं तो हमें approximate five eight nine zero zero point five eight nine zero मिलता है 0.1124 power one by four कम solve कर रहें तो हमें मिलता है 0.5899 approx और यहाँ strength steady मैं इसको four से four times cancel करूं तो 10 to the power four हो जाता है यह देखे simple सी बात है इसको cancel करेंगे तो सो t equal to d में इसको solve करता हूं तो 10 to the power four से multiply करता हूं तो यह obviously five eight nine zero के असपास होता है यह यह हमारा Kelvin में temperature आ गया sun के surface का जिसको teachers बताते हैं हम approximate लिख सकते हैं उसको एप्रोक्जिमेट six thousand Kelvin तो डियर कब तक पढ़ते आये थे छोटे बच्पन से सुनते आये थे कभी भी सुना था कई बच्चे पूछते हैं कि sun पे इता temperature कितना होगा तो अपने इतना बोलते हैं बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक calculated value नहीं है यह तो हमारी एक general बताईवी value है calculated value हमने आज की इस class को 11 में हम इस चीज़ को समझ पाए और आप इसको कर सकते हैं आपका knowledge भी बढ़ेगा और साथ मैं कभी question exam में पूछा जाता है तो भी आप इसको कर सकते हैं so इस परकार के interesting factors को practice करते रहे हैं मिलते हैं next video में till then stay blessed and goodbye